Hi everyone, I hope I am live. एक मिनट जरा मैं चेक कर लूँ, just let me check. I am sorry for the delay यार, कुछ टेक्निकल इशू आ रहा था। आज मैं स्टूडियो से हट के सेटअप पे ले रहा हूँ ना, जब सेटअप बदलता है तो आवाज़ आ रही है क्या? एक मिनट, एक minute. Yes, so finally I am live. Hi hello everyone and very good evening to all of you. आज हम लोग का कार्यक्रम, अ, काफ़ी लंबा कार्यक्रम है और बड़े दिनों बाद कार्यक्रम लगा है। इतने दिन से हम लोग सिर्फ अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे बैठ करके खूब सारी भर भर के प्रैक्टिस क्या कर रहे थे, जो इस टाइम पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, आवाज़ एकदम बढ़िया आ रही है, सुनाई एकदम बढ़िया दे रहा हूँ एकदम से, ये मुझे बता दो एकदम से। और, अ, दूसरी चीज़ ये भी मुझे बता दो कि क्या कह रहे हो? ठीक है, हाँ आवाज़ आ रही है, बहुत शाबाश। ठीक है, दिखाई भी दे रहा हूँ, सुनाई भी दे रहा हूँ। हम लोग कुछ पल बस इंतजार करेंगे, the reason being क्योंकि ये पेंसिल डिस्चार्ज हो गई थी, नहीं बीच में पढ़ाते पढ़ाते पता लगे कुछ और हो जाए इसके साथ। ठीक है, तो बिफोर I move ahead आगे तक एक दो जरूरी बातें कि कल आज की हम लोग क्लास में कर क्या रहे हैं वो भी सुन लो। आज की क्लास में हम लोग कवर करने जा रहे हैं तीन chapters, microbes in human welfare, strategies for enhancement in food production और मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स। इन तीन चैप्टर्स में यूजुअली सबका रोना धोना बना रहता है, बरकरार रहता है कि सर ये क्यों है, ये क्या है, ये कैसे है। Let us get that done very well sorted. ठीक है, इसको थॉरोली प्रॉपरली निपटाते हैं। कल शाम को एक मेगा सेशन होगा 6 बजे इसी टाइम के ऊपर, जिसमें हम NCERT biology के सारे के सारे डायग्राम्स कवर करेंगे, जो अपने आप में एक बहुत ही क्रिटिकल, आ, सेशन है। क्यों? क्योंकि basically will be revising this syllabus in the format of diagrams. तो कल शाम को ये वाला सेशन होगा। मैं कोशिश करूंगा अगर समय रहता है तो समरी भी किसी न किसी तरह स्केड्यूल में डालने के लिए। ठीक है, तुम्हारी कॉकरोच को लेकर के तुम बहुत परेशान थे, उसका रिकॉर्डेड वीडियो मैं डाल दूंगा। एनिमल किंगडम की ट्रिक्स पार्ट 2, उसका भी रिकॉर्डेड वीडियो आ जाएगा। तो इसके पहले तुम मेरे पीछे पड़ो और बोलो सर ये क्या हो गया आपके जीवन में, ऐसे आप क्यों लेट कर रहे हो, तो मैं पहले ही बता दिया कल दोपहर 12 बजे तक आ जाएगा रिकॉर्डेड वीडियो। मैं उन दोनों टॉपिक्स का डाल दूंगा जो मेरा पास बचा हुआ है। ठीक है, बढ़िया। अब हम चालू करते हैं आज के कार्यक्रम को। एक और चीज़ मैं बता दूं कि 3 मेगा मॉक टेस्ट हो रहे हैं अनअकैडमी के लर्निंग ऐप के ऊपर, NEET UG replica mock test इनको समझ लो। 3 टेस्ट कब है? 4, 5 और 6 तारीख को दोपहर 2 बजे। ठीक है, तो इसको जाकर के देने से बस तुम्हें इतना पता लगेगा कि तुम कितना कहाँ स्टैंड करो और तुम कहाँ और इंप्रूव कर सकते हो। ठीक है, तो तुम्हारी जो मॉक की यहाँ वहाँ की तलाश है वो यहाँ पर समाप्त होती है। इसका तुमको जब ये टेस्ट दे लोगे तब मैं तुम्हें इसका पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा जिसमें डिटेल्ड आंसर्स रहेंगे। अगर कुछ बच्चों को दिक्कत आती है ऐप पे, मतलब यूजुअली होती नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे आज मुझे क्लास में कह रहे थे कि ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, तो वो भी सोल्यूशन निकल आएगा, उसका चिंता मत करो। मगर 4, 5 और 6 तारीख को दोपहर 2 बजे ये टेस्ट दे देना बढ़िया से एकदम। ठीक है, चलो तो चालू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है बताओ?
चैट सेक्शन में एकदम से आग वाग लगा दो जो भी करना है तुम्हें। और हम शुरू करते हैं यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, let us start with microbes in human welfare, ठीक है। microbes in human welfare के साथ आज के कार्यक्रम की शुरुआत करी जाए, ठीक है, बढ़िया। तो स्टार्ट करते हैं, अपनी अपनी एनसीईआरटी माता को खोल लो बिल्कुल से, ठीक है। और एनसीईआरटी माता को खोल लिया तो हम आगे की चर्चा जो है शुरुआत करते हैं बिल्कुल, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, क्या कह रहे हो, बढ़िया, एकदम आग वाग लगा दो चैट में। अब यहाँ पर पूरा ध्यान स्क्रीन पर बनाए रखना, चैप्टर थोड़ा बोरिंग है, let us get this done thoroughly, every line of NCERT जो जो क्रिटिकल है, जहां जहां इंपॉर्टेंट है उस उस पॉइंट पे रुकेंगे, अदरवाइज हम आगे इग्नोर करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये chapter microbes in human welfare शुरुआत होता है, शुरू में बहुत बिना मतलब का ज्ञान दिया गया, फ्रेंड्स एंड फो वो हमारे कंसर्न का नहीं है, हमारे काम का बिल्कुल नहीं है, ठीक है। हम सीधा अपने पते की बात पर आगे चलते हैं। हमारे पते की बात कुछ कुछ यहाँ से शुरू होती है। एनसीईआरटी के गिवन यहाँ पर कुछ डायग्राम्स, ठीक है। एनसीईआरटी यहाँ पर कुछ डायग्राम्स दिए हमारे पास, ए बी और अलग अलग सेक्शन में डायग्राम्स गिवन है। अगर मान लो रैंडमली ये डायग्राम आ गया और कहता है कि आइडेंटिफाई करके बताओ ये कैसा बैक्टीरिया है, तो तुम्हें ये दिख रहा होगा कि रॉड शेप बैक्टीरिया, ये तुम्हें पता होना चाहिए। दूसरा वाला हमारे पास स्फेरिकल बैक्टीरिया, ये भी हमें बिल्कुल से पता होना चाहिए, ध्यान रखना, दो पॉइंट्स, ठीक है। इसके बाद एक रॉड शेप बैक्टीरिया भी हमारे सामने एनसीईआरटी में गिवन है। डायग्राम क्या कहना चाह रहा है उसको बिल्कुल से जान करके रखें। एक बार तो एक मॉक टेस्ट में क्वेश्चन आया था जिसमें कितना टाइम्स मैग्नीफाई किया गया है इसके बारे में पूछा गया था। तो ऐसे सवालों के लिए भी काइंड ऑफ प्रिपेयर एक रफ आइडिया रखो कि हाँ भाई रॉड शेप बैक्टीरिया को पचास हजार गुना मैग्नीफाई करके हमने देखा तो कुछ ऐसा दिखा है ना, तो ये एक रफ आइडिया तुम्हें होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर एक ये डायग्राम है, इस डायग्राम की इंपॉर्टेंस क्या है मैं तुम्हें बता रहा हूँ। एनसीईआरटी में एक और बैक्टीरियोफाज का डायग्राम है, उस डायग्राम में इतने क्लियर लेबलिंग्स नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी ने माइक्रोब्स में इसकी लेबलिंग को और स्पेसिफाई कर दिया है। यहाँ पर सबसे पहले हेड रीजन तो मेरे हिसाब से सबको क्लियर ही है। दूसरा पोर्शन अगर मैं इसमें दिखाना चाहूँ पर्टिकुलरली तो कॉलर रीजन भी साफ-साफ दिखाई दे रहा है। फिर तुम टेल की बात कर लो और उसके नीचे प्लेट, पिन, प्रॉन्ग, ये लेबलिंग्स पता होनी चाहिए। ये पिन और प्रॉन्ग का मेंशन और कहीं पर नहीं आया हुआ है, इसको ध्यान रखना, इसलिए अपने आप में क्रिटिकल हो जाता है। इसके बाद इसके नीचे एक कैप्शन में एक चीज के बारे में मेंशन है जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में इसका अलग से मेंशन नहीं आता, ध्यान रखना। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अडिनो वायरस की। अगर तुमसे एग्जाम में पूछ लेता है कि अडिनो वायरस क्या कॉज करता है, तो adeno virus causes respiratory infection, this is something that you have to रट्टाफाई। ये ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज की पुस्तक में नहीं लिखा है, ध्यान रखना, यहाँ पर अलग से मेंशन है। तो अडिनो वायरस कभी एग्जाम में आया तो ये नहीं बोलोगे कि अलग से हट के कोई सवाल आ गया, this is again important बात, ठीक है। तो इसके ये कैप्शंस तुम्हारे काम के कैप्शंस है जो तुम्हें ध्यान रखना है बिल्कुल, ठीक है। इसका तो उतना लोड मत लो, ये चल जाएगा। आगे यहां पर आ जाओ, microbes in household products, ठीक है। इसमें जो अकेला इंपॉर्टेंट सेगमेंट मुझे लगता है जहां से हमेशा क्वेश्चन आते हैं वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया को लेकर के, ठीक है।
अब लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के बारे में समझने के लिए यहाँ पर मैं दो टर्म भी बाजू में लिख दे रहा हूँ तुमको। एक शब्द लिख रहा हूँ इनोक्यूलम, इसके बारे में समझ लेना। होता क्या है, कभी दही तुम्हें जमानी हो पर्टिकुलरली घर पे, तो पड़ोसी से थोड़ा दही मांग के लाते हो। तुम क्या करने जाते हो एक्चुअली, तुम पड़ोसी से थोड़ा बैक्टीरिया मांगने जाते हो जिसको ला करके तुम अपने घर पे दही जमा पाओ। तो इससे अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो ये पूछेगा कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की बात करें, तो हम लैक्टोबैसिलस की बात कर रहे हैं, ठीक है। और इन जनरल ये जो कैटेगरी है इसको लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के नाम से हम लोग जान रहे हैं, जो मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करते हैं। यहां एक लाइन आती है जो इंपॉर्टेंट है, partially digest the milk proteins. यहां गेम होता है कभी-कभी, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आए तो इस पे सेफ रहना कि लैब जो है पर्टिकुलरली जो एसिड बनते हैं वो कोएगुलेट करते हैं और मिल्क प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट करते हैं। जो बाजू के घर से तुम थोड़ा सा दही मांग के लाते हो उसके लिए एक वर्ड यूज किया गया है क्या, इनोक्यूलम के नाम से इसको जाना गया है। इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पर एक और सवाल आया हुआ है कि किस प्रकार से दही से क्वालिटी इंप्रूव होती है, तो विटामिन बी ट्वेल्व के लेवल्स बढ़ते हैं, इस प्रकार से क्वालिटी इंप्रूव होती है, इसको याद रखना। बाकी इसके आगे तुम्हारे काम की चीज नहीं है, ठीक है। तो इस पार्ट से ये ये पॉइंटर्स तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा क्रिटिकल। इसके बाद ब्रेड और बियर मेकिंग में बनाए जान यूज किए जाने वाले बेकर्स यीस्ट का नाम हमेशा दिमाग में रखोगे, ठीक है। अब बेकर्स यीस्ट क्या है, अपना वही सकारोमाइसिस सर्विसिया है जो फंगस के बारे में तुम पढ़ते हो, यहां पर जान करके रखना क्रिटिकल पोर्शन है, जरूरी बात, ठीक है। इसके बाद जी ब्रेड और बियर दोनों में ही यीस्ट का इस्तेमाल होता है, मतलब ब्रेड जो तुम खाते हो और बियर जो तुम्हें नहीं पीना चाहिए, जो भी लोग पीते हैं उनके लिए बता रहा हूं कि that is, यहां पर बेसिक एलिमेंट क्या है, यीस्ट, फर्मेंट करते हैं और that is how it is formed, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद जो डिस्कशन आता है तोड़ी के ऊपर, इसको इट्स नॉट टॉडी, ठीक है, इसका स्पेसिफिक प्रोनाउंसिएशन है तोड़ी, ठीक है, है ना। हाँ, जो बच्चे साउथ इंडिया से होंगे वो समझ पा रहे होंगे। तो ये जो तोड़ी है इसके बारे में इतना समझना, ये कैसे बनाया जाता है इस पर सवाल आता है कि fermenting the sap from palm, this is critical part, ठीक है। इसके बाद डिस्कशन आता है चीज के ऊपर। अगर मैं चीज पे क्लास के मॉक्स की बात करूं तो हमने वैरायटी ऑफ चीज पढ़ रखी है, लेकिन यहां पर जो एनसीईआरटी सेंट्रिक है उसको याद रखो। एनसीईआरटी सेंट्रिक में चीज के बारे में आता है। एक बार अगर तुम्हें याद हो तो हमने क्लास में मॉक किया था, एक लाइन के ऊपर खेला जाता है, it is one of the oldest food items, ठीक है, जिसमें कैरेक्टरिस्टिक टेक्सचर, फ्लेवर, टेस्ट आता है। अभी अगर तुम डोमिनो से पिज्जा मंगवाओ तो उसमें सिक्स चीज एक पिज्जा नया शुरू है, तुमने कभी अगर नोटिस किया हो बिल्कुल से तो, ठीक है। तो उसमें भी इतने प्रकार के चीज़ होते हैं, कोई मोजरेला चीज़ है, कोई रॉकफोर्ट चीज़ है, है ना, कोई ब्लू चीज़ है, अलग-अलग टाइप की चीज़ यहाँ पर प्रेजेंट है। हमें सिर्फ एक दो के बारे में जानना है, सबसे क्रिटिकल जो हमें जानना है वो है स्विस चीज़, ठीक है। ये टॉम एंड जेरी वाली चीज़ तुमने देखी है बिल्कुल से बड़ी वाली चीज़ वहां पर हम मेंशन कर रहे हैं, ये क्यों बन रहा है, इसमें क्या इन्वॉल्व है वो सुनो।
स्विस चीज में जो यहाँ पर बड़े-बड़े जो क्या बोलते हैं लार्ज होल्स प्रेजेंट होते हैं, that is because of the CO2 produced by the bacterium called as Propionibacterium shermanii. ये तुमको बिल्कुल से दिमाग में रखना है, इंपॉर्टेंट है, बहुत क्रिटिकल। एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है, large holes in Swiss cheese are produced by क्या, तो Propionibacterium shermanii, something that you have to रट्टाफाई, something that you have to remember, ठीक है। इसके बाद बात आती है रॉकफोर्ट चीज की। इसका भी नाम याद रखोगे, पेनिसिलियम रॉकफोर्टी। एक बार एक क्वेश्चन आया था कि किसमें बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल है, किसमें फंगस, तो रॉकफोर्ट चीज जो है ये खास प्रकार का एक फंजाई है, पेनिसिलियम रॉकफोर्टी जिसका नाम है, हम यहाँ पर उसकी बात कर रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एडिबल्स की हम लोग बात करते हैं जहां पर पार्ट आता है, याद रहेगा बिल्कुल से। टू बी रट्टाफाइड है, कुछ फैक्ट्स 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 हैं, लेकिन एक बार गो थ्रू करना जरूरी है, तो वही काम हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद माइक्रोब और कहां-कहां इस्तेमाल किए जा सकते हैं वो भी सुनो। हमारे पास यहाँ पर एक डेफिनेशन आती है, इसके बारे में क्वेश्चन आया था एक बार, और ऑप्शन में फर्मेंटर भी था, बायोरिएक्टर भी था, याद है वो क्वेश्चन क्लास का। ये एनसीईआरटी की स्पेसिफिक लाइन है, हमेशा दिमाग में रखोगे, एग्जामिनर बहुत बार यहाँ खेलने की कोशिश करता है और करता रहता है हमेशा। देखना क्या लाइन है, लाइन यहाँ पर निकल करके आती है कि specifically beverage and antibiotics are examples. यहां पर आगे सुनो, production on an industrial scale requires growing microbes in a very large vessels called as fermenters. Never confuse this with bioreactor. उसकी डेफिनेशन अलग है, फर्मेंटर की डेफिनेशन अलग है। यहाँ फर्मेंटर की डेफिनेशन चिपकाना है और बढ़ना है अगले पार्ट की तरफ। बेवरेज के आने वाले सबसे फेमस सवाल वही है कि डिस्टिल्ड और अनडिस्टिल्ड कौन सा है, कि without distillation and with distillation कौन सा बनता है। अब तुमको ऑलरेडी मैंने बता दिया ब्रेड और बियर इंडस्ट्री में सकारोमाइसिस सर्विसियाई का बहुत क्रिटिकल रोल है, already I mentioned about this. अलग-अलग बेवरेजेस हैं जैसे कि wine, beer, whisky, brandy, rum, बोले सर ये सब तो हमें पता है, इतना तो सबके सब इतने समझदार बच्चे तो हैं ही, ठीक है। अब इसमें पॉइंट क्या आता है समझो, ये जो सकारोमाइसिस सर्विसियाई है ब्रेड बेकिंग, अ, काम आता है, ब्रेड बनाने के काम आता है, साथ ही साथ इसको ब्रिवर्स यीस्ट के नाम से भी जानते हैं, तुम्हें पता होगा इसके बारे में। यहाँ क्वेश्चन आने का क्रिटिकल पार्ट है, सुनो क्वेश्चन यहाँ निकलता है कि विद और विदाउट डिस्टिलेशन की हम लोग बात करते हैं। यहाँ पर wine and beer without distillation, बस इतना रट लो। Whisky, brandy, rum by distillation की हम लोग बात कर रहे हैं, याद रखना। इसमें एक दो एनसीईआरटी से हटके जो क्वेश्चन आए हैं कि ग्रेप से क्या बना सकते हो, तो ग्रेप वाइन तुमने सुना होगा, आलू से क्या बना सकते हो, ठीक है, ये सवाल आ चुका है बिल्कुल से। वो क्या बोलते हैं मोलासेस वगैरह के इस्तेमाल से भी, तो वो आया क्वेश्चन हम लोग इन सारे एस्पेक्ट्स को देख चुके हैं, होपफुली तुम्हारे डाउट कॉपी पर हो। इसमें एक छोटा सा काम तुम्हारे लिए, एक बार एग्जाम में ऑर्डर ऑफ अल्कोहल कंटेंट पूछा था, तो आज का तुम्हारा क्लास के बाद का छोटा सा काम यह है कि अल्कोहल कंटेंट का ऑर्डर यहाँ पर लगाओ, ठीक है। याद रखना अल्कोहल कंटेंट का ऑर्डर डिस्टिलेशन नॉन डिस्टिलेशन का कोई सेंस नहीं बनेगा। More alcohol presence less alcohol presence, इसका ऑर्डर सबको ध्यान रखना है, ठीक है। लास्ट में असाइनमेंट दे दूंगा, कमेंट्स में डाल के जाओगे, ठीक है, बाद में बताऊंगा। अभी के लिए ये पार्ट से इतने क्वेश्चन एनसीईआरटी सेंट्रिक निकल करके आ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एंटीबायोटिक्स पर आओगे तो एंटीबायोटिक्स पे पहला सवाल तो यही आता है, डेफिनेशन क्या है इसकी। तो एंटीबायोस, एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोस मतलब क्या कह रहे हो, लाइफ की बात करो। अब सुनना आगे बहुत ध्यान से, ये तो हमने डिफाइन कर दिया अगेंस्ट लाइफ, हमारे सामने भाषा आई। अब सुनो आगे बहुत ध्यान से, एंटीबायोटिक्स के बारे में तीन लोगों का नाम है, एक अपने अलेक्जेंडर फ्लेमिंग और एक, अ, चेन और फ्लोरी, इन तीनों का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला हमारे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब, जिनसे गलती से कुछ बहुत बड़ा हो गया। क्या हो गया, ये काम करते थे स्टेफाइलोकोकी बैक्टीरिया के ऊपर, उनने ऑब्जर्व किया कि एक मोल्ड ग्रो नहीं कर सकता अराउंड स्टेफाइलोकोकस की हम लोग बात करेंगे। ये बात समझ में आ गई क्या? This is very very, uh, critical. एक मिनट रुको, यहां पर पॉइंट ये है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का काम क्या था। हम देखो एक टर्म आता है सेरेंडिपिटी, अचानक से गलती से डिस्कवरी। तो ये एक बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे, उनने देखा कि ये बैक्टीरिया का ग्रोथ एक मोल्ड के आजू-बाजू नहीं हो पा रहा है, ठीक है। उनने बाद में ये पता लगाया कि यहाँ पर एक पर्टिकुलर केमिकल बनता है, उस केमिकल का नाम क्या है, पेनिसिलिन की हम लोग बात कर रहे हैं, और उसका नाम पेनिसिलियम नोटैटम के बाद उसका नाम उनने क्या रखा, पेनिसिलिन की बात हम लोग कर रहे हैं। दिमाग में रहेगा इस चीज को, ये क्रिटिकल पार्ट है। तो इनने क्या किया, बैक्टीरिया का नाम याद रखो, स्टेफाइलोकोकस जो अपने पास बैक्टीरिया है ये ग्रो नहीं कर पा रहा था एक मोल्ड के अराउंड, याद रखेंगे। वो मोल्ड का नाम क्या है, पेनिसिलियम नोटैटम नाम था, तो उसका नाम क्या रखा गया उस केमिकल का, पेनिसिलिन। लेकिन इन भाई साहब की इस डिस्कवरी के बाद बाद में अर्नस्ट चेन और हॉवर्ड फ्लोरी, इनने बाद में इसकी फर्दर और ज़्यादा इसके ऊपर काम किया, और ये पर्टिकुलर चीज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था वर्ल्ड वार टू में, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, और बाद में 1945 का नोबेल प्राइज इन तीनों को दिया गया। तो यहां से क्या क्वेश्चन निकल करके आएंगे उसको सुनो बहुत ध्यान से। पहला क्वेश्चन, किसने सबसे पहले डिस्कवरी करी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। दूसरा क्वेश्चन ये निकल करके आएगा किस बैक्टीरिया पे वो काम कर रहे थे, तो बैक्टीरिया का नाम क्या था, स्ट्रेप्टो सॉरी स्टेफाइलोकोकस की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन निकल कर आएगा कौन सा मोल्ड था, पेनिसिलियम नोटैटम, नाम क्या दिया, पेनिसिलिन। पूरा पोटेंशियल कौन आइडेंटिफाई किया, चेन एंड फ्लोरी। इन सबको मिला करके नोबेल कब मिला, 1945। कौन सी वार में इस्तेमाल हुआ, वर्ल्ड वार टू। इतना तुमको रट्टा मार के रखना है इस पर्टिकुलर सेगमेंट से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आगे आओ, इसके बाद देखो कुछ नाम है, अगर कॉमन सेंस से ये नाम याद हो जाए तो जीवन में बड़े सेफ रहोगे। कुछ नाम जैसे कि हमारे पास आते हैं काली खांसी को वोपिंग कफ, अगर बोल दे कभी कॉमन नेम तो संभाल लेना बिल्कुल से। और ये सब एंटी, मतलब एक आता है, एक बार एक क्वेश्चन आया था, which of the following can be, uh, क्या बोलते हैं, ट्रीटेड बाय एंटीबायोटिक्स, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है, क्वेश्चन है, अगर इसके ऊपर ध्यान दे लोगे तो यहाँ पर पॉइंटर्स निकल करके आते हैं, जैसे कि प्लैग हो गया, पॉजिटिव एनसीईआरटी नहीं लिखती तो हम भी नहीं पढ़ेंगे, जो काम का है सिर्फ उतना देखेंगे। प्लैग की बात कर लो, वोपिंग कफ काली खांसी की बात कर लो, डिप्थेरिया यानी कि गलघोटू की बात कर लो, लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग की बात कर लो। ये कुछ कॉमन नेम्स वगैरह हैं जो तुम्हें याद रखने। काफी लोग यहाँ पर वोपिंग कफ काली खांसी पे कंफ्यूज रहते हैं, please remember these names, very critical, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, इनफैक्ट अगर तुम काफी मॉक टेस्ट दे रहे होगे तुम्हें पता होगा कि ये antibiotics can be use to treat which of the following, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद अगला जो डिस्कशन आता है, ये पार्ट से लगभग हर दूसरे तीसरे साल सवाल आ ही जा रहा है मैच द फॉलोइंग के फॉर्मेट में, जैसे क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ब्यूटायरिक, ये मैं पार्ट मार्क करवा दे रहा हूँ, नाम है कुछ चीजों के और वो क्या बनाते हैं वो बताना है। कि ये क्वेश्चन देखिए होगे मैच द फॉलोइंग, ये छोड़ ही नहीं सकते, इतना क्रिटिकल है ये। सुनो पहली चीज, एस्परजिलस नाइजर जो कि एक फंगस है, सिट्रिक एसिड बनाने के काम आता है। एसिटोबैक्टर एसिटाई भी एस, ये एसिटिक एसिड बनाने के काम आता है, याद रखेंगे। तो niger fungus citric acid, Acetobacter aceti acetic acid, Clostridium butylicum bacteria, butylicum butyl से ब्यूटाइरिक एसिड की हम लोग यहां पर बात करेंगे, रट्टा मारना है, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये। और लैक्टोबैसिलस लैक्टिक एसिड बना रहा होगा, टू बी रट्टाफाइड, बहुत ज्यादा भरा हुआ क्वेश्चन नहीं है, हर जगह तुमको दिखाई देगा इस चीज के बारे में, ठीक है। इसके बाद सुनो क्या पूछता है, इसके बाद यहां पर पूछता है लिपेजेस के बारे में, ठीक है। लिपेजेस ऑयल स्टेन रिमूवल में इस्तेमाल किए जाते हैं लॉन्ड्री में। अब देखो फैट ऑयल वगैरह का दाग धब्बा है, वो लिपेज के थ्रू आराम से तुम रिमूव कर सकते हो ऑयली स्टेन्स को। अब यार सिंपल सी बात, घर पे अगर तुम माजा जैसा ड्रिंक बना रहे हो, फ्रूटी जैसा क्लियर ड्रिंक बनाना चाहो तो नहीं बना पाओगे, लेकिन मार्केट में जो बॉटल्ड बेवरेजेस आते हैं, बॉटल्ड जूसेस आते हैं, उनमें काफी ज्यादा क्लैरिफिकेशन देखने को मिलता है ना, काफी ज्यादा क्लैरिटी देखने को मिलती है। ऐसा क्यों? क्योंकि बॉटल्ड जूसेस के लिए यहां पर पेक्टिनेजेस और प्रोटीएजेस का इस्तेमाल किया जाता है। ये भी बहुत बार का आया हुआ सवाल है। तो यहां से क्या पूछेगा, यहां से पहला क्वेश्चन ये पूछेगा भाई एस्परजिलस नाइजर क्या बनाता है, बोलोगे क्या, फटाफट अपनी जगह बैठे बैठे बोल दो सिट्रिक एसिड। दूसरा पूछेगा एसिटोबैक्टर एसिटाई ये क्या बना रहा है, नाम से ही एसिटो एसिटिक एसिड कह रहे हैं। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ब्यूटाई आ गया, ब्यूटाइरिक एसिड हमने कहा। लैक्टोबैसिलस, लैक्टो आ गया, लैक्टिक एसिड हमने कहा, ठीक है, क्लियर यहां तक। फिर हमारे पास आता है अगर ऑयल और फैट के दाग धब्बे हैं तो उसको रिमूव करने के लिए डिटर्जेंट में क्या डालोगे, तो लिपेजेस को डालने की बात आती है, इसको भी दिमाग में रखेंगे टू बी रट्टाफाइड।
इसके बाद याद रखना माजा फ्रूटी इतने क्लैरिफाइड ड्रिंक्स की हम बात करते हैं क्योंकि इसमें पेक्टिनेजेस और प्रोटीएजेस का इस्तेमाल किया जाता है। साथ साथ बोलते चलो, रटते चलो, वन लास्ट टाइम परसों नरसों पेपर है, निपट जाएगा बढ़िया से एकदम काम, ठीक है। आगे सुनो, फिर दो तीन चीजों का और नाम आता है स्ट्रेप्टोकाइनेज, ये तो बहुत क्रिटिकल है। ये क्या काम है, बनाता कौन है, स्ट्रेप्टोकॉकस, ठीक है। क्या काम है, क्लॉट बस्टर की बात कर रहे हैं, ब्लड क्लॉट बस्टर आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम का। Which of the following is a blood clot buster, या स्ट्रेप्टोकाइनेज इज प्रोड्यूस्ड बाय क्या, बैक्टीरिया में वो भी बैक्टीरिया तो चलो याद हो जाएगा, कॉकस है उससे याद करके रखो, ठीक है। फिर सुनो आगे, एक बार एक क्वेश्चन आया था कि which of the following will you be using for a particular patient who have undergone myocardial infarction leading to heart attack, ठीक है। तो ये रिमूविंग ब्लड क्लॉट में इसी का इस्तेमाल किया जाता है, ये सवाल आया हुआ सवाल है, ठीक है क्या। इसके बाद बात करते हैं साइक्लोस्पोरिन ए की। तो साइक्लोस्पोरिन ए स्पेसिफिकली इम्यूनोसप्रेसेंट है। अब इम्यूनोसप्रेसेंट का मतलब क्या कि उफ, मतलब सी इम्यून सिस्टम का आइडिया क्या है, अपना और पराया आइडेंटिफाई करना। अगर मान लो मेरा कोई ऑर्गन फेल हो गया तो कल को मैं कोई नया ऑर्गन लगवाऊंगा और नया ऑर्गन मेरी बॉडी पहचान लेगी, यार अपना तो नहीं है ये। अगर मेरी बॉडी को पता लगा कि अपना ऑर्गन नहीं है और फिर भी मेरी बॉडी के अंदर आया तो बॉडी तो ऐसे रिजेक्ट मारेगी, बोलेगी नहीं अपना नहीं है, इसको हटाओ। तो ऐसे सिनेरियो में हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को सप्रेस करना पड़ता है। अब इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स लगते हैं। तुमने पढ़ा हमारे बॉडी में ऑलरेडी एक इम्यूनोसप्रेसेंट है, लाइफ सेविंग हार्मोन कहते हैं कॉर्टिसोल, अगर तुमने सुना हो तो। खैर वो यहां मेंशन नहीं है। एक दूसरा है bioactive molecule called cyclosporin A, that is immunosuppressive agent for organ transplant patients. Exam में क्वेश्चन आया है इसको बनाता कौन है, तो एक फंगस है जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा पोलिस्पोरम। तो दो क्रिटिकल सवाल यहां से निकले, एक तो हमारे पास ये निकला स्ट्रेप्टोकाइनेज का, दूसरा साइक्लोस्पोरिन ए का सवाल निकल करके आया। तीसरा सवाल जो निकलता है वो सुनो, स्टैटिन्स की हम बात करते हैं। स्टैटिन्स की जहां तक बात है, ये मोनास्कस पुरपुरियस बना रहा है, दैट इज यीस्ट की हम बात यहां पर करते हैं। ये बनाता क्या है, blood cholesterol lowering agents, very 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 critical. और एनसीईआरटी बायोमोलिक्यूल्स एंजाइम में जो कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन का डिस्कशन है उसका यहाँ एक एग्जांपल निकलता है। ये कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट करता है enzyme responsible for synthesis of cholesterol. तो यहां पर मिक्स कॉन्सेप्ट प्रॉब्लम भी निकल करके आ सकते हैं। I hope this part is clear. तो इसमें इन पोर्शंस को तुम्हें देखना ही देखना है, दिमाग में रहेगा। रिकैप कर रहे बस हम और कुछ नहीं कर रहे, रिकैप होना बहुत जरूरी है, ठीक है। अच्छा मैं तुम्हें हाईलाइटेड दे दूंगा, तो लास्ट में एनसीईआरटी इन चैप्टर्स की गो थ्रू करने के लिए तुम यहां से कर सकते हो। यहां तक बढ़िया सबको? एक बार चैट में बता दो फटाफट से।
यहाँ तक सब मजा में एकदम से, क्या बात है। जो भी लोग वीडियो को अभी तक लाइक वाइक नहीं किया यार, लाइक वाइक कर दो, इतना इसमें टाइम लगाने की कोई बात है नहीं, ठीक है, कि अगर तुम लाइक करने में 400 घंटा लगा रहे हो, फटाफट वीडियो को लाइक करो तो। हाँ, अब इसके बाद सुनो आगे, अगला आता है माइक्रोब इन सीवेज ट्रीटमेंट। मैं तुम्हें सीवेज ट्रीटमेंट समझाने से पहले एक आउटलाइन दे दूं दिमाग में कि इसमें करना क्या है, थोड़ी देर तब तक पेन भी चार्ज हो जाएगी। सीवेज ट्रीटमेंट में मेरे पास देखो ऑर्गेनिक वेस्ट है, अगर मैं ऑर्गेनिक वेस्ट को डायरेक्टली नदियों में डाल दूं तो ऑब्वियस सी बात है उस ऑर्गेनिक वेस्ट के कारण बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है डिजॉल्व ऑक्सीजन कम हो रहा होगा, और डिजॉल्व ऑक्सीजन अगर कम होगा तो मछली मर जाएगी। The basic problems you know very well, ठीक है। यानी कि अब हमें इस ऑर्गेनिक वेस्ट को पानी में डालने से पहले इसको ट्रीट करना अपने आप में बहुत ज़रूरी है। उसके लिए हम यहाँ पर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की बात करते हैं। जब मैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की बात करूंगा, मैं ब्रॉडली इसको तीन स्टेप्स में क्लासीफाई करता हूं, प्राइमरी ट्रीटमेंट, सेकेंडरी ट्रीटमेंट और टर्शरी ट्रीटमेंट। सुनना पहले पूरी, फिर हम एनसीईआरटी हाईलाइट करें, थोड़ा कंसेप्चुअल है। Primary treatment is physical filtration, समझ लो बड़े बड़े तुमने छन्नियां लगा दी हैं, नेट्स लगा दिए हैं जिनके थ्रू सीवेज को पास किया जाए, तो जो तैरती हुई प्लास्टिक है, जो सस्पेंडेड इंप्योरिटीज हैं, उनको हटाने की कोशिश है, ठीक है। प्राइमरी ट्रीटमेंट के बाद, प्राइमरी ट्रीटमेंट में ही जब एक बार मैंने बेसिक फिल्टर मार दिया, बेसिक फिल्टर के बाद इसको नॉर्मली एक कंटेनर में रखा जाता है। अब तुम कभी भी ऐसे कचड़े को कंटेनर में रखोगे तो कुछ पार्ट नीचे जाकर के जमा होगा और कुछ पार्ट जो है ऊपर तैरता हुआ तुमको दिखाई देगा। जो भी तैरता हुआ पार्ट है उसको एफ्लुएंट के नाम से हम लोग जानते हैं। किस नाम से जानते हैं उसको? एफ्लुएंट के नाम से हम लोग जानते हैं। और जो नीचे जमा हुआ उसको स्लज के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी ट्रीटमेंट में तुम्हें प्राइमरी स्लज मिला और ऊपर क्या मिला? एफ्लुएंट मिला। बात क्लियर? अब क्या करना है, ध्यान से सुनो। अब ये मेरे पास जो ऊपर तैरता हुआ एफ्लुएंट है, इस एफ्लुएंट को हम सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए भेजेंगे। बात क्लियर? अब इस एफ्लुएंट को सेकेंडरी ट्रीटमेंट में करना क्या है, एक क्वेश्चन आता है। Primary treatment is in simplest possible terms physical treatment, secondary treatment is biological treatment, tertiary treatment is chemical treatment. इस पे भी सवाल आए हुए हैं। अब तुम मुझे एक चीज बताओ, प्राइमरी ट्रीटमेंट हमने किया, हमने इसको नॉर्मल फिल्टर से पास आउट किया, नॉर्मल फिल्टर से पास आउट करने के बाद अगर मैं यहां पर ऑब्जर्व करता हूं प्राइमरी एफ्लुएंट को, क्या प्राइमरी एफ्लुएंट पोल्यूशन फ्री हो चुका है? चैट ने मुझे बताएंगे फटाफट। बोले बिल्कुल भी नहीं सर, कि प्राइमरी एफ्लुएंट में अभी भी ऑर्गेनिक वेस्ट है। So now the primary effluent will pass to the secondary treatment. Secondary treatment में बैक्टीरिया और फंजाई फ्लॉक बनाते हैं और इसका ऑर्गेनिक मटेरियल को डाइजेस्ट करते हैं। यहां तक बात क्लियर। अब यहां तक एक बार एनसीईआरटी की लाइनों को हम लोग एक बार देख लें कि कौन-कौन सी लाइनें हमने अभी तक बोल ली, ठीक है। अब यहां पर देखो डिस्कशन एनसीईआरटी माता कहती है सीवेज कह के, सीवेज हमें पता है इसमें खूब सारा ऑर्गेनिक मैटर है और खूब सारे माइक्रोब्स हो रखे हैं और इनमें से काफी सारे पैथोजेनिक भी हो सकते हैं। अगर हम इसे डायरेक्टली डालेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, तो हम ट्रीट करते हैं। प्राइमरी में क्या किया जा रहा है देखो, ये फिजिकल रिमूवल है, लार्ज एंड स्मॉल को, अ, फिल्ट्रेशन एंड सेडिमेंटेशन किया गया, ठीक है। सबसे पहले फ्लोटिंग डेब्री, जो तैरता हुआ पॉलिथीन वॉलिथीन अगर कुछ तैर रहा है उसको रिमूव करो। सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन के थ्रू, अलग-अलग है ना कि कोई बड़ा पोर साइज से पास किया, छोटे पोर साइज से पास किया, हम आगे कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। फिर क्या हुआ देखो, सेडिमेंटेशन करवाया। अब सेडिमेंटेशन के बाद वही मैं तुमसे कह रहा हूं कि मेरे पास ये सेटअप है, यहां पर नीचे सेडिमेंट्स जमा हुए और ऊपर मेरे पास यहां पर बिल्कुल से एफ्लुएंट जमा हुआ। जो नीचे लाल लाल सेडिमेंट तुम्हें दिखाई दे रहा है, मैं इसे प्राइमरी स्लज कहूंगा और ऊपर वाले को मैं क्या कहूंगा, एफ्लुएंट कहना। वही लिखा है एनसीईआरटी ने कि जो नीचे जमा हुआ उसे हमने प्राइमरी स्लज कहा और जो ऊपर आया उसे हमने एफ्लुएंट कहा। यहां तक सबको क्लियर है कि नहीं, चैट में एक बार बता दो। तो अब मेरे पास प्राइमरी स्लज ऐसे ही पर, सिंपल सी बात, एक गिलास पानी लो, उसमें बालू रेत लेकर के उसको मिक्स करो, पहले मिक्स हो जाएगी, उसके बाद थोड़ी देर छोड़ दोगे तो वो नीचे सेटल हो जाएगी। तो जो भी सेटलेबल इंप्योरिटीज हैं हमने उन्हें यहाँ से हटा दिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे समझो, इसके बाद अब हम एफ्लुएंट को ध्यान रखना, अब हम एफ्लुएंट को सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए लेके जाएंगे। Remember secondary treatment is also called biological treatment, and यहां पर हवादार माहौल में बैक्टीरिया को ग्रो करने दिया जाएगा। हम लोगों ने एनवायरमेंटल इश्यूज में जब वाटर पोल्यूशन पढ़ा था, हमने बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड की बात करी थी, हमने डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की बात करी थी, हमने ये देखा था कि बीओडी हाई मतलब वाटर पोल्यूटेड है। तो बीओडी लो कैसे करोगे? बीओडी लो ऐसे करोगे ना कि उस पानी का ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम कर लिया जाए। बात समझ में आ रही है? अब ऑर्गेनिक मैटर कैसे कंज्यूम करवाया, ध्यान से देखो, बड़े-बड़े एरेशन टैंक्स में डाल दिया, ठीक है। यहां पर मिक्सिंग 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 किया, हवादार माहौल है, एयर की पंपिंग कर रहे हैं, और अब ये जो बैक्टीरिया है, ये जो माइक्रोब्स हैं, फंगस बेसिकली बैक्टीरिया और फंगस, ये एक मेश गुच्छा टाइप का बनाते हैं जिनको हम फ्लॉक कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब ये majority part of organic matter को कंज्यूम कर देते हैं, किसमें, इस एफ्लुएंट में। यहां तक क्लियर है सबको? अब एफ्लुएंट में क्या हो गया, ऑर्गेनिक मैटर खत्म, जिस कारण क्या हुआ, बीओडी घट गया। अब आगे क्या डिफाइन होगा, बहुत ध्यान से सुनना और समझना इस चीज को, फोकस here. अब मेरे पास सिचुएशन क्या है, सिचुएशन नंबर 2। अभी मैंने सेकेंडरी ट्रीटमेंट करवाने की बात कही तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट करवा रहा था, अब नीचे कुछ जमा होगा और ऊपर फिर से मुझे एफ्लुएंट मिलेगा। पहले जो नीचे जमा हुआ था मैंने उसे प्राइमरी स्लज कहा था और प्राइमरी एफ्लुएंट कहा था। अब जो नीचे जमा होगा बिल्कुल से, अगर मैं दिखाऊं एक बार, एक मिनट रुको जरा, ये अंडू कैसे होता है, मैं भूल गया ये अंडू कैसे, अच्छा, यहाँ से होता है। हाँ, अब ध्यान से देखो, अगर मैं इसको वापस से मेंशन करूंगा तो अब ये वाला पार्ट मेरे लिए होगा क्या, एक्टिवेटेड स्लज की बात कर रहे हैं कि ये जो भी बैक्टीरिया और फंगस के फ्लॉक्स बने थे ना, ये फ्लॉक्स नीचे आकर के सेटल डाउन हो गए सारे के सारे, और अब मैंने इसे क्या कहा, एक्टिवेटेड स्लज के नाम से जाना। और जो ऊपर तैरता हुआ अब आ गया बिल्कुल से, वो मेरे पास क्या है, सेकेंडरी एफ्लुएंट आ गया मेरे पास। यहां तक क्लियर है सबको? ठीक है, अब समझो बहुत ध्यान से, यहां पर क्या हुआ, एक बच्चा कह रहा है सर ये बैक्टीरिया, बैक्टीरिया पहले से प्रेजेंट है इंदिरा, बट अब माहौल दिया गया तो बैक्टीरिया ऑर्गेनिक वेस्ट खत्म कर पाएंगे। ठीक है, क्लियर यहां तक। अब क्या होगा समझो, यहां एनसीईआरटी कुछ लाइनों को देखते हैं। बीओडी तो मैंने तुम्हें ऑलरेडी बता ही दिया क्या चीज चल रहा है बिल्कुल से, कि सीवेज का ट्रीटमेंट तब तक करो जब तक बीओडी घट नहीं जा रहा। ठीक है, this is that should be absolutely clear, we have already discussed this. The greater the BOD more is its polluting potential. Now अब ये सब जो सेटल डाउन हुआ हमने उसे कहा activated sludge. See this activated sludge is a bacteria and fungus का मेश दैट इज फ्लॉक। ठीक है, अभी हम जब दही जमा रहे थे तो दही जमाते वक्त हमने ये देखा कि दही जमाते वक्त हमें सबसे पहले पड़ोसी से थोड़ी दही मांग करके लानी पड़ती है, दैट सर्व एज इनोक्यूलम। तो ये जो एक्टिवेटेड स्लज जो नीचे आया हुआ है, बात समझें, ठीक है, उस एक्टिवेटेड स्लज के कुछ हिस्से को इनोक्यूलम की तरह यूज किया जाता है। यानी कि जब अगली बार फिल्ट्रेशन, अगली बार सेकेंडरी ट्रीटमेंट होगा, तो अगर बैक्टीरिया थोड़े चाहिए तो इसी एक्टिवेटेड स्लज का थोड़ा अमाउंट हम वापस ट्रांसफर कर देते हैं जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट में रीयूज हो जाएगा। बाकी जो बचा हुआ स्लज है उसको कहां पर क्या किया जा रहा है, उसको पंप कर दिया जा रहा है लार्ज ये एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर्स में। याद रखना, यहां पर फर्क को समझना, एनारोबिकली डाइजेशन हो रहा है, दिस इज इंपॉर्टेंट। तो एनारोबिकली डाइजेस्ट किया जा रहा है इस चीज को, और अब यहां पर मीथेन, हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसेस का मिक्सचर आ रहा है, जिसे हम बायोगैस के नाम से जानते हैं। यहां तक क्लियर है सबको? ये एनसीईआरटी के हाईलाइट्स हैं। अब इसमें मैं रिकैप देता हूं, इसमें अगर एग्जाम में पूछेगा तो क्या फॉर्मेट ऑफ क्वेश्चंस होंगे। पहला क्वेश्चन पूछेगा प्राइमरी ट्रीटमेंट क्या है, तो हम सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन कर रहे हैं, फ्लोटिंग डेब्री को रिमूव कर रहे हैं, जो सेटलेबल इंप्योरिटी है उसको हटा रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन पूछेगा प्राइमरी ट्रीटमेंट में जो नीचे जमा हुआ वो क्या है, वो प्राइमरी स्लज है, और जो ऊपर है उसको प्राइमरी एफ्लुएंट कहा। प्राइमरी एफ्लुएंट का क्या करोगे, तो प्राइमरी एफ्लुएंट को बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट में ले गए, वहां पर एरोबिक बैक्टीरिया, एरोबिक ग्रोथ हो रहा है, ऑक्सीजन वगैरह हम छोड़ रहे हैं, हवा पानी बिल्कुल छोड़ा जा रहा है, और वहां पर फ्लॉक्स का डेवलपमेंट हुआ जिसने बीओडी को लोअर किया। अब इसके बाद जब बीओडी सफिशिएंटली लोअर हो जाता है तो हम इस सेकेंडरी एफ्लुएंट को आगे पास ऑन कर सकते हैं। जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बाद नीचे बचा हम उसको क्या मेंशन करते हैं, बिल्कुल से एक्टिवेटेड स्लज के नाम से जानते हैं। इस एक्टिवेटेड स्लज की अगर मैं बात यहां पर करता हूं तो इसको निकाल करके थोड़ा हिस्सा इनोक्यूलम की तरह भी यूज किया जा सकता है, बात को समझना, थोड़ा हिस्सा किसकी तरह, इनोक्यूलम, और बाकी हिस्सा किस में डाल दिए, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर की हम लोग बात कर रहे हैं। यहां तक क्लियर है सबको?
यहाँ तक बात समझ में आ गई कि नहीं आई, मेरे को ये बताना सबसे पहले। क्या कह रहे हो, बीच में ऐड आ गया है, कहाँ से ऐड आ गया? लाइव क्लास में ऐड आ गया, पता नहीं यार क्या सिस्टम है, आई नीड टू चेक, ठीक है। इस बार आ, कुछ हुआ होगा, ठीक है। चलो यहाँ पर लौट करके आप वापस आएंगे, ठीक है। I need to double check guys, ठीक है, बिकॉज मैं खुद यहाँ पर कभी-कभी तामझाम होता रहता है, ठीक है। लेट्स गेट बैक हियर, यहाँ तक बातें क्लियर हैं, इन फैक्टर्स को एकदम से क्लियर रखोगे, ठीक है। अब इसके बाद माता यहाँ पर दो ऑर्गेनाइजेशंस की बात, दो क्या, दो प्लान्स की बात बताती हैं, ध्यान से समझो। That is Ganga action plan और यमुना एक्शन प्लान, इन दोनों का नाम याद रखोगे। हमारे देश में ऑलरेडी तुम्हें पता है यार, किसी को कुछ भी करना, नदी तो है, खुली नदी बह रही है, उसमें जाके कुछ भी फेंकाओ, कुछ भी कराओ, कचरा है किचन में उसको फेंकाओ, ऐसे अलग-अलग प्रकार की हरकतों के लिए लोग ऐसे फेमस हैं, जाने जाते हैं बिल्कुल से। तो ये जो गंगा एक्शन प्लान है, यमुना एक्शन प्लान की हम लोग बात करते हैं, these are the plan that are designed, किसके लिए पर्टिकुलरली डिजाइन किए गए हैं, ध्यान से समझें, ठीक है। क्या हो गया चैट में गाइस, प्लीज फोकस हियर, ठीक है। मुझे नहीं पता सेटिंग्स में क्या हुआ है बिल्कुल, आई नीड टू चेक, ठीक है। ये जो भी हुआ है आई डबल चेक दिस, ठीक है। यहाँ पर वापस आएंगे बिल्कुल, है ना, हाँ अलग ही कुछ हुआ है यहाँ पर। I need, I check after the class, I see what exactly has happened with my settings here, ठीक है। गेट बैक ओवर हियर, ठीक है। तो दो प्लान्स याद रहेंगे, गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान। ये दोनों इसलिए डिजाइन किए गए जिसके लिए हम क्या मेंशन कर रहे हैं बिल्कुल से, कि नदियों को बचाया जा सके। तुमने देखा होगा ना पुराने टाइम पे कि आज के टाइम पे भी सारा गंदगी नदी के किनारे, ठीक है। ओपन डिफिकेशन अगर तुमको पता हो तो that was such a serious problem जो तुम्हें यहाँ पर आज के टाइम पर काफी कम दिखता है। तो इतना याद रखो बिना किसी दिक्कत के, this is something that you need to remember. Clear है सबको? इसके बाद बायोगैस पे आओ। यहां तक डन है सबका, कहानी क्लियर है एकदम चिलपिल सबको, क्या बात है। लेट्स गेट बैक हियर. क्या कह रहे हो? कुछ नहीं हुआ है, कुछ लोगों को कुछ हुआ है, तो जिन लोगों को कुछ हुआ है गेट बैक ओवर हियर, ठीक है। Now get back to the topic, ठीक है। ये हमारा सेकंड हेडिंग खत्म होता है। पहला पार्ट देखो पूरा रट्टा मारा है, we are having ultimate level fun reviewing NCERT। सुनो आगे, बायोगैस बनाने में माइक्रोब्स का रोल क्या, मैं फिक्स क्वेश्चंस बता रहा हूं जो फिर से पूछे जाएंगे। सबसे पहला ये नाम मीथानोजन, तुमने पढ़ा है आर्की बैक्टीरिया, तुमने पढ़ा है मीथानोजन के बारे में जिसको हम मीथानोबैक्टीरियम के नाम से जानते हैं। ये कहाँ मिलेगा? ये एनारोबिक स्लज की हम लोग बात करते हैं, सीवेज ट्रीटमेंट के वक्त तुमको मिलेगा, बिल्कुल से बात समझ के रखेंगे, ठीक है। अब जो कैटल डंग है उसके थ्रू बायोगैस बनाने की बात है, तो एग्जाम में आने वाले सवाल क्या है? पहले तो दो ऑर्गेनाइजेशन के नाम, कहाँ गया ऑर्गेनाइजेशन भाई, ये नाम सबसे पहले इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट और Khadi and village industries commission की अगर हम लोग बात करते हैं, इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर के खूब सारा काम किया है। अगर तुम विलेज इलाकों में कभी घूमे होगे, टहले होगे, अगर तुम गांव से होगे तो तुमने देखा भी होगा इस तरीके के बायोगैस प्लांट को। शहरों में बहुत रेयरली दिखते हैं बायोगैस के प्लांट, ठीक है, लेकिन ना यूजुअली गांव वगैरह में कॉम्प्लीमेंट्री बनवाए जाते हैं। मेरे भी गांव में मैंने देखा है खुद, है ना, मेरे घर पे भी है, ठीक है। तो बायोगैस प्लांट कुछ इस प्रकार का, इसमें करते क्या है कि एक तरफ सारा का सारा डंग डालते हैं, गोबर, सामान्य भाषा में कहूँ तो गोबर डालते हैं, वो सारा का सारा जो गोबर है वो इधर निकल कर आएगा, यहाँ पर बैक्टीरिया डाइजेस्ट करेगा, उसके बाद यहाँ पर गैस निकल करके आएगी बिल्कुल से। इस गैस से बहुत कुछ कर सकते हैं, लाइट भी जला सकते हैं चाहे तो, इसको हम लोग नॉर्मल कुकिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो कचरा बच जाता है उसको स्लज को बाहर निकाला जाता है और उसको खाद की तरह इस्तेमाल किया जाता है। ये पर्पज़ है हमारे पास बायोगैस प्लांट का। दो ऑर्गेनाइजेशंस का नाम याद रखोगे, Indian Agriculture Research Institute and Khadi Village and Industries Commission, that is what you need to remember, ठीक है। अब यहां पर निकल करके आएंगे, बहुत ध्यान से सुनेंगे अगले एस्पेक्ट को, ठीक है। यहां पर आएंगे, इसमें मेंशन छोटी-छोटी चीजों का है कि a lot of cellulosic material present in the food of cattle is also present in the rumen, ठीक है। रूमेन में ये जो बैक्टीरिया हैं ये हेल्प आउट करते हैं न्यूट्रिशन ऑफ कैटल, बात समझ में आ गई, ठीक है। इसलिए जो डंग है, जो गोबर है, उसमें ये बैक्टीरिया रिच होता है और जब तुम इससे बायोगैस बनाओगे तो हम इसे गोबर गैस की बिल्कुल से बात कहते हैं। इसको दिमाग में रखना, यहां तक क्लियर है सबको? Something again that you need to remember. अब बायोगैस के क्या कंपोनेंट्स हैं? एक टैंक होगा, यार मैं ऐसा नहीं कहूंगा डेटा कोई नहीं पूछेगा, लेकिन क्योंकि मैंने खुद ने एक मॉक टेस्ट करवाया था उसमें मैंने ये डेटा पूछा था, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी है, मन करे तो पूछ ले, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो एक रफ आइडिया रखो कि 10 से 15 फीट गहरा एक गड्ढा खोदना है बिल्कुल से, उसमें क्या गोबर भरना है। गोबर भरने के बाद एक फ्लोटिंग कवर लगाते हैं स्लरी के ऊपर बिल्कुल से, है ना, और उसके बाद यहां पर इसका डाइजेशन जो है चालू रहता है बिल्कुल से, याद रखोगे टू बी रट्टाफाई, ठीक है। बाकी गोबर डालते रहो, गैस बनती रहेगी, कचड़े को बाहर निकालते रहो, उसको खाद की तरह यूज करते रहो। तो जितना बताया उतना याद रखो, बाकी और कोई खासा लोड इसमें है नहीं, ठीक है। फिर हम आएंगे आगे microbes as bio control agents, ठीक है। अब इसमें देखो कुछ स्पेसिफिक्स हैं, सुनना ध्यान से, मतलब स्ट्रेस तो होगा ही थोड़ा सा इसको देख करके, बिकॉज कुछ ज़्यादा ही स्पेसिफिक हो गई है एनसीईआरटी। यहाँ पर आते तुम्हें मैं बताता हूँ, सारा का सारा फोकस आज के टाइम पर ऑर्गेनिक फार्मिंग पे है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी एक आईपीएम का कॉन्सेप्ट भी लेके आएगी, इंटीग्रेटेड पेस्ट, अ, मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट लेकर के आएगी बिल्कुल से, कि अगर ओवरऑल हम मेंशन कर रहे हैं खेत में अगर चूहे खराब खराब कर रहे हैं फसल को तो सांप छोड़ दो, ऐसे अलग-अलग मेथड्स की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। नाउ लेट अस सी कौन-कौन से पॉइंटर्स निकल करके आते हैं, यहाँ पर आते हैं बिल्कुल से, ठीक है।
यहाँ पर एक होलिस्टिक अप्रोच का डेवलपमेंट है, खूब सारा टाइम पास किया गया है। यहाँ पर आओ, the organic farmer holds the view that the eradication of creatures are often described as pest is not only possible but also undesirable, for without them the beneficial predatory and parasitic insects which depend upon them as food would not be able to survive. सामान्य भाषा में अगर मैं मतलब बताऊं, अगर बेचारा तुम्हें कीड़ा मार दोगे तो उस कीड़े को जो खाया करता था वो मर जाएगा। बात तुम्हें समझ में आ रही है क्या? इसके लिए पेस्टिसाइड की जगह अगर एक प्रे है जो तुम्हारे खेत को बर्बाद कर रहा है तो उसका प्रेडेटर उसी खेत में क्या बोलते हैं भेज दो, बाकी काम अपने आप हो जाएगा। बात समझ में आ गई क्या? So that is the basic idea that I was talking about. अब हुआ क्या, ध्यान से समझो। अब वही हम बात यहाँ पर करते हैं, एग्जाम्पल्स को ध्यान से समझना, क्या क्या एग्जाम्पल्स आते हैं, ठीक है। ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है, इसका मतलब दोबारा सुनो। ऑर्गेनिक फार्मर की विचारधारा क्या है कि हम लोग पेस्ट को ख़त्म करेंगे, अच्छा नहीं लगेगा अलग-अलग डायरेक्ट चीज़ों का इस्तेमाल से, हम नेचुरल तरीकों से उसे ख़त्म करने की कोशिश बनाए रखें, that is the idea. अब सुनो होगा क्या, यहाँ पर एग्जाम्पल आते हैं कि the lady bird and dragon flies, ये एफिड्स और मस्कीटो भगाते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, अगर इसको छोड़े तो एक क्वेश्चन जाएगा, मैं बता दे रहा हूँ, इसको चाहो तो अलग से काम कर लो एकदम, ठीक है। यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक है, focus here. Lady bird, aphid, dragon fly, mosquito, ध्यान रखेंगे इस चीज को जरूरी। अगला पॉइंट सुनो बहुत ध्यान से। बीटी कॉटन के बारे में तो सबने सुना ही है बिल्कुल से। यहाँ पर, आ, बीटी कॉटन वगैरह का तो चलो चलेगा। इसमें एक लाइन आती है कि बटरफ्लाई कैटरपिलर्स, ठीक है, ये हमारे पास sachet as dry spores which are mixed with water and spread on to vulnerable plant such as brassica and fruit trees. यहाँ कंफ्यूजन होता है लोगों को, क्योंकि हमने हमेशा बीटी कॉटन का एग्जाम्पल पढ़ा है। अब बीटी कॉटन कैसा पर्टिकुलर पौधा है हमारे पास कि जिसमें बैसिलस थुरिंजेनेसिस वाले जीन्स पहुंचे, लेकिन ये जो एग्जाम्पल एनसीईआरटी लिखते हैं काफी बार इग्नोर होता है। सुनो ये एग्जाम्पल क्या है, ये एग्जाम्पल है बटरफ्लाई कैटरपिलर्स को कंट्रोल करने का, ठीक है। यहाँ पर सैशे आते हैं बिल्कुल से स्पोर्स के, जो पानी के साथ मिक्स करके पौधे से ब्रासिका हुआ, कुछ फल फ्रूट के पेड़ हुए बिल्कुल से, उन पर डाल दिया गया बिल्कुल, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पर वापस से जो टॉक्सिन्स आएँगे वो पर्टिकुलरली मार देंगे। बात समझ में आ गई क्या? It will kill the caterpillars but leave other insects unharmed. ये कंडीशन समझ में आ गई क्या? तो या तो मेरे पास मैं बीटी कॉटन बना लूं, ये भविष्य में जाकर के ये बनेगा बिल्कुल से, या उसके पहले हम सैशे लेकर के ड्राइड स्पोर्स को पानी में मिला करके स्प्रे कर दें। दोनों ही तरीके हैं पेस्ट मैनेजमेंट के। तो ध्यान रखना, काफी बार एग्जाम में कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि तुम्हें दिमाग में आएगा सर हमें तो जीएमओ बनाना था, हम क्या स्प्रे कर रहे हैं इसको ले जाकर के, फिर वो इलॉजिकल बात हो जाएगी। तो इसको इस हिसाब से दिमाग में रखेंगे। क्लियर है सबको? Ultra critical element that you have to rectify, ठीक है। इसके बाद आगे आओगे, यहाँ पर एग्जाम्पल आता है ट्राइकोडर्मा का, ठीक है। ये फ्री लिविंग फंगस हैं जो रूट इकोसिस्टम में जो है क्या बोलते हैं, बहुत कॉमन एस्पेक्ट हमारे पास निकल करके आते हैं, ठीक है, क्रिटिकल पार्ट। इसके बाद हमारे पास ट्राइकोडर्मा याद रखना, they are effective control agents for plant pathogen, multiple times asked in exam. अगला जो पार्ट है बक्यूलोवायरस, वेरी फेमस, क्वेश्चंस आते हैं इस पे। Baculovirus attacking insect and arthropod, दो पॉइंट आ गए, ठीक है। किस तरह इस्तेमाल किए जा रहे हैं, बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट्स की बात हम लोग कर रहे हैं। किसको बिलोंग करते हैं, तो न्यूक्लियोपोलीहेड्रो वायरस को बिलोंग करते हैं, यहां पर याद रखना, ठीक है। फिर लाइन जो आती है species specific narrow spectrum insecticidal applications का इनका पर्टिकुलर रोल है, ठीक है। इनका कोई नेगेटिव इंपैक्ट नॉन टारगेट पे नहीं है, मतलब अगर तुम एक पर्टिकुलर एफिड को मारने के लिए डाल रहे हो इसको, तो वो एफिड को ही मारेगा, नॉन टारगेट ऑर्गेनिजम्स को परेशान नहीं करेगा, इसको याद रखेंगे, ठीक है। Something that you again need to remember, ठीक है, याद रखना। तो इसका इस्तेमाल किया जाता है जब हम इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया को ट्रीट कर रहे हो, या जब हम इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट कर रहे हो कि एक ही कोई पर्टिकुलर चीज़ को किसको कब हटाना है वो दिमाग में रखेंगे। क्लियर है सबको? तो यहाँ से भाई बहुत क्वेश्चन निकलते हैं, इग्नोर हुआ तो क्वेश्चन जाएगा। मैं हाईलाइटेड पीडीएफ तुम्हें बिल्कुल से शेयर कर दूंगा, यहाँ तक बढ़िया, ठीक है। तो ये सारे के सारे एस्पेक्ट्स हो गए माइक्रोब्स का एक पार्ट तुम्हारा। फिर आगे आ जाओ, बायो फर्टिलाइजर्स में क्या पूछ करके आएगा अगर एग्जाम में आता है तो। ऑर्गेनिक फार्मिंग जनरल टर्म याद रखना, इसमें और कोई खास चीज़ तुम्हारे पास है नहीं, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग में ना तुम कोई जीएमओ भी यूज़ नहीं करते हो, तुम जो भी इस्तेमाल कर रहे हो सबका सब नेचर नेचुरल ही इस्तेमाल कर रहे हो, याद रखना ज़रूरी बात, ठीक है। हमने राइजोबियम का एग्जाम्पल पढ़ रखा है, नाइट्रोजन फिक्सेशन की बात करते हो। कुछ एग्जाम्पल हैं एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो फिक्स कर सकते हैं फ्री लिविंग, अजोस्पिरिलियम, अजोटोबैक्टर, जो नाइट्रोजन कंटेंट को बिल्कुल से इंक्रीज करने का काम करते हैं, याद रखना इस चीज को। कुछ डस्ट टू बी रट्टाफाई, ठीक है। एक बार एग्जाम में हमने क्लास में एक एमसीक्यू किया है, अगर तुम्हें याद हो तो, ठीक है। एमसीक्यू आया था, what are the main source of biofertilizers. ये डिट्टो एनसीईआरटी की लाइन है, bacteria, fungi, cyanobacteria, all of these. अगर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि what is the main source of biofertilizer, तो remember this line of NCERT कि बैक्टीरिया है, फंजाई है और सियानोबैक्टीरिया, इन सभी की हम लोग बात यहां पर कर रहे हैं, टू बी रट्टाफाइड। फिर आगे बढ़ो, इसके बाद माइक्रोराइजा तुम्हें पता ही है, अलग-अलग चैप्टर्स में इसके एग्जाम्पल्स आते ही रहते हैं, तो ये उसके थ्रू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद सियानोबैक्टीरिया पे जस्ट इतना याद रखो कि एक्वेटिक एंड टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्स कर सकते हैं। एनाबेना, नॉस्टॉक, ऑसिलेटोरिया इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। फिर माता एग्जाम्पल देती हैं आगे बढ़ के एक और ज़रूरी चीज़ का, सियानोबैक्टीरिया या क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंट बायोफर्टिलाइजर पैडी फील्ड्स की हम लोग बात करते हैं, टू बी रट्टाफाइड अगेन, ठीक है। इतना दिमाग में रखो, ज़रूरी चीज़ें। ये है हमारे पास सारा का सारा क्या निकल करके आता है, microbes in human welfare, ठीक है। पूरा चैप्टर ही याद करना है। देयर इज कॉन्सेप्चुअल देखा जाए तो हमारा, अ, जो बीच में एक पार्ट आता है डिस्कशन, जहाँ पर, अ, सीवेज ट्रीटमेंट आता है, बस उतने में ही कॉन्सेप्ट है, बाकी तो सारा का सारा तो रटना रटाने वाला काम है बिल्कुल से, ठीक है। तो मैं ये मार्क्ड पीडीएफ तुम्हें मेरे टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, जिसका लिंक ऑलरेडी पिंड है, उसको चेकआउट करोगे, ठीक है। अब हम चल रहे हैं आगे मॉर्फोलॉजी के पास, एक घूंट पानी पी करके, ठीक है। अगला मॉर्फो करेंगे हम लोग। मॉर्फो में क्योंकि एनसीईआरटी लिखती है कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के साथ हमें पढ़ना है, तो मॉर्फो की एनसीईआरटी रीडिंग के बजाय मैं तुम्हें वो सारे पार्ट पहले करवा दूं जहां जहां से सवाल निकल करके बनते हैं, उसके बाद हम यहां पर लौट करके चले आएंगे, ठीक है। तो ये अपने पास स्लो चलेगा। Let us go for morphology now. Long term pending और भारी भरकम सवाल निकल के आते रहे हैं इसके ऊपर, ठीक है। चलो इसमें हम क्यूआर कोड का सेगमेंट भी साथ में कवर करेंगे, जो मॉर्फो में जैसे तुम्हारा क्वेश्चन आता है ना, फाइलोक्लैड, क्लैडोड, क्लैडोफिल, ये सब लैंग्वेज आती है बिल्कुल से, वो सब भी कवर करते हुए हम लोग चलेंगे, ठीक है। चालू करते हैं। अब चालू करा जाए मॉर्फोलॉजी की गाथा। सबसे पहले तुम्हें रिकैप करवाता हूं बिल्कुल से, स्लाइड के थ्रू चलूंगा, थोड़ा स्पीड हम ज्यादा एनहेंस करके रखें क्योंकि रिवीजन सेशन है ये बिल्कुल, ठीक है। सबसे पहले डिस्कशन आएगा रूट के पास, ठीक है। रूट की अगर मैं बात करता हूं तो स्पेसिफिक्स कुछ समझ लो। सबसे पहला पॉइंट रूट को लेकर के क्या है, it is a positively geotropic structure. Now what is a positive geotropy? Geotropism, tropic movement का मतलब वो होता है हमारे पास जो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन के रिगार्ड में हो, ठीक है। तो जियोट्रॉपिक यानी कि जमीन की तरफ जा रहा है, ज-, रूट हमेशा मिट्टी के अंदर जा रही होती है और स्टेम हमेशा ऊपर, तो stem is negatively geotropic and root is positively geotropic, remember that important point, ठीक है। बाकी पॉइंट क्या है कि रूट का ओरिजिन पॉइंट अगर मैं लिखना चाहूं तो मैं रेडिकल की बात करता हूं। एक स्ट्रक्चर होता है प्लूम्यूल और एक स्ट्रक्चर होता है रेडिकल। तो रूट कैसे बना? रेडिकल से बना, याद रखेंगे। पहले पॉइंट हमारे सामने ये निकल करके आ गए। अब अगर मैं रूट की बात करता हूं स्पेसिफिक्स, तो पहले तीन टाइप याद रखने हैं, टैप रूट है, फाइब्रस रूट है, एडवेंशियस रूट है। अगर central axis continues to grow, side में डेवलपमेंट ऐसे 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 अपना चलता आ रहा है तो टैप रूट सिस्टम है। अगर मेन एक्सिस का ग्रोथ खत्म हो जाता है और ऐसे साइडवेज डेवलपमेंट ज्यादा हो जाता है तो हम उससे क्या कहते हैं, फाइब्रस रूट। तो सबसे पहले दो डेफिनेशन टैप रूट और फाइब्रस रूट की, कि टैप रूट हमें डाइकॉट में मिलती है, अगर यहाँ पर क्या होता है, direct elongation of the radicle यहाँ पर सस्टेन करता है, तो हम क्या मेंशन करते हैं, टैप रूट की बात करते हैं। सो टैप रूट इज, यहाँ पर तुम्हें दिख रहा है कि tap root is the main axis of the tap root system that you can see. कुछ डेफिनेशंस की मैं यहाँ पर बात करूंगा। देयर आर लैटरल रूट्स, जिनको हम सेकेंडरी और टर्शरी रूट्स कहते हैं, जो ऑब्लिकली एक्रोपीटल ऑर्डर में आते हैं। अब यहां सवाल निकलता है, यहां सवाल क्या निकलता है वो भी सुन लो। एक्रो मतलब यंगेस्ट, सॉरी एक्रोपीटल, एक्रो मतलब ऊपर और पेटल मतलब कि यंगेस्ट पोर्शन की बात कर रहे हो। तो यहां पर अरेंजमेंट कैसा, एक्रोपीटल यहां पर सवाल आया हुआ है, यंगेस्ट एट टॉप। जब इन्फ्लोरेसेंस पढ़ते हो तो एक्रोपीटल और बेसिपेटल पढ़ते हो, ये उसी सेंस में कह रहा है तुमसे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अगर आया तो संभाल लेना, हम एक्रोपेटल की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी रूट हेयर यहीं पे तुम्हारा क्या बोलते हैं, रूट हेयर का प्रोडक्शन वगैरह सब चलता रहता है। रूट में कुछ जोन्स की बात आती है, अगर तुमने पढ़ा हो अच्छे से तुम्हें पता होगा कि रूट के जोन्स क्या होते हैं। कि अगर मैं जोन्स की बात करूंगा, मेरे पास सबसे ऊपर रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी है, उसके बाद मेरे पास यहाँ पर रूट कैप लगा हुआ है, फिर मेरे पास एक रीजन है जिसको मैं एलोंगेशन का रीजन कहता हूँ, फिर मेरे पास एक रीजन है जिसको मैं रीजन ऑफ मैचुरेशन की बात करता हूँ। तो इन जोन्स को भी याद रखेंगे। Root cap, meristematic activity, elongation का जोन आता है हमारे पास, और फिर मैचुरेशन का जोन आता है, ठीक है। ये मेरे पास पहला सेगमेंट था किसके रिगार्ड में, टैप रूट सिस्टम। फिर आता है fibrous root system. Fibrous root कहाँ मिला, मोनोकॉट ने मिला। फाइब्रस में क्या हो गया, देखो रूट कुछ इस प्रकार की हो गई है। अब अगर रूट इस प्रकार की है तो इससे सवाल क्या बनेंगे कि the primary root is short lived, और रिप्लेस कैसे हो जा रहा है, लार्ज नंबर ऑफ रूट्स आकर के इसको रिप्लेस कर दे रहे हैं। कहां देखने को मिला, मोनोकॉट में। रटना है इसको, ठीक है। तो हमने टैप रूट देखा और हमने फाइब्रस रूट देखा। अब आते हैं एडवेंशियस रूट पे। तो एडवेंशियस रूट वो root that arise from other than radicle, हम उन्हें क्या कहते हैं, बिल्कुल से एडवेंशियस रूट्स के नाम से जानते हैं। रट्टा मारना, यानी रेडिकल से आया, रेडिकल का सेंट्रल एक्सिस आगे बढ़ रहा है बढ़ रहा है, वो खत्म नहीं हुआ, टैप रूट खत्म हो गया, वो फाइबर की तरफ फैल गया एकदम से, तो fibrous root. Other than radicle तो क्या हो गया, एडवेंशियस रूट की हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं, इतना दिमाग में रखेंगे। इसके बाद एग्जाम में एक दो सवाल और आते हैं बड़े कॉमन से कि which of the following are the functions of root system या which of the following are functions of shoot system. तो बेसिक पॉइंट है, मैं रिकैप कर रहा हूं। सबसे बेसिक पॉइंट है तुम्हारे पास, uh, absorption of water and minerals, everyone knows. Anchorage provide करना कि जमीन को पकड़ करके रखना, एंकर प्रोवाइड करना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खाने का स्टोरेज एक क्रिटिकल पार्ट है, और synthesising some plant growth regulators, ये सारे के सारे पॉइंट्स अपने आप में बहुत क्रिटिकल हैं। अगर मैं रूट सिस्टम के फंक्शंस की बात करूं तो दिमाग में रखने वाली चीज, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूंगा मॉडिफिकेशंस ऑफ रूट की, तो मॉडिफिकेशंस ऑफ रूट में हमारे पास सबसे पहला हम लोग देखते हैं स्टोरेज। स्टोरेज मतलब खाना स्टोर करेगा। अब इसमें क्वेश्चन कैसे आएंगे बहुत ध्यान से सुनो। क्वेश्चन ऐसे आएंगे, सबसे पहला पॉइंट ये आ सकता है कि यहाँ पर गाजर, टर्निप, रेडिश, ये तीनों में tap root modification for storage है। रट्टा मारना है, छोड़ नहीं सकते। दिख रहा है ना, गाजर है तुम्हारे पास, टर्निप है तुम्हारे पास, रेडिश है, मूली गाजर, ये तुम्हारे पास क्या एग्जाम्पल है? स्टोरेज रूट का एग्जाम्पल है। आज सुबह के मॉक में भी था बिल्कुल दिव्यांश, है ना। तो स्टोरेज रूट ध्यान रहेगा। टैप रूट के एग्जाम्पल्स याद करने हैं, कैरेट, टर्निप और रेडिश। इसके बाद एडवेंशियस में मीठा आलू, इसका क्वेश्चन आया हुआ है कि मीठा आलू में रूट मॉडिफिकेशन है किस टाइम, वो क्वेश्चन करे हो ना, potato and sweet potato are examples of क्या एवोल्यूशन में करते हैं उस सवाल को, यहां पर डायरेक्टली लिंकअप करके रखो कि एडवेंशियस रूट्स कहां पर स्वीट पोटैटो की बात कर रहे हैं, ठीक है। और एस्पेरागस में कौन, फाइब्रस रूट। तो अगर पूछे रूट मॉडिफिकेशन की मैं बात करता हूं, मैं स्टोरेज के रिगार्ड में बात करता हूं, तो तीन पॉइंट हैं स्टोरेज के रिगार्ड में। एक मेरे पास टैप रूट है, एक मेरे पास फाइब्रस रूट है और एक मेरे पास एडवेंशियस रूट की मैं बात यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है। फाइब्रस में एस्पेरागस आ गया, एडवेंशियस में मीठा आलू आ गया, और गाजर, टर्निप और रेडिश की अगर मैं बात करूंगा तो ये टैप रूट मॉडिफिकेशन में आ गया, तुम्हें याद रखना है, ठीक है। इसके बाद सवाल आता है प्रॉप रूट या पिलर रूट्स पे। ये कुछ इस प्रकार के रूट्स होते हैं, तुमने बड़े-बड़े पेड़ पौधों में यहाँ पर इस प्रकार से देखा होगा। दीज आर प्रॉप रूट्स और पिलर रूट्स, जो बाहर से सपोर्ट बिल्कुल से प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। सो दीज आर प्रॉप और pillar root that act like pillars to be रट्टाफाइड, दिमाग में रखना ही रखना है। इसके बाद हमारे पास आता है स्टिल्ट रूट या ब्रेस रूट। एग्जाम्पल याद रखेंगे मेज और शुगर केन। तुमने देखा होगा, अगर मैं इसको ही तुम्हें जूम इन करके दिखाऊं, इस प्रकार से हमें ये देखने को मिलता है, यहां पर ऐसे रूट निकले हुए तुमको दिख रहे होंगे, ठीक है। इनको हम क्या कहते हैं, स्टिल्ट रूट कहते हैं या ब्रेस। ब्रेस समझते हो, ब्रेस फॉर इंपैक्ट, है ना। ये बेसिकली इनका रोल यहां पर क्या है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना। एग्जाम में क्वेश्चन कहां पर आता है सुनो, क्वेश्चन ये पूछता है कि these roots arise from where. So these roots arise from the lower nodes of the stem and that are called as stilt roots or the brace root, to be rattafied ultra critical, ठीक है। फिर एग्जाम्पल आता है न्यूमाटोफोर्स का। देखो न्यूमाटोफोर पर अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो दो तीन फिक्स क्वेश्चंस हैं। न्यूमाटोफोर कहाँ देखने को मिलेगा तुमको, किस तरह के पेड़ पौधों में देखने को मिलेगा, तो ये तुम्हें मैंग्रोव वेजिटेशन में देखने को मिलेगा, जो सलाइन स्वैम्पी दलदली जो इलाके हैं बिल्कुल से मैंग्रोव का जो बेल्ट है वहां पर तुम्हें ये देखने को मिलेंगे क्या, न्यूमैटोफोर।
यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि अगर रूट ज़मीन के अंदर ऐसे डेवलप करवा रहे हो सीधा सारा का सारा, तो ऐसा इलाका है वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी है, लो ऑक्सीजन कंटेंट है, तो रूट क्या करती है, वो ज़मीन से ऐसे उल्टा, अभी तक हमने क्या देखा था पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक कि the root was going towards the soil, अब क्या हो रहा है नेगेटिवली जियोट्रॉपिक की रूट is coming ऊपर ऊपर की तरफ हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। इनको हम क्या कहते हैं, न्यूमेटोफोर्स की बात करते हैं। जो एग्जाम्पल्स हैं वो राइजोफोरा है, ठीक है, ये एग्जाम्पल मत पढ़ो, काम का नहीं है, बट हाँ तुम यहाँ पर एग्जाम्पल जरूर से ले सकते हो कि इस प्रकार के रूट ऊपर की तरफ आते हुए दिखेंगे। इन पर्टिकुलर पेड़ पौधों की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर हमें एक फिनोमिना और दिखने को मिलता है जिसको हम वीवीपैरी कहते हैं। अब वीवीपैरी क्या है इसके बारे में भी रिकैप ले लो, इन्हीं राइजोफोरान्स एंड ऑल में हम मेंशन करते हैं, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट तुमने देखा कि इसमें न्यूमेटोफोर्स है, roots coming above. Now try to imagine the situation कि अगर इसका सीड बना और सीड वापस से पानी में गिरा तो ऐसा इलाका है जहां ऑक्सीजन की कमी है। ऑक्सीजन की कमी होने के कारण ये सीड कभी जर्मिनेट ही नहीं कर पाएगा। अगर ये सीड जर्मिनेट ही नहीं कर पाया तो ये अपना भविष्य कैसे संभालेंगे? बात समझ में आ गई क्या? तो ये अपना भविष्य संभाल पाएं इसके लिए हम यहाँ पर क्या मेंशन करते हैं, वीवीपैरी का फिनोमिना कि द सीड्स जर्मिनेट पेड़ पे लटके लटके ही, और सीड जर्मिनेट करके नीचे गिरते हैं। इससे क्या फायदा होता है? इससे फायदा ये होता है कि जो नीचे गिरने के बाद जर्मिनेशन की प्रोबेबिलिटी जीरो नेग्लिजिबल हो गई थी, वो प्रोबेबिलिटी बढ़ जा रही है। बात समझ में आ गई क्या? तो अपने आप को बचाने का मैकेनिज्म है और कोई चीज नहीं है। तो वीवीपैरी का फिनोमिना भी याद रखना, लटके हुए जर्मिनेट कर गए। एक क्वेश्चन एक बार आया था एग्जाम में कि क्या वीवीपैरी अगर दुनिया के हर एक पेड़ पौधे में हो जाती तो क्या वो एक एडवांटेजियस फीचर होता? बोले नहीं सर, क्योंकि अगर वीवीपैरी सब में हो जाती तो हर एक पौधा वीवीपैरी शो कर रहा है। मान लो तुम एक एप्पल तोड़ने गए, उसमें अंदर से पौधा ही निकला आया हुआ है, बिल्कुल से बात समझ में आई। So it is not advantageous in general अगर मैं कहना चाहूं तो दिमाग में रखेंगे, ठीक है। फिर वेलामेन, अभी तुम्हें रिसेंट I am T में दिखा होगा, क्यों दिखा होगा कि इसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और हम लोग कुछ भी अनटच नहीं छोड़ सकते। तो अगर मैं वेलामेन की बात यहां पर करता हूं, इसमें याद रखना velamen roots are those roots जो हमें देखने को मिलेंगे एपिफाइट्स में, कुछ एपिफाइट्स में। इनका रोल क्या है, ये मॉइस्चर एटमॉस्फेयर से डायरेक्टली एब्जॉर्ब करने के केपेबल हैं, इसको दिमाग में रखेंगे, इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है। तो वेलामेन का भी रिसेंट क्वेश्चन तुमने देखा था चैट में, बिल्कुल सही है, बताओ मुझे एक बार फटाफट से। अगर मैं वेलेमेन की यहाँ पर बात कर रहा हूँ बिल्कुल से, तो वेलेमेन मेरे हिसाब से सबने देखा ही होगा बिल्कुल से क्वेश्चन, तो इसको ध्यान रखना कि वेलेमेन का रोल कहाँ पर, कब, क्यों, कैसे है। हॉस्टोरियल में just remember roots can be parasitic.
एंड रिमेंबर, जब हम बात करते हैं कस्कटा की, यानी कि अमरबेल की, एक बार एक क्वेश्चन हमने किया होगा, it is a hollow parasite की मैं बात, it is a complete parasite. See, जब मेरे पास कोई पैरासिटिक एडाप्टेशन है रूट में, तो पैरासिटिक एडाप्टेशन दो प्रकार से, या तो कंप्लीट पैरासाइट है या तो आधा पैरासाइट है। जब मैं कहता हूं कंप्लीट पैरासाइट की बात करता हूं, तो अगर बोथ जाइलम एंड फ्लोएम की मैं बात यहां पर कर रहा हूं, तो सिनेरियो में हम कंप्लीट पैरासाइट की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ जाइलम की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो मैं पार्शियल पैरासाइट की बात कर रहा हूं। एनसीईआरटी में इतना विस्तार से नहीं है तो इसको कट कर दो, लेकिन हाँ ये इंपॉर्टेंट है, हॉलो पैरासाइट का एग्जाम्पल कौन, कस्कटा अमरबेल दिमाग में रखना है। रूट नोड्यूल्स तो सब जानते होंगे, यहाँ दोबारा मेंशन नहीं कर रहा। जो लेज्यूम्स में तुम पढ़ते हो, राइजोबियम के साथ तुम पढ़ते हो, जो रूट नोड्यूल फॉर्मेशन जो मिनरल न्यूट्रिशन में आता है, वही नोड्यूलर रूट्स की बात करी गई है, ठीक है, इसको इग्नोर कर दो। Just remember one fact, there are conditions where root can also be photosynthetic. तो अगर एग्जाम में एक ऐसा स्टेटमेंट आता है कि रूट कैन बी फोटोसिंथेटिक, तो वो गलत स्टेटमेंट नहीं होगा, दिमाग में रखना है, रूट्स कैन बी फोटोसिंथेटिक। यहां तक बढ़िया समझ में आ गया। तो ये मेरे पास रूट थे और रूट के मॉडिफिकेशंस थे, कोई ज़्यादा टफ चीज़ है नहीं। टैप रूट है, फाइब्रस रूट है, एडवेंचरस रूट है, तीन टाइप के रूट हो गए। फिर मॉडिफिकेशंस आ गए। सबसे पहला स्टोरेज है, स्टोरेज में टैप रूट का कौन सा है, फाइब्रस का कौन सा है, एडवेंचरस का कौन सा है, ये देखना है। इसके बाद आगे आओगे प्रॉप रूट पर, तो प्रॉप रूट में हमने स्पेसिफिकली देखा बरगद का एग्जाम्पल लिया, प्रॉप रूट की बात करी। स्टिल्ट में हमने शुगरकेन का एग्जाम्पल लिया, न्यूमेटोफोर में राइजोफोरा मैंग्रोव का एग्जाम्पल लिया, वेलेमन में एग्जाम्पल ही नहीं लिया, हॉस्टोरियल में हमने बस इतना देखा हॉलो पैरासाइट का एक एग्जाम्पल हमारे पास निकल करके आता है, that is Cuscuta, यानी कि अमरबेल की बात करेंगे। फिर नोड्यूलर रूट्स वो होते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन के साथ कंसर्न्ड हैं और फोटोसिंथेटिक भी रूट्स हो सकते हैं। इतने फैक्टर सिर्फ और सिर्फ रूट रूट पर तुम्हें पढ़ने हैं। यहां तक डन है, याद करना ये सारा कुछ, इसमें कुछ भी छोड़ वोड़ नहीं सकते, याद रखना, ठीक है। Everything must have to be रट्टाफाइड, you can not just skip anything from here, ठीक है। यहां तक डन है सबका, तो मैं आगे चलूं बिल्कुल से, शाबाश। अब सुनो फिर बिल्कुल आगे, अब हम आते हैं स्टेम के ऊपर। स्टेम से तो भाई साहब भर भर के सवाल है, मॉडिफिकेशंस ऑफ स्टेम खास कर तो ध्यान से सुनना। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर आता है स्टेम के रिगार्ड में जो तुम्हें सीखना है, नोड और इंटरनोड क्या होता है। आई होप सबको पता है। ये द पॉइंट यहाँ पर जो origin point that is your node, this is your node, और इन दो नोड्स के बीच के स्पेस को हम लोग क्या कहते हैं, इंटरनोड के नाम से जानते हैं। I hope this is absolutely clear, ठीक है। इसको दिमाग में रखेंगे बिल्कुल से कि दो नोड के बीच में जो पोर्शन है हम उसे इंटरनोड कहते हैं। अब अगर फंक्शन इन जनरल की मैं बात करता हूं स्टेम की, तो पहला पॉइंट है वाटर मिनरल फोटोसिंथेसिस कंडक्ट कर, वाटर मिनरल कंडक्ट करना और फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करना भी इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है।
कुछ पर्टिकुलर यहाँ पर स्टेम ऐसे भी हैं जो खाना स्टोर करेंगी, सपोर्ट करेंगी, प्रोटेक्ट करेंगी, प्रोपोगेशन में काम आएंगी। That is also one of the roles that you need to remember, ठीक है। फिर हम एग्जाम्पल यहाँ पर लेते हैं कि लीव्स, फ्लावर और फ्रूट का ये स्प्रेड आउट करके इन सब के बियरिंग, बियर कर रहा है इन सब चीज़ों को, ठीक है। मेन जो पढ़ना है मॉडिफिकेशंस, यहाँ से क्वेश्चन शुरू होंगे, ध्यान से सुनना है कि लैंग्वेज पे ध्यान देना। अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशंस, एरियल और सब एरियल। ज़मीन के अंदर स्टेम जाके क्या-क्या मॉडिफिकेशन कर सकती है वो पॉइंट नंबर वन हम लोग देखेंगे। हवा में क्या-क्या कर सकती है और कुछ हवा ज़मीन मिला करके जिसको मैं सब एरियल मॉडिफिकेशन कह रहा हूँ वहाँ क्या-क्या हो सकता है उसको देखते हैं। अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशन के ये एग्जाम्पल्स है, सब पे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इनमें खाली एग्जाम्पल याद करने, डेफिनेशंस नहीं पढ़नी। अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशन में स्टेम ट्यूबर है, राइजोम है, कॉर्म है और बल्ब है, ठीक है। अब ध्यान से समझें इस चीज़ को। आद्रिका रेफ्लीशिया का एग्जाम्पल नहीं पढ़ना, जो मैं जितना एग्जाम्पल बता रहा हूँ वो देखना। सबसे पहला एग्जाम्पल आता है स्टेम ट्यूबर, दैट इज आलू। दैट्स एन एग्जाम्पल ऑफ क्या, अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशन। कोलोकेशिया, इसको अरुई भी कहते हैं, ठीक है। इसको और तुम्हारी भाषा में क्या होता है मुझे बाद में कभी बताना, लेकिन as of now this is colocasia, ठीक है। इसमें हमें क्या देखने को मिलता है, कॉर्म की हम लोग बात करते हैं। एक तो हमारा आलू हो गया जिसमें हमारा ट्यूबर है, दूसरा हमारे पास कॉर्म ऑफ कोलोकेशिया हो गया, ठीक है। तीसरा हमारे पास राइजोम ऑफ जिंजर हो गया, बिल्कुल से हल्दी हो गया। तो ये दोनों एग्जाम्पल्स भी अपने आप में काफी क्रिटिकल है, ठीक है। इसके बाद बल्ब ऑफ अनियन हो गया। अनियन में ना स्केली लीफ होता है और अनियन का बल्ब होता है, तो bulb of onion is what, stem modification, just remember that, ठीक है। तो पहला क्या है, ट्यूबर। ट्यूबर किसमें, आलू में। दूसरा क्या है, कॉर्म। कॉर्म किसमें, कोलोकेशिया में। तीसरा क्या है, राइजोम। राइजोम किसमें, जिंजर में। फिर क्या है, राइजोम और कहां पर, हल्दी में हम लोग यहां पर बात करते हैं। फिर क्या हुआ, इसके बाद हमने देखा बिल्कुल से क्या, बल्ब ऑफ अनियन की हम लोग बात यहां पर करेंगे। क्या हो गया, बिल्कुल से ऐड आ जा रहा है, पता नहीं मैंने ना कुछ यूट्यूब की पॉलिसी पे ओके ओके किया था और मैंने ढंग से पढ़ा नहीं था बिकॉज मैं क्लास में लेट हो रहा था, ठीक है। तो आई नीड टू चेक, ठीक है। मैं देखता हूँ, मैं ऑफ ऑफ कर दूंगा यार, ऐड वैड बड़ा इरिटेटिंग लगता है। मैं खुद वो वीडियो स्किप मार देता हूँ जहाँ पर ऐड आ रहा होता है, मैं अपना पर्सनल बता रहा हूँ, इसलिए मैंने यूट्यूब प्रीमियम ले लिया बिकॉज बीच में कौन ऐड दिखाता है, ठीक है। तो मुझे नहीं पता यार बीच में ऐसा क्यों हो रहा है, I just check and I switch it off, ठीक है, डोंट वरी बिल्कुल से। चलो अब हम लोग लौट करके आएंगे एकदम से, ठीक है, moving ahead to the next part, ठीक है। तो ये सारे मॉडिफिकेशंस क्लियर, ये हमारे पास क्या हो गए, सारे के सारे अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशंस हो गए, ठीक है।
अब हम आते हैं एरियल स्टेम मॉडिफिकेशंस के ऊपर कि what are aerial stem modifications, ठीक है। हवा में होंगे, क्या क्या एग्जाम्पल है स्टेम टेंड्रिल। अब देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है लीफ टेंड्रिल और एक होता है स्टेम टेंड्रिल। स्टेम टेंड्रिल मतलब क्या कि जब टेंड्रिल, टेंड्रिल समझते हो, मटर का पौधा देखा है तुमने, मटर में ऐसे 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 करके स्ट्रक्चर आता है जो चढ़ने में मदद करता है, वहाँ लीफ टेंड्रिल है। ऐसे ही स्टेम टेंड्रिल्स भी प्रेजेंट होते हैं, दिमाग में रखेंगे, ठीक है। ऐसे ही कांटे भी प्रेजेंट होते हैं, फाइलोक्लैड होते हैं, क्लैडोफिल होते हैं, बुलबिल्स होते हैं। Let's see these examples, very critical, ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे। सबसे पहला स्टेम टेंड्रिल, तुमने सबने देखा कि तुमने देखा नहीं होगा वैसे, इस प्रकार के स्ट्रक्चर से इनको हम क्या कह रहे हैं, स्टेम टेंड्रिल्स की बात करें। एग्जाम्पल रटना मारो और कुछ नहीं, कुकुम्बर, वाटरमेलन और पंपकिन की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। अभी हमारे रिसेंट के मॉक टेस्ट में एक क्वेश्चन आया था कि फ्रॉम एक्सिलरी बड कहाँ कहाँ टेंड्रिल बनता है, तो याद रखना tendrils are for climbing, axillary bud as in gods की हम बात कर रहे हैं, एग्जाम्पल्स टू बी रट्टाफाइड, इंपॉर्टेंट है, दिमाग में रखे। उसके बाद आगे देखो, यहां पर टर्मिनल बड ग्रेप वाइन है ना। अब अंगूर का पौधा तो मैंने भी आज तक नहीं देखा है, जिसने देखा मैंने भी फोटो फोटो करके देखा है बिल्कुल से, ठीक है। तो तुमने देखा है क्या? मैंने नहीं देखा है आज तक। हाँ, जिसने देखा हो बधाई हो, लेकिन वहाँ टर्मिनल बड से बनता है। तो ये दो फैक्ट्स दिमाग में रखोगे कि एक्सिलरी बड कहाँ पर और टर्मिनल बड कहाँ पर, ये दो फैक्ट बहुत बार आते हैं पेपर में सीधा। फिर आते हैं कांटे, एक होता है थॉर्न और एक होता है स्पाइन, दोनों को कंफ्यूज मत करना। स्पाइन का हमारा लीफ मॉडिफिकेशन जाता है, थॉर्न क्या कांटे जो तुब जाते हैं, ये तो देखे होंगे सबने बहुतों का। इसको हम लोग पता है बचपन में क्या करते थे, ऐसे लेके उंगली के आर पार करते थे यहाँ से स्किन से, ठीक है, और फिर देखते थे देखो हमको कांटा लग गया, ठीक है, ऐसे भी करते, तुमने भी किया होगा ऐसा, क्योंकि पता नहीं ये मैं ज़्यादा ही ओल्ड स्कूल बात कर रहा हूँ कि आजकल मैं बोलता हूँ ना लोग एग्जाम्पल से कम रिलेट कर पाते हैं कभी कभी, I hope लोगों ने किया हो बिल्कुल से, ठीक है। तो बाकी ये कांटे हैं तुम्हारे सामने अगर तुम यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल से। So these are the thorns, किसके काम आते हैं? ग्रेजिंग एनिमल से बचाने के काम आते हैं, दिमाग में रखेंगे। हम बुगेनविलिया सिट्रस की बात कर रहे हैं, दोनों के दोनों एग्जाम्पल ज़रूरी ज़रूरी एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, टू बी रट्टाफाइड। फिर हम बात करते हैं किसका, फाइलोक्लैड की बात करते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना और समझना फाइलोक्लैड की क्या है स्टोरी। सी दो तीन टर्म्स बता रहा हूं, एक है मेरे पास, ये क्या हो गया पेन को, दो तीन टर्म्स है हमारे पास। एक टर्म है फाइलोक्लैड, एक टर्म है फाइलोड और एक टर्म है क्लैडोड, ठीक है। जब मैं फाइलोड कह रहा हूं तो वो लीफ मॉडिफिकेशन है, जब मैं फाइलोक्लैड कह रहा हूं तो वो स्टेम मॉडिफिकेशन है। इसको दिमाग में बिल्कुल से रखें बिना इसको जो है मिस आउट किए, ठीक है। तो फाइलोक्लैड क्लैडोड दिमाग में रहना चाहिए, जरूरी बात है। अब सुनो ध्यान से, फाइलोक्लैड में क्या होता है बिल्कुल से एग्जाम्पल्स रखेंगे, ओपुंशिया, यूफोर्बिया, कैसुआरिना।
इन तीनों पे पक्का क्वेश्चन आता है, पक्का मतलब पक्का, इसको दिमाग में डाल करके बिल्कुल से रखना है। सबसे पहला पॉइंट, एग्जाम में क्या पूछेगा, फ्लेशी फ्लैटेंड फाइलोक्लैड कहाँ देखने को मिला? ओपुंशिया दिलेनी, ओपुंशिया डिलेनी, इसको ऐसे भी लोग याद रखने का तरीका है। तो फ्लेशी फ्लैटेंड फाइलोक्लैड कहाँ मिला? ओपुंशिया में हमको दिखाई दिया बिल्कुल से, ठीक है। उसके बाद आगे आएंगे बिल्कुल से, कैसुआरिना में कैसा देखने को मिलता है? नीडल जैसा फाइलोक्लैड देखने को मिलता है, ये भी याद करना है, छोड़ नहीं सकते, ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट। उसके बाद हमारे पास आता है यूफोर्बिया, तो फ्लेशी सिलेंड्रिकल फाइलोक्लैड। ये तीनों के तीनों फैक्टर्स दिमाग में रखने। याद कैसे रहेगा? अगर ओपुंशिया का फोटो तुम्हारे दिमाग में है तो तुमको ये चिपटा चिपटा फ्लैटेंड सा दिखाई दे रहा है, ये देखा है तुमने, सबने देखा होगा बिल्कुल से, लेकिन हाँ नाम से नहीं याद होगा तुमको। जस्ट रिमेंबर दिस, ओपुंशिया में फ्लैटेंड दिख रहा है, नीडल लाइक इसमें समझ में आ रहा है, नीडल जैसे ही तो है ये, नुकीले नुकीले से, तो नीडल लाइक हमने कहा, और ये सिलेंडर जैसा तो सिलेंड्रिकल। ये सबने पौधे देखे हैं लेकिन आज तक साइंटिफिक नेम नहीं देखा, तो ये तुमको याद रखना है किसके रिगार्ड में, फाइलोक्लैड के रिगार्ड में, ठीक है। इसके बाद क्लैडोफिल हटाओ, बुलबिल्स बस याद रखो, बुलबिल्स इन अगेव, बस नाम याद करवाने के लिए बता रहा हूं, bulbils in agave, nothing else you need to remember, ठीक है। बुलबिल्स का इसमें रोल क्या है समझो, वैसे अगर इस प्रकार की तुमने देखा होगा पता है, बट फिर से बोलोगे सर हमें नाम थोड़ी ना पता था बिल्कुल से, ठीक है। तो ये हमारे पास अगेव हुआ बिल्कुल से। एक और एग्जाम्पल है, दिस इज नॉट रिलेवेंट, नहीं पूछता है यूजुअली, ठीक है, बट दिखा दिया है नाम मैंने फॉर द सेफ साइड। बाकी रिमेंबर दिस, इसमें होता क्या है, जो छोटे छोटे बड्स होते हैं ना, ये डिटैच कर जाते हैं बिल्कुल से, ठीक है, और डिटैच करके अपने आप वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में मददगार साबित होते हैं, दिमाग में रखेंगे बिल्कुल से, ठीक है। This is clear, something that you need to remember. तो पेड़ पौधे तुमने देख लिए। इसके बाद हमारे पास आता है सब एरियल। अभी तक हमने क्या देखा, हमने अंडरग्राउंड देखा, हमने एरियल देखा, अब हम आते हैं सब एरियल पर। सब एरियल में हमारे पास रनर, स्टोलन, ऑफसेट, सकर, ये चारों के चार तुमने इस पे बहुत सारे सवाल देखे होंगे बिल्कुल से, ठीक है, कि रनर क्या है, स्टोलन क्या है, ऑफसेट क्या है, सकर क्या है, सब के सब याद करने हैं, सुनो बहुत ध्यान से, ठीक है। When I am talking about runners, ये है तुम्हारे पास एक रनर, ठीक है, ये पौधा तुम्हें दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पर बिल्कुल से उगता हुआ पौधा है, इसके यहाँ से एक ठो निकला, एक ठो ब्रांचिंग, ये यहाँ गया, यहाँ पौधा आ गया, यहाँ एक ठो निकला ब्रांचिंग, ऐसे ऐसे चला गया बिल्कुल से। समझ रहे हो बात को? डेफिनेशन सुनो, अंडरग्राउंड स्टेम कहाँ पर, ग्रास और स्ट्रॉबेरी में। क्वेश्चन यही आता है कि कहाँ पर क्या देखने को मिलता है, तो हम ग्रास और स्ट्रॉबेरी की बात हम लोग कह रहे हैं बिल्कुल से, ठीक है, ध्यान से दिमाग में रखेंगे। Spread to new niche and form new plant when older parts die, ठीक है, ये हर डायरेक्शन में ब्रांच बनाते हैं and they spread to new niche. इसको याद रखने का सबसे आसान तरीका, कभी घूमने या स्कूल की ट्रिप पर, अब मुझे नहीं पता सर अलग अलग पर्पज से पार्क घूमने जाते हैं, ठीक है, मैं पर्सनल चॉइस है लोगों का, मैं कुछ नहीं कह रहा, लेकिन तुमने कभी ऐसे, तुम अगर मान लो अकेले पार्क चले जाओ, अलग लेवल के ज़िंदगी में खालीपन हो, अकेले पार्क चले जाओ और वहाँ जाके खाली बैठे बैठे घास उखाड़ो, तो जब तुम एक घास उखाड़ते हो बिल्कुल से, तो तुम उसके बाजू में नोटिस कभी करना, ऐसे कनेक्टिविटी तुमको बिल्कुल से ऑब्जर्व होगी, वही तुम्हारे रनर्स होते हैं अगर तुम्हें बिल्कुल से याद हो तो, ठीक है। सो रनर कहाँ मिलेगा? घास में, घास में और कहाँ? स्ट्रॉबेरी में देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यही वाली घास तो दिखती है यूजुअली अगर तुम देखो तो, है ना। तो यहाँ पर आता है बिल्कुल से रूट फॉर्मेशन होता है और पौधा एकदम तैयार की हम लोग बात करेंगे, ठीक है। फिर आते हैं हमारे पास स्टोलन। स्टोलन का फोटो देखो, दिस इज अ स्टोलन, कि यहाँ पर देखो ऊपर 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 डेवलपमेंट चल रहा था, खट से नीचे आया और फिर यहाँ पर पौधा आ गया, बात समझे। तो ऐसा कुछ नहीं, ऊपर ऊपर चले फिर नीचे चले आए, ये स्टोलन है। स्टोलन को हिंदी में बता रहा हूं, ऊपर ऊपर चले फिर नीचे चले आए। और अगर हमारे पास एक दूसरा वर्ड आता है, ध्यान से देखो सकर्स को, कि यहां पर ये नीचे नीचे चल रहे थे और खट से ऊपर चले आए। तो दो कंडीशन है, ठीक है। एक्चुअली मेरे पास कंडीशंस क्या है, देखो तीन तरह के पौधों की हम बात यहां पर कर रहे हैं। एक कंडीशन ये है कि एक पौधा ऐसा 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 चल रहा है, ठीक है। दूसरी जो कंडीशन मेरे पास है कि एक मेरे पास पौधा है जिसमें से ऊपर से आए नीचे चले गए। एक कंडीशन है जिसमें नीचे से आए ऊपर चले आए, और एक कंडीशन है जिसमें ऐसे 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 चल रहा है। बात समझ में आ गई क्या बिल्कुल से? तो हमारे पास अब सेगमेंट्स क्या आ रहे हैं, ध्यान से देखना। स्टोलन क्या चल रहा है स्टोलन में, ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे। डेफिनेशन को सुनो, क्वेश्चन यही आता है। क्वेश्चन आता है slender lateral branches from the base of the main axis after growing aerially for some time arc downwards, कि पहले ऊपर ऊपर चल रहे हैं फिर नीचे आ गए, हम स्टोलन की बात कर रहे हैं। बात समझ में आ गई क्या? क्या याद रखना है? स्टोलन। तो स्टोलन ऊपर ऊपर चले फिर नीचे चले गए, बिल्कुल। कहां देखने को मिलता है? जैस्मीन नीरियम में देखने को मिलता है। टू बी रट्टाफाइड, तो नीरियम जैस्मीन नाम याद रखना बिल्कुल से, ठीक है। टू बी रट्टाफाइड है, इसको जैस्मीन दिल चुरा ले गई यानी जैस्मीन स्टोलन ऐसे भी याद रखते हैं कुछ बच्चे, इसको रट्टाफाई तुम कर सकते हो, ठीक है। तो नीरियम और जैस्मीन की हम बात करी, मुझे किसी बच्चे ने कभी मेंशन किया था तो वही मैंने रिपीट किया। तो नीरियम जैस्मीन और स्टोलन की बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद सकर्स का एक नेमोनिक मैंने तुम्हारे क्लास में बढ़िया बना रखे हो तुम लोग, पीसीएमबी सक्स वाला नेमोनिक, ठीक है। यहां पर तुम देख सकते हो बनाना, पाइनएप्पल और क्रिजेंथियम, ठीक है। यहां पर हमें क्या देखने को मिलता है? सकर्स देखने को मिलते हैं। बात समझे क्या? अब डेफिनेशन का फर्क क्या है देखो, जब मैं बात करता हूं स्टोलन की तो growing aerially for some time then arcing downward है, लेकिन जब मैं बात करता हूं यहां पर सकर की तो बाय डेफिनेशन अगर तुम समझने की कोशिश करोगे तो grow horizontally beneath the soil.
जमीन के नीचे नीचे उग रहा है। Then coming out obliquely upward, तो नीचे नीचे उग रहा है, ऐसे खट से ऊपर आ गया, give rise to leafy shoot की हम लोग बात। ये कंडीशन हमारे पास क्या है, बिल्कुल से सकर्स की हम लोग बात कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं, दिमाग में रखना। सकर कहाँ दिखेगा, बनाना में दिखेगा, पाइनएप्पल में दिखेगा, क्रिजांथियम में दिखेगा, टू बी रट्टा फाइव। यहाँ तक सबको डन है। तो ये हमारे पास स्टेम के अलग-अलग मॉडिफिकेशंस हुए, तो हमने रूट देखा, हमने स्टेम देखा, काफी कुछ देख लिया। अब चलते हैं आगे, बात समझ में आ गई क्या? This is something that you have to रट्टाफाई, ठीक है। फिर सुनो बिल्कुल आगे, स्टेम हो गया, ये पार्ट हो गया। अब मैं तुम्हें लेकर के चलता हूं एक और सेगमेंट की तरफ, जहां पर तुम्हें बताया जाएगा लीफ के बारे में। अब हम अगला देखेंगे पत्ती, ठीक है। तो पत्ती के बारे में अब हम लोग बहुत, अ, ध्यान से समझेंगे, ठीक है। फोकस here. लीफ के बारे में अगर हम बात करेंगे, क्या कह रहे हो, नेमोनिक का? अरे नेमोनिक तुम ही लोग नहीं, एक बार क्लास में क्वेश्चन आया था कि सर इसमें सकर होता है, तुम ही लोग पीसीबी सॉक्स पीसीबी सॉक्स ऐसे चैट में भर देते हो, ठीक है। तो वही मैं तुमसे एक नेमोनिक एक सीखा था, वही मैंने बताया बिल्कुल से, ठीक है। तुम ही लोग तो इस चीज़ के पीछे। चलो अब लौट करके आएंगे यहाँ पर। पत्ती की जहाँ तक बात होगी, कुछ पोर्शंस को सबसे पहले याद रखना है। हमारे पास किसी भी पत्ती की अगर मैं एज सच इन जनरल बात करता हूँ तो क्या-क्या पोर्शंस हैं देखो। सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ यहाँ पर दिस इज द पेटियोल। उसके बाद ये जो हमारे पास स्ट्रक्चर है इसको हम लोग लैमिना के नाम से जानते हैं। तो हमारे पास ये क्या हुआ पेटियोल, और ये क्या हुआ हमारे पास लैमिना हो गया, बिल्कुल दिमाग में रखेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब इसमें पढ़ने वाली चीजें, ठीक है, क्रिटिकल पोर्शन है, ध्यान से सुनो। यहां पर पॉइंट आता है पत्ती नोड पे डेवलप होती है, सबसे पहला सवाल, ठीक है। पत्ती कहां पर डेवलप होती है, नोड पे। क्या कह रहे हो, ऑफसेट, ऑफसेट नहीं, ऑफसेट भी सुन लो। Offset is a water runner, offset miss हो गया पॉइंटर, ठीक है, रिपीट कर दे रहा हूं। स्टोलन बताया, सकर बताया तुमको, रनर बताया, ये सब जमीन की बात है। अगर यही रनर जैसा काम पानी में हो, जो हमें पिस्टिया में देखने को मिलता है बिल्कुल से, ठीक है। और मैं तुम्हें फोटो दिखाता हूँ, यू विल फील बेटर, ठीक है, after looking at the photo. ये देखो ध्यान से, ये तुमने कभी अगर पौधा देखा हो तालाब में आसपास, तो इसमें हमें देखने को मिलता है वाटर रनर। इकॉर्निया क्रासिपस पिस्टिया एग्जाम्पल्स हैं जहां हम ऑफसेट की बात करते हैं। बस दो एग्जाम्पल सुन के रखो। Now get back to the point that I was discussing, ठीक है। तो पत्ती की मैं बात कर रहा था, पत्ती हमें कहां पर देखने को मिल रही है, ध्यान से समझो, ठीक है। और हम यहां पर कहेंगे नोड की बात करेंगे, ठीक है, ध्यान से समझना। नोड के साथ यहां मेंशन आता है there is axillary bud in its axil. जब भविष्य में लीफलेट पढ़ोगे तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन होगा कि it bears a bud that is called as axillary bud at its axil point की हम बात कर रहे हैं। याद रखेंगे क्रिटिकल पॉइंट है, लीफ और लीफलेट का डिफरेंस आएगा, ठीक है। यहां पर पॉइंट क्या है, एक्सिलरी बड जो है उससे ब्रांच बनता है।
ये जो पॉइंट है सीधा क्वेश्चन है इसके ऊपर, axillary bud later develops into dash branch flower की क्या तो यहाँ लाइन आती है, याद रखेंगे इस चीज को, ठीक है। अब यहाँ पर पॉइंट क्या है और एक कि they are originating from shoot apical meristem. Anatomy में एक लाइन आती है ना, the cells left behind form this axillary, ऐसा कुछ कुछ लाइन आती है जो बाकी के पार्ट्स डेवलप करती है, उसी को यहाँ पर लिंक किया गया है, ठीक है। पत्ती का अरेंजमेंट भी एक्रोपीटल ऑर्डर है स्टेम एंड ब्रांचेस के ऊपर, youngest at top, that is the order that we talk about, ठीक है। एक पत्ती की बात करोगे, this is the petiole, this is the lamina. Lamina के अंदर यहाँ पर वेन्स और वेनलेट्स का अरेंजमेंट है और इस वेन्स और वेनलेट्स के अरेंजमेंट को हम लोग वेनेशन के नाम से जानते हैं। ये भी तुम्हें इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली चीज़ है, ठीक है, दिमाग में रखना। अब मैं यहाँ पर लीफ बेस के ऊपर आने वाले क्वेश्चंस को बता रहा हूँ, ठीक है। लीफ बेस पर कुछ स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हो सकते हैं जिनको हम स्टिप्यूल्स के नाम से, देखो बहुत खूबसूरत डायग्राम है ये, मेरे पास एक लीफ बेस है, you can see here these kind of structures, इनको हम क्या कहते हैं, स्टिप्यूल्स के नाम से जानते हैं, दैट यू नीड टू, तुमने देखा होगा कभी पौधों में लेकिन नोटिस नहीं किया होगा जैसे तुम्हें करना चाहिए। तो स्टिप्यूल पॉइंट नंबर वन। काफी बार हमें यहां पर मोनोकॉट प्लांट्स में क्या देखने को मिलता है, एक शीथिंग लीफ बेस देखने को मिलता है, ये भी याद रखना, जो कि स्टेम को पार्शियली या कंप्लीटली कवर कर रहा हो। This is again one critical point with regard to monocots, ठीक है। पुल्विनस को वाया क्वेश्चन याद रखो, स्वोलन लीफ बेस जैसा कि तुम्हें याद दिख रहा है फूला हुआ सा segment, this is pulvinus that we mention, ठीक है। उसके बाद पेटियोल पर आओगे तो ये पेटियोल फ्लेक्सिबिलिटी है, हवा में फ्लटर करने में मददगार साबित होता है, ठीक है। फ्रेश हवा आती है बिल्कुल से, कूलिंग ऑफ लीफ सरफेस होता है, याद रखना इस चीज को, ठीक है। तो पेटियोल पे इतना याद रखो। लीफ लैमिना हमने देख लिया, इस बीच वाले को हम लोग मिड्रिब कहते हैं, बाकी साइड के फर्दर हमारे पास वेन्स वेनलेट्स की हम लोग बात कर रहे होते हैं, ठीक है। इसके बाद सुनो फिर आगे, now we talk about venation. When we are talking about venation, हम दो प्रकार के वेनेशन की बात करते हैं, रेटिकुलेट और पैरेलल वेनेशन, ठीक है। अरेंजमेंट बहुत सिंपल सा है कि अगर अरेंजमेंट पत्ती के अंदर कुछ यूँ है, इस इस प्रकार का है, ऐसे ऐसे साइडवेज अरेंजमेंट है, तो कैसा अरेंजमेंट, रेटिकुलेट। अगर मेरे पास पत्ती है और पत्ती के ऊपर कुछ ऐसा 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 सारे के सारे वेन्स अपने आप को ऐसे कोऑर्डिनेट करके अलाइन करके रखे हों, तो हम क्या कहते हैं, पैरेलल वेनेशन की बात यहाँ पर करते हैं, ठीक है। जो रेटिकुलेट वेनेशन है ये मुझे डाइकॉट में देखने को मिलता है, जो पैरेलल वेनेशन है ये मुझे कहां पर देखने को मिलता है, मोनोकॉट में देखने को मिलता है, याद रखना, ठीक है। तो reticulate characteristic dicot, parallel characteristic monocot, दिमाग में रखने वाली जरूरी चीज। ये पत्ती तुम देख रहे हो, ये मिडरिब रह गया, इसका ये साइड वाले चले गए सारे के सारे, तुम्हें दिखाई दे रहा है बिल्कुल। ये मेरे पास रेटिकुलेट वेनेशन का एग्जाम्पल है, ठीक है, दिमाग में रखने वाली जरूरी चीज।
पैरेलल वेनेशन का एग्जांपल ये देख लो कि ये सेंट्रल एक्सिस हो गया, सेंट्रल मिडरिब हो गया और बाकी सारे इसके काइंड ऑफ पैरेलल निकल करके चले जा रहे हैं। ये मेरे पास कैसा हो गया, पैरेलल वेनेशन का एग्जाम्पल निकल करके चला गया। हम लोग यहाँ मोनोकॉट प्लांट्स की बात कर रहे हैं, जरूरी बात, ठीक है। तो रेटिकुलेट वेनेशन रहा, पैरेलल वेनेशन रहा, दिमाग में रखना, ठीक है। इसके बाद डिस्कशन आता है टाइप्स ऑफ लीफ के ऊपर। लीफ मेरे पास दो प्रकार की, simple leaf and compound leaf. Simple leaf का मतलब क्या, देखो अगर मेरे पास एक पत्ती है जो इस प्रकार की है, इस पत्ती के इन साइड के डिजाइन्स को हम लोग इंसिजन्स कहते हैं। अगर ये इंसिजन्स मिडरिब को टच नहीं किए तो सिंपल लीफ। ये डेफिनेशन है, एग्जाम में क्वेश्चन निकल के आता है बिल्कुल से कि द, द लीव्स जिनमें incisions are not touching the midrib वो सिंपल लीफ है, और जब मिडरिब को टच कर जा रहे हो तो वो कंपाउंड लीफ बन जाती है। दोनों डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सिंपल लीफ में क्या कि यहाँ पर incisions do not touch the midrib, you can see this पत्ती साइड में इंसिजन्स हैं लेकिन ये मिडरिब को टच नहीं कर रहे। इसमें भी इंसिजन्स हैं, देखो यहाँ तक आ रहे हैं बिल्कुल से, तुम अगर ये देखो इंसिजन्स को, लेकिन ये क्या है बीच में आकर के बिल्कुल से टच नहीं कर रहे हैं। This is important. So incisions do not touch the midrib in a simple leaf. When I'm talking about a compound leaf, incisions do touch the midrib. Now incisions can touch the midrib in different ways. I'll show you one. Check this out. हमारे पास यहाँ पर ये पत्ती है, सपोज कर लो इस प्रकार से मैंने बनाई है यहाँ पर। अब मान लो इसमें एक ऐसी छोटी पत्ती निकल आई, इसमें भी एक ऐसी छोटी पत्ती निकल आई, इसमें भी छोटी पत्ती, छोटी पत्ती, यानी कि ये एक पत्ती अपने आप से रीडिस्ट्रीब्यूट होकर के ऐसे मिनी पत्तियां बन गई। तुमने नीम की स्पेसिफिकली पेड़ को अगर देखा है तो उसमें पत्तियां ऐसे ही लगी होती हैं, ठीक है। ये एक्चुअली एक बड़ी पत्ती रही होगी, लेकिन अब इसके फर्दर बाइफर्केशंस हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे डिवीजन्स हैं, तो हम ऐसी पत्ती को क्या कहते हैं, कंपाउंड लीफ। अब दो पैटर्न इसमें बन सकता है, उन पैटर्न्स के बेसिस पर हमने कहा पिन्नेटली और पाल्मेटली कंपाउंड। अगर पत्ती का डिजाइन ऐसा कि मेरे पास ये सेंट्रल एक्सिस है, इसमें छोटे-छोटे इन पत्तियों को मैंने कहा क्या, लीफलेट के नाम से जाना। तो अगर मैं यहाँ पर लीफलेट की बात करता हूं इस प्रकार से, तो ये पिन्नेटली कंपाउंड लीफ है, नीम में देखने को मिलता है। इसके सेंट्रल एक्सिस को हम लोग राचिस के नाम से जानते हैं, दिमाग में रखने वाली चीज। दूसरा एग्जाम्पल यहां देखो, ये एक पॉइंट है, इस पे ये एक लीफलेट आ गया, ये सारे के सारे लीफलेट इसी पॉइंट के ऊपर निकल करके आ गए, यानी कि in case of palmately compound leaf the leaflets are attached at a common point, that is at the tip of the petiole. तो मेरे पास क्या एग्जांपल है, ये सिल्क कॉटन दिमाग में रखोगे, ये पाल्मेटली कंपाउंड लीफ हुआ और पिन्नेटली कंपाउंड लीफ हुआ। चीजें क्लियर है यहां तक कि पिन्नेटली कंपाउंड क्या होता है और पाल्मेटली कंपाउंड क्या होता है। This is ultra critical again, ठीक है। वॉल्ड इज डिफरेंट दिव्यांश, ठीक है।
काफी लोगों का मिसकंसेप्शन होता है वॉल्ड और इसको लेकर के। पाल्मेटली कंपाउंड इज डिफरेंट। इसमें क्या रहा होगा ना, एक बड़ी पत्ती रही होगी ऐसे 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 ऐसे, लेकिन अब इसने क्या हो गया कि एक पॉइंट से पत्ती अपने आप को री इवॉल्व करके यहाँ पर एक ऐसे पत्ती आ गई, ऐसे पत्ती आ गई, ऐसे पत्तियों का अरेंजमेंट ऐसा हो गया। That is a palmately compound leaf, याद रह सकता है। तो हमारे पास क्या हुआ अभी तक अरेंजमेंट, लीफ के टाइप सिंपल और कंपाउंड। सिंपल हमने देखा, कंपाउंड मैंने तुम्हें बताया। अगला जो हेडिंग आता है फाइलोटैक्सी। फाइलोटैक्सी का मतलब होता है अरेंजमेंट ऑफ पत्ती ऑन द स्टेम। कि अगर मेरे पास ये स्टेम है, यहाँ पर एक पत्ती है, बाजू में एक और पत्ती है, यहाँ पर एक पत्ती है, इसके बाजू में एक और पत्ती, यहाँ पर एक पत्ती, इसके बाजू में एक और पत्ती, यहाँ पत्ती, इसके बाजू में एक और पत्ती। अगर इस प्रकार की पत्तियों का अरेंजमेंट है तो हम इस अरेंजमेंट को क्या कहते हैं, ऑपोजिट अरेंजमेंट कहते हैं। बात समझ में आ गई क्या बिल्कुल से? अगर अरेंजमेंट ऐसा हुआ तो, अगर अरेंजमेंट एक नोड पे यहाँ एक पत्ती, अगले नोड पे यहाँ एक पत्ती, अगले नोड पे यहाँ एक पत्ती, अगले नोड पे यहाँ एक पत्ती, अगर पत्तियों का ऐसा अरेंजमेंट है तो हम क्या कहते हैं, अल्टरनेट अरेंजमेंट कहते हैं। और अगर यही पत्तियाँ एक पॉइंट पे ऐसे एक पत्ती आ गई, यहाँ एक पत्ती, यहाँ एक पत्ती ऐसे, तो हम वॉल्ड अरेंजमेंट कहते हैं। याद रखना वॉल्ड अरेंजमेंट और पाल्मेटली कंपाउंड में डिफरेंस क्या है। पाल्मेटली कंपाउंड में लीफलेट्स आर बीइंग अरेंज्ड और वोल्ड में लीव्स आर बीइंग अरेंज्ड की हम लोग बात कर रहे हैं। लैंग्वेज शुड बी क्लियर। अब ध्यान से सुनो, अल्टरनेट फाइलोटैक्सी की बात अगर हम लोग करते हैं तो अल्टरनेट फाइलोटैक्सी का जो कंडीशन निकल करके आता है यहाँ पर क्या है, ध्यान से सुनो। द पॉइंट इज कि there is a single leaf at each node in alternate manner. You can see here this पत्ती, यहाँ पर इस नोड पर एक पत्ती आ गई, इस नोड पे अगली, इस नोड पे अगली, इस नोड पे अगली, इस नोड पे अगली। तो ये पत्तियों का अरेंजमेंट तुमने देखा। ये मेरे पास क्या आता है, अल्टरनेट फाइलोटैक्सी की हम लोग बात करते हैं, इसको दिमाग में रखेंगे। एग्जाम्पल्स क्या है, चाइना रोज, मस्टर्ड और सनफ्लावर। इन सबके नेमोनिक्स अवेलेबल हैं, लोकल ट्रिक्स में जाके चेक करोगे। यहाँ बस रिकैप कर लो, मेमोरी रिफ्रेश कर लो, लोकल ट्रिक्स से शॉर्टकट्स मिल जाएँगे याद रखने के तुमको सारे के सारे, ठीक है। ऑपोजिट तुम्हें अमरूद में देखने को मिलेगा, you can see here, right, है ना, ये तुम्हें दिखाई दे रहा है, ये एक पॉइंट पे ये पत्ती, ये पत्ती, इसी पॉइंट पे ये पत्ती, ये पत्ती। तो ये अरेंजमेंट कैसा हुआ, जब एक ही नोड पर दो पत्ती आ गई तो हम उसे क्या कह रहे हैं, बिल्कुल से ऑपोजिट फाइलोटैक्सी कह रहे हैं। फिर हमारे पास वॉल्ड आता है, इस अरेंजमेंट को देखो, तुमने नोटिस किया हो कभी तो, इसी पॉइंट पे पत्ती वन, पत्ती टू, पत्ती थ्री, पत्ती फोर, पत्ती फाइव, पत्ती सिक्स एंड पत्ती सेवन, सात पत्तियाँ एक पॉइंट पे तुम्हें दिख रही हैं कि when more than two leaves arise at a node from a whorl, हम इसे क्या कहते हैं, वॉल्ड फाइलोटैक्सी। यहां पर आता है नीरियम और अल्स्टोनिया, याद रखने वाली चीज है, जरूरी चीज, ठीक है। पहले जो कंडीशन थी मेरे पास पाल्मेटली कंपाउंड में डिफरेंट है, do not get this confused with this portion, वहां लीफलेट था, यहां पर लीफ की बात हो रही है, यहां तक डन है सबको। सो ये मेरे पास फाइलोटैक्सी के तीन अलग-अलग प्रकार आए। इसके बाद हम बात करते हैं मॉडिफिकेशंस ऑफ लीव्स की। तो पत्तियों के बहुत सारे मॉडिफिकेशन है, जैसे कि टेंड्रिल है, स्टोरेज है, ट्रैप है, स्पाइन है, फाइलोड है, रिप्रोडक्टिव है। ब्रीफिंग कर दूं सबके बारे में। टेंड्रिल्स की जहां तक बात करेंगे, जैसे स्टेम टेंड्रिल पढ़ते हो, this is examiner's favourite question, ठीक है।
कि टेंड्रिल्स में हमारे पास दो प्रकार है, स्टेम टेंड्रिल और लीफ टेंड्रिल। जो स्टेम टेंड्रिल होता है वो तुम्हें गॉड्स में, तुम्हें ग्रेप वाइन में देखने को मिला। यहाँ पर हम लीफ टेंड्रिल की बात करें या तुम्हें मटर में देखने को मिलेगा। स्पाइन्स, स्पाइन बनाना एक एडाप्टेशन है पानी को प्रिजर्व करना, है ना, पत्ती being converted into a spine to preserve the ना water that is being lost, ये एक फैक्टर तुम दिमाग में रखेंगे, ठीक है। स्टोरेज अभी देखते हैं। फाइलोड, देखो फाइलोक्लैड तुमने देखा था स्टेम मॉडिफिकेशन में, that was stem getting modified into the photosynthetic structure, phyllode will be the petiole getting modified into the photosynthetic structure. Trap leaves की बात करेंगे तो वीनस फ्लाई ट्रैप का एग्जांपल ले लो, वो एक एग्जांपल निकल करके आता है। रिप्रोडक्टिव लीव्स की बात करेंगे, ब्रायोफिलम का एग्जांपल ले लो, वो निकल के आता है। एक एक करके दिखाता हूं, ध्यान से देखना। ये मेरे पास क्या है, मटर। मटर में तुम्हें ये दिखाई दे रहा है, ये सेगमेंट, मैं इसकी बात कर रहा था, these are leaf tendrils that help it climb, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो लीफ टेंड्रिल का एग्जाम्पल याद रखोगे। स्पाइंस यानी कि कांटे, ये तुम्हें दिखे ही होंगे सबको ना। ये वाटर लॉस जो है पर्टिकुलरली, अ, ट्रांसपिरेशन घटाने का जो है एडाप्टेशन है, डिफेंस में भी काम आता है, लेकिन प्राइमरी रोल इसका यही है कि ट्रांसपिरेशन घटाने की बात करेंगे। स्टोरेज लीव्स, जब मैं अनियन बता रहा था, बल्ब ऑफ अनियन बता रहा था, तो मैंने वहां पर फ्लेशी लीव्स भी मार्क किए थे। तो अनियन के ही अंदर यहां पर हम बात करते हैं storage leaves store food and become fleshy. कहां तक देखने को मिल रहा है? अनियन और गार्लिक में देखने को मिल रहा है, याद रखना। फिर मेरे पास आता है फाइलोड। फाइलोड क्या है? यहां पर एग्जाम्पल आता है the petiole expands becomes green, और अब हम इसे क्या कहते हैं, फाइलोड मेंशन करते हैं, ठीक है। वहां पर ओपुंशिया दिलेनी था, कैसुआरिना था, एग्जाम्पल्स याद है। यहां पर तुम्हारे पास एकाशिया है, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है, तुमने मॉक्स में भी इसको काफी बार देखा होगा। हम यहाँ फाइलोड की बात कर रहे हैं। ट्रैप लीव्स में तो तुम्हें पता ही है यार, ये एग्जाम्पल्स है हमारे पास वीनस फ्लाई ट्रैप और pitcher plant, these are all examples of क्या, कैप लीव्स की हम लोग बात कर रहे हैं बिल्कुल से। ट्रैप लीव्स जो इंसेक्टिवोर्स हैं। अच्छा, यहां अगर कभी कोई तुमसे पूछे कि ये बेचारे कीड़े क्यों खाते हैं, इनके कीड़े खाने के पीछे की कोर वजह क्या है, मुख्य वजह क्या है, तो कीड़े खाने की इनके बेचारों की मुख्य वजह रिक्वायरमेंट है कि इनको खाने को नाइट्रोजन चाहिए था सर, उसमें थोड़ा इश्यूज आ गए हैं बिल्कुल से। That is the particular point you need to remember. फिर हमारे पास निकल करके आता है रिप्रोडक्टिव लीव्स। ये ब्रायोफिलम तुमने सबने देखा होगा बिल्कुल से, तो ये ब्रायोफिलम की पत्ती से ही नया पौधा जर्मिनेट होता हुआ तुम्हें यहां पर बिल्कुल से दिखाई दे रहा है। That is a condition that you must remember reproductive leaves. यहाँ एक टर्म यूज करती हैं यहाँ पर एपीफाइलस बड। एपी मतलब ऊपर, फाइलो मतलब पत्ती, तो पत्ती के ऊपर बड आया, उस प-, बड से पूरा पौधा बना और इंडिविजुअल पौधे बनते चले गए उन, उस स्ट्रक्चर से, तो हम वही मेंशन कर रहे हैं, रिप्रोडक्टिव लीव्स की बात कर रहे हैं। I hope यहाँ तक क्लियर है सबको।
तो हमने अभी तक पत्ती देखी और पत्ती के मॉडिफिकेशन देखे, तो स्टेम हुआ, रूट हुआ और लीफ हुआ, काफ़ी गहन चर्चा हो गई और जितना देखे रहोगे ना उतना याद भी हुआ रहेगा। इसके बाद अब हम लोग थोड़ा आगे चलते हैं और एक और चीज़ रिकॉल करते हैं। फ्लावर का एक मॉडिफिकेशन भी तुम्हें लेके चलना था, स्लाइड नहीं लाया क्या मैं वो वाली? चलो यहाँ पर आ जाओ, देखते हैं ज़रा सा, हो सकता है स्लाइड प्रेजेंट नहीं है बट चलो ठीक है, विल मैनेज। ठीक है, यहाँ पर आओ। अब इसके बाद हम लोग फ्लोरल वॉल्स की बात करेंगे, ध्यान से सुनना। फ्लोरल वॉल्स की जब बात आएगी तो मेरे पास चार वॉल्स हैं, calyx, corolla, androecium, gynoecium. Calyx, sepal, corolla, petal, androecium, male part, gynoecium, female part. ठीक है, अब ध्यान से समझना इस चीज़ को, फोकस हियर यहाँ पर, ठीक है, ध्यान से ऑब्जर्व करें। सबसे पहला पॉइंट आता है कैलिक्स को लेकर के। तो कैलिक्स क्या है, मेरे पास सेपल है, सबसे बाहर वाला जो वॉल है उसको हम क्या मेंशन करते हैं, सेपल। सेपल बाय डेफिनेशन अगर मैं तुमसे बोलूं तो these are green leaf like structures that are the outermost whorl of a particular flower, that is your calyx, please remember. ठीक है, अब जो भी कैलिक्स होगा, कोरोला होगा, सब में एक कॉमन सी टर्म आएगी, गेमो और पोली। आज सुबह हमने इस पे मैच द फॉलोइंग भी किया था, काफी बार क्वेश्चन आते हैं। गैमो गैमी मतलब फ्यूजन, पोली मतलब अलग अलग। तो अगर मैं कहूं गैमोसेपालस कंडीशन, इसका मतलब क्या है, इसमें सेपल्स कैसे होते हैं, यूनाइटेड कंडीशन की बात करते हैं। तो गैमोसेपालस मतलब क्या हुआ, sepals are united in this particular condition. Polysepalous में तुम देखो ये सेपल अलग, ये सेपल अलग, ये सेपल अलग, ये अलग, ये अलग, तो सारे सेपल्स अलग अलग, तो पोलीसेपालस कंडीशन की हम लोग बात करते हैं। क्लियर है क्या? तो गेमोसेपालस का मतलब क्या हुआ, सेपल्स आर यूनाइटेड। पोलीसेपालस का मतलब क्या हुआ, sepals are free from one another. ठीक है, सिमिलर ट्रेंड में हम जब कोरोला पढ़ेंगे, यानी हम लोग बात करेंगे अब पेटल्स की, तो the petals can be gamopetalous. Gamy मतलब फ्यूजन, शादी, तो गैमोपेटालस मतलब फ्यूज्ड पेटल्स और पोलीपेटालस मतलब बहुत सारे अलग अलग पेटल्स के। तुम इनको देखो, इन फ्लावर्स को देखो, कितने खूबसूरत फूल हैं, इनके पेटल्स एक साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो कंडीशन को मैंने क्या कहा, गैमोपेटालस कंडीशन की मैंने बिल्कुल से बात करी। ठीक है, यहां पर भी तुम देख लो, ये तो सबने देखा होगा फूल मेरे हिसाब से। ठीक है, तो this condition is what you call as gamopetalous condition. इसके बाद अगर तुम नोटिस करोगे तो ये मेरे पास क्या पोलीपेटालस कंडीशन है, इसमें देखो एक एक पेटल अलग अलग यहां पर प्रेजेंट है। वो करते हैं ना लोग गुलाब का फूल लेके कि दिस दिस और this not this, this this और दिस नॉट दिस, है ना। क्या करते हैं वो कि वो क्या आता था, मैं भूल गया, मैं कभी किया नहीं ना, तुम लोग बताओगे चैट में। चलो आगे बढ़ेंगे क्या। तो ये कंडीशन क्या है, पोलीपेटालस। तो पोलीपेटालस क्या, अलग अलग पेटल, गेमो मतलब क्या, सात सात पेटल, तो गेमोपेटालस रह गया और पोलीपेटालस रह गया। इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टू बी रट्टाफाइड। फिर आगे सुनो बिल्कुल से, इसको स्किप मारो, इसको स्किप मारो, यहाँ पर आओ। अब हम बात करते हैं एस्टिवेशन की, ठीक है, हैं यस और नो जोड़ते हैं। अच्छा मुझे नहीं पता यार, तुम ही लोग मुझे बताओगे, ठीक है। नाउ गेटिंग बैक हियर, ठीक है, हाँ देखो कुछ लोगों ने बता दिया है, ठीक है। नाउ गेट बैक हियर, चलो now we talk about aestivation. Aestivation का मतलब होता है अरेंजमेंट ऑफ सेपल्स और पेटल्स इन फ्लोरल बड। इसे हम क्या कहते हैं, एस्टिवेशन के नाम से जानते हैं। एस्टिवेशन हमारे पास चार प्रकार का है, वाल्वेट है, ट्विस्टेड है, इम्ब्रिकेट है, वेक्सिलरी है। वाल्वेट का मतलब ऐसा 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 हुआ, ये क्या है, वाल्वेट। ट्विस्टेड मतलब एक दूसरे को किस फैशन में कवर अप किया। I will show you, this is the valvate arrangement, these are not touching each, मतलब एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, they just touch one another at the margin and they do not overlap. दिमाग में रखना इस चीज को, वाल्वेट। एग्जाम्पल आता है Calotropis, you can see this flower कि यहाँ पर अलग, यहाँ पर अलग, ये अलग, ये अलग, ये अलग, ये क्या आ गया मेरे पास, कैलोट्रोपिस का एग्जाम्पल, वाल्वेट का एग्जाम्पल। ट्विस्टेड में क्या होता है कि one margin overlaps that of next one, see this flower, कि इसका ये पेटल तुम देखो, ये अगले का देखो, अगला पेटल्स का जरा ओवरलैपिंग ट्रेंड को देखो, इसको देखो, पूरा ही ट्विस्ट हो गया है बिल्कुल से, जो तुम्हें दिमाग में रखना है बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, China rose, ladies finger, cotton, ठीक है। तो ट्विस्टेड कॉटन की साड़ी पहन के, ठीक है, तो है ना, क्वेश्चन कॉटन की साड़ी पहन के, याद है ना मोनिका, एक लेडी चाइना, याद रखना इस चीज़ को। Go and check again, you can, it will be automatically done, ठीक है। अब उसके बाद हम आगे देखते हैं, तो China rose, cotton, ladies finger to be रट्टाफाइड for twisted. फिर हम बात करते हैं इम्ब्रिकेट की। इम्ब्रिकेट में क्या होता है, एग्जाम्पल समझना, they overlap but not in a direction. See valvate में कोई ओवरलैप नहीं किया, ट्विस्टेड में ओवरलैप हुआ एक ऑर्डर में, ऑर्डरली ओवरलैप क्या है, ट्विस्टेड। लेकिन अगर ऑर्डर खराब हुआ और डिसऑर्डरली ओवरलैप की बात करते हो तो हम बात यहां पर क्या करते हैं, इम्ब्रिकेट की हम लोग यहां पर बात करते हैं, दिमाग में रखें इस चीज को, ठीक है। इसके बाद सुनो, फिर हम इसमें एग्जाम्पल्स की बात करेंगे तो हम कैशिया और गुलमोहर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, कैशिया और गुलमोहर की यहां पर बिल्कुल से बात करेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। फिर हमारे पास निकल के आता है वेक्सिलरी। वेक्सिलरी तो खास प्रकार का अरेंजमेंट है, सबने मटर में देखा ही होगा कि दो ऐसे नीचे पड़े होते हैं यहाँ पर, अगर तुम देखो तो, फिर एक ऐसा और एक ऐसे की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। हमारे पास सबसे बड़े वाले को हम लोग स्टैंडर्ड कहते हैं, दो लैटरल हमारे पास विंग्स होते हैं, हमारे पास मतलब इस फूल की मैं बात करूंगा तो, और फिर हमारे पास एक टू स्मॉलेस्ट एंटीरियर जिसको हम लोग कील कहते हैं। That is the arrangement we talk about vexillary arrangement. एक पूरी फैमिली इसके ऊपर दिखेगी जिसकी हम बात करेंगे। क्लियर यहाँ तक? तो ये मेरे पास क्या एस्टिवेशन के प्रकार निकल करके चले आए जो कि तुम्हें दिमाग में रखने हैं।
इसके बाद डिस्कशन आता है फ्लावर की सिमेट्री के ऊपर कि तुम फ्लावर को कितने एक्सिस पे कट कर सकते हो। यहाँ पर जो मेरे पास फ्लावर है, मैं इसको देखो एक ऐसे भी कट कर सकता हूँ, ऐसे भी कट कर सकता हूँ। बात समझ में आ रही है क्या? यहाँ पर फ्लावर है, मैं ऐसे भी कट कर सकता हूँ, ऐसे भी और ऐसे भी कट कर सकता हूँ। तो ऐसा जो पर्टिकुलर फ्लावर की मैं बात यहाँ पर करूंगा, ध्यान से समझें, हम मेंशन कर रहे हैं इसमें एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर। इसमें एनी रेडियल प्लेन पे ध्यान दो कि it can be divided into two equal radial halves in any radial plane passing through the centre. हम यहाँ एक्टिनोमॉर्फी की बात करते हैं, यानी रेडियल सिमेट्री की बात करते हैं। फ्लावर बायलैटरल सिमेट्री, अब जैसे इस फूल को देखो, तुम इसको सिंगल एक्सिस पे ही कट कर सकते हो ना, ऐसे छोड़ के तुम अगर ऐसे कट करने आओगे तो ये और ये में कोई सिमिलैरिटी तो देखने को मिलेगी नहीं बिल्कुल से। बात समझ में आ रही है क्या? तो ये कंडीशन को समझना, ये वाली सिमेट्री कैसी सिमेट्री, बायलैटरल सिमेट्री की हम लोग बात यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्टिनोमॉर्फी में क्या हुआ, बिल्कुल से रेडियल सिमेट्री। जाइगोमॉर्फी में क्या हुआ, लैंग्वेज को पकड़ने की कोशिश करें, into two similar halves only in one particular vertical plane. यहां था any radial plane passing through the centre. ये फंडामेंटल डिफरेंस है जो तुम्हें याद रखना है एक्टिनोमॉर्फिक और जाइगोमॉर्फिक का, ठीक है। टू बी रट्टाफाइड है, इंपॉर्टेंट है। बीन और कैशिया ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। फ्लावर ऐसा भी हो सकता है कि फ्लावर एसिमेट्रिक हो, कि तुम इसको दो हाफ्स में किसी भी एक्सिस पे ना तोड़ पाओ। इसके बारे में हम बात करेंगे तो हम लोग इरेगुलर या एसिमेट्रिक फूल की बात करेंगे। जैसे ये फूल देखो, इसका तुम सिमेट्री कैसे ही बनाओगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल निकल करके आता है एसिमेट्री का, that you again need to remember, important part, ठीक है। इसके बाद चर्चा आती है मेरोसिटी की। ये एनसीईआरटी मॉर्फो में नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी प्लांट किंगडम में इसका डिस्कशन है कि एक फ्लावर ट्राइमेरस, टेट्रामेरस, पेंटामेरस कुछ भी हो सकता है। बात समझे? ट्राइमेरस मतलब तीन तीन के मल्टीपल है कि यार भाई तीन है, छः, नौ इस रिगार्ड में। पेंटामेरस की बात करूंगा तो पांच पांच का मल्टीपल है। टेट्रामेरस की बात करूंगा तो चार चार, उस रिगार्ड में हम लोग बात करते हैं कितने फ्लोरल अपेंडेजेस है। मल्टीपल क्या, तुम अभी बेसिक समझो कि अगर तीन है तो ट्राइमेरस, चार तो टेट्रामेरस, पांच तो पेंटा। अब इसको देखो, ये फूल है तुम्हारे सामने, ये अरेंजमेंट देखा तुमने, मल्टीपल्स नहीं, तुम नंबर्स याद रखना, मल्टीपल आई मिस प्रोनाउंस, नंबर्स याद रखना। ट्राइमेरस में ये एक दो तीन, ये तीन अरेंजमेंट देखा। टेट्रा में देखो एक दिख ही रहा होगा, एक दो तीन चार तो टेट्रा हो गया, एक दो तीन चार पांच तो पेंटामेरस की हम लोग बात यहां पर कर रहे हैं। क्लियर सबको? So this is about your merosity that again you need to remember critical aspects, ठीक है। इसके बाद हम लोग थोड़ा आगे चलेंगे और एक दो और चर्चा करते हैं ज़रूरी, ठीक है। इसके बाद हम लोग एंड्रोसियम गाइनोसियम के ऊपर आते हैं और यहाँ पर हम लोग और फर्दर डिस्कशन को लेकर के चलते हैं। बट उसके पहले हम लोग, अभी तक हमने कैलिक्स देखा, अभी तक हमने कोरोला देखा, अब एक बार हम पोजीशन को समझने की कोशिश करते हैं। तीन प्रकार से पोजीशंस आएंगे, ध्यान से समझो।
हम हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपीगाइनस तीन कंडीशन की बात कर रहे हैं। गाइने शब्द का मतलब होता है फीमेल। अगर मैं कहता हूँ हाइपोगाइने मतलब below the females level, perigyny मतलब सेमी कंडीशन आ गई, एपीगाइने मतलब above the level of female. Language clear? So when all other structures lie below the level of female, क्या हो गया? हाइपोगाइनस कंडीशन हो गई। When all other structures lie above the level of female, हमने क्या मेंशन कर दिया? एपीगाइनस कंडीशन कर दिया। अब लैंग्वेज को समझना और पकड़ना, hypogynous condition, gynoecium occupies the highest position. तो हाइपोगाइने मतलब क्या? सुपीरियर ओवरी की हम बात करें। काफी बार कंफ्यूजन होता है, हाइपो मतलब नीचे तो इंफीरियर ना, हाइपोगाइने मतलब क्या? बिलो द फीमेल्स लेवल। तो फीमेल की पोजीशन सबसे सुपीरियर पोजीशन हो गई है, ऐसे याद रखें। तो हम हाइपोगाइनस कंडीशन की बात करते हैं, ठीक है। सुपीरियर ओवरी की बात करते हैं, मस्टर्ड, चाइना रोज, ब्रिंजल, तीन क्रिटिकल एग्जाम्पल। पेरीगाइनस को हम सेमी सुपीरियर, सेमी इंफीरियर कह सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं P R P, rose plum और पीच की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, क्रिटिकल एग्जांपल्स। फिर हम बात करते हैं एपीगाइनस कंडीशन की। एपीगाइनस कंडीशन में क्या निकल करके आता है? बिल्कुल से यहाँ पर the see epigyny, every other structure lies above the structure of female, यानी एपीगाइनस कंडीशन। तो फीमेल का पोजीशन क्या हुआ? सबसे निचला पोजीशन हुआ। तो यहां पर हम इंफीरियर ओवरी की बात करते हैं। गुआवा, कुकुम्बर और रे फ्लोरेट्स, ये तो रिसेंट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Ray florets of sunflower, guava and cucumber की हमने बात करी, ठीक है। बाकी मेरोसिटी मैंने तुम्हें बता दी, बेसिक अरेंजमेंट मैंने तुम्हें बता दी है। अब हम यहाँ पर आते हैं थोड़ा एंड्रोसियम के ऊपर और एंड्रोसियम के स्ट्रक्चर को भी रिकैप करते हैं, ठीक है। एंड्रोसियम में मेरे पास मेल स्ट्रक्चर है, हम स्टेमेन की बात करते हैं। Stamen is the male reproductive organ. हमने स्पोरेंजियम, स्पोरोफिल लैंग्वेज ऑलरेडी सीखी है। ये एंथर है, ये फिलामेंट अपने को दिखाई दे रहा है, साफ साफ दिखाई दे रहा है। पढ़ने लायक चीजें क्या हैं कि there are certain stamens which are sterile, और स्टेराइल स्टेमेन को स्टेमिनोड कहा जाता है। ये अभी हमारे पास रीसेंट का मॉक का भी सवाल था, अगर तुम्हें याद हो तो, कि स्टेमिनोड पे अगर सवाल पूछेगा तो क्या पूछेगा। फिर हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो मेल पार्ट है ये किससे अटैच्ड है। अगर ये पेटल से सीधा अटैच्ड है तो हमने एपीपेटालस कंडीशन कहा। क्या कहा हमने? एपीपेटालस कंडीशन। अगर ये पर्टिकुलरली मान लेते हैं attach, see there are structures, I will just mention it for you. एक स्ट्रक्चर होता है पेटल, एक स्ट्रक्चर होता है सेपल, एक स्ट्रक्चर होता है टेपल। तो कुछ ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जिनमें पेटल सेपल अलग-अलग होता है, कुछ ऐसे होते हैं जिनमें पेटल सेपल अलग-अलग नहीं होते, एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है जिसको हम टेपल कहते हैं। अब पेटल सेपल तुमने देखा, कैलिक्स और कोरोला के तुमने ऑब्वियसली नामकरण देख लिए। टेपल अगर प्रेजेंट हो तो हम मेंशन करते हैं क्या? एपीफाइलस कंडीशन। तो now see, Here you can see the stamens are attached with this particular petal. तो इस कंडीशन को मैं एपीपेटालस कंडीशन की बात बिल्कुल से कर रहा हूँ, याद रखना। अब ऐसे ही मेरे पास जैसे टेपल है, तो जैसे मैंने यहाँ कैलिक्स कहा है, कोरोला कहा है, वैसे टेपल्स के ग्रुप को मैं यहाँ पर क्या मेंशन करता हूँ, पेरियांथ मेंशन करता हूँ। क्या लिखता हूँ, पेरियांथ की बात करता हूँ। तो when stamens are attached to perianth, what I am saying is that the condition is epiphyllous condition, याद रहेगा। तो एपीपेटालस कहाँ पर, एपीफाइलस कहाँ पर, दिमाग में रखने की कोशिश करेंगे। इसके लिए एक और वर्ड यूज होता है कभी-कभी, एपीटेपालस कंडीशन की बात करते हो। जैसे एपीपेटल है तो पेटल के साथ अटैच हो रखा है, टेपल, टेपल तुमने लिली का फ्लावर कभी अगर देखा हो तो तुमने नोटिस भी किया होगा इसको, मेरे पास अभी फोटो नहीं तो मैं दिखाता, तो वहाँ पर तुम देख सकते हो कि टेपल के साथ ही जुड़ा रहता है तुम्हारा मेल पार्ट। तो हमने एपीटेपालस या एपीफाइलस कंडीशन हमने कहा, कहाँ देखने को मिलेगा, लिलैसी में देखने को मिलेगा। फिर आगे आओ, फिर हमारे पास डिस्कशन आता है कि एंथर कैसे प्रेजेंट है। अगर stamens within a flower they are free from one another और मे बी यूनाइटेड, अगर वो फ्री हैं तो polyandrous. Language should be clear, भाषा क्या है, पोलीएंड्रस मतलब क्या, फ्री कंडीशन। अगर वो यूनाइटेड है और अगर वो सिंगल बंडल है तो मोनोएडाल्फस कंडीशन। क्या कहा हमने, monoadelphous, single bundle single bunch, क्या हो गया, मोनोएडाल्फी हो गई, दिमाग में रखेंगे, ठीक है। डाई एडाल्फस की एग्जांपल भी याद रखना, चाइना रोज में सिंगल बंडल है, मोनोएडाल्फस हमने मेंशन किया, इंपॉर्टेंट। डाइएडाल्फस का तो लगभग हर दूसरे दिन सवाल आता है कि डाइएडाल्फस में दो बंडल बने होते हैं, मटर का एग्जाम्पल लेकर के दिमाग में रखोगे। और फिर हम पोलीएडाल्फस कहते हैं कि दो से ज्यादा बंडल, तो याद रहेगा अगर कोई बंडल नहीं है, फ्री कंडीशन है, तो पोलीएंड्रस हुआ। अगर एक बड़ा सा सिंगल बंडल है तो मोनोएडाल्फस हुआ। अगर दो दो के बंडल हैं तो मटर एग्जाम्पल हुआ, और हमने डायडाल्फस कंडीशन को कहा। अगर दो से ज्यादा है तो हमने पोलीएडाल्फस कंडीशन की बिल्कुल से बात करी। काफी क्रिटिकल पोर्शन हमने अभी जस्ट देखा। इसके बाद मैं तुम्हें पीडीएफ शेयर कर दूँगा, ये बड़े काम की पीडीएफ है, जितना बार डिस्कस कर रहा हूँ उतना ध्यान रखना। मेरे टेलीग्राम पे ये पीडीएफ शेयर हो जाएगा जिसका लिंक ऑलरेडी पिन्ड है, तो you can check that out, ठीक है। अब सुनो फिर आगे की कहानी को बहुत ध्यान से और बहुत प्यार से। स्टेमिन में there is a variation in length of the filament within the flower. Salvia और मस्टर्ड, ये दो एग्जाम्पल रट्टा मार लो, छोड़े तो क्वेश्चन जाएगा कि अलग-अलग लेंथ की हम लोग बात करते हैं, इसको तुम्हें दिमाग में रखना है, ठीक है। बाकी फिर गाइनोसियम पे तो मैंने डिस्कस किया ही था बेसिक कि क्या चल रहा है, ठीक है, कि हमने एपिगाइनस, हाइपोगाइनस, पेरिकाइनस कंडीशन बता दी थी। यहाँ पर अगर तुम स्ट्रक्चर्स को देखो तो ये मेरे पास स्टिग्मा यहाँ पर है, यहाँ पर मेरे पास स्टाइल है और यहाँ पर मेरे पास ओवरी है। ओवरी के अंदर ओव्यूल्स लगे हैं, ऑब्वियस सी बात है हम प्लेसेंटा की बात तो कर ही रहे हैं, ठीक है।
अब अगर मैं बात करता हूं the arrangement of ovules inside the ovary, तो we talk about a condition called as placentation की हम लोग यहां पर बात करेंगे कि ओव्यूल्स, जैसे तुम इसी को देख लो कि इसमें ओव्यूल्स कैसे अरेंज्ड हैं। ये एक लाइन खींची है, एक यहाँ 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 यहाँ, फिर ऐसे इसके बाजू में भी अरेंज हो रखे हैं। इसमें देखो टमाटर में कैसे अरेंज्ड हैं। अगर तुमने कभी टमाटर काटा हो ऐसे क्रॉस सेक्शनल व्यू, तो टमाटर काटने से तुम्हें ऐसे ऐसे अलग अलग एक्सिस बने दिखते होंगे, दिखते हैं क्या? ऐसे ऐसे एक्सिस बने दिखते होंगे जहां पर बीच में सीड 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 प्रेजेंट होता है, तुम सब खा जाते हो। कंडीशन समझ रहे हो मेरी बात को? तो मैं यहां पर बात करता हूं एक टर्म की जिसको हम कहते हैं प्लेसेंटेशन, कि the arrangement of ovules within the ovary is known as placentation. We talk about different types, five different types, marginal, axile, parietal, free central, basal. सबके टर्मिनोलॉजी को सुनो। मार्जिनल का मतलब होता है एक लाइन खींचो, मार्जिन पे सबके सब ऐसे एक लाइन से अटैच्ड है। मैंने क्या कहा? मार्जिनल की बात करी। एक्साइल मतलब क्या है? गोला बनाओ, ऐसे एक्सिस बनाओ, डिवाइड कराओ और यहां पर ऐसे सीड्स प्रेजेंट हैं। मैंने कहा एक्साइल, टमाटर का एग्जांपल ले लो। अगर मैं मेंशन करता हूं पराइटल, पराइटल शब्द का मतलब होता है पेरीफेरी, यानी कि बाहर की तरफ। तो एक गोला बनाओ, बाहर की तरफ कुछ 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 ऐसे ओव्यूल्स को कर दो, क्या हो गया? पेरीफेरी हो गया, पराइटल हो गया। अगर मैं फ्री सेंट्रल की बात करूं तो इसका मतलब क्या कि बीच में ही ऐसे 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 करके सीड्स जमा हो गए हैं। अगर मैं बेसल की बात करूं तो वन यहां पर बेस पर लगा हुआ है। This is the arrangement of ovules inside कहां पर? ओवरी। ठीक है, अब अरेंजमेंट देखो, मार्जिनल मटर दिख गया, तो मटर का अरेंजमेंट यही है कि एक लाइन है, इस पे ऐसे एक्सिस के ऊपर सबके सब लगे हुए हैं। हम बात करते हैं किसका? मार्जिनल का। एक्साइल में तुम देख लो टमाटर, ये कटा हुआ टमाटर तुम्हारे सामने है, इसमें ये देखो एक एक्सिस कैसे फॉर्म हो रहा है। अगर तुम्हें मैं दिखाना चाहूँ यहाँ पर, यहाँ पर देखो एक्सिस, यहाँ पर देखो एक्सिस, ये देखो एक्सिस बना, और यहाँ पर सारे के सारे सीड्स बिल्कुल से लगे हुए। ये क्या हो गया? बिल्कुल से एक्साइल। चाइना रोज, टोमेटो और लेमन इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल। फिर हमारे पास कौन आता है? पराइटल। पराइटल मतलब पेरीफेरी। तो हमारे पास क्या निकल के आते हैं? दो एग्जांपल्स आते हैं, मस्टर्ड और आर्जीमोन। नोटिस दिस हियर, ये बाहर की तरफ लटके हुए सीड्स की हम लोग बात कर रहे हैं, हम पराइटल अरेंजमेंट की बात कर रहे हैं, दिमाग में रखोगे। फिर हम बात करते हैं कि इसका फ्री सेंट्रल का, सबको रटा ही होगा, डीपी फ्री है, डायंथस और प्रिमरोज मेरे पास फ्री सेंट्रल का एग्जाम्पल निकल करके आता है, जरूरी एग्जाम्पल है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं बेसल की। बेसल मतलब एट दी बेस जो प्रेजेंट है वो क्या? बेसल। तो यहां पर क्या करें, single ovule is attached to placenta, that condition is what you call as the basal arrangement, something that you have to रटाफाई एंड रिमेंबर, ठीक है, याद करना है इस चीज को, जरूरी पार्ट, ठीक है, डन है सबको यहां तक। तो इतना दिमाग में रखना ही रखना है। फिर थोड़ा पीछे आओगे, कुछ और फैक्टर्स हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है।
इसी गाइनोसियम में हमारे पास कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कि एपोकार्पस और सिनकार्पस। एपोकार्पस, एपो मतलब अलग अलग, कार्पेल कार्पेल है, तो अगर फ्री फ्रॉम वन अनदर तो हमने कहा एपोकार्पस। अगर सब एक साथ फ्यूज्ड तो हम कहेंगे क्या, सिनकार्पस कंडीशन की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। दोनों फैक्टर जरूरी हैं। तो एपोकार्पस कंडीशन क्या है, सिनकार्पस कंडीशन क्या है, दोनों कंडीशन दिमाग में रखना। एपोकार्पस मतलब क्या, carpels are free from one another, और रोज लोटस का एग्जाम्पल आता है। दूसरा मेरे पास सिनकार्पस यानी फ्यूज्ड टुगेदर की मैं बात कर रहा हूं, ये कंडीशन हमें मस्टर्ड और टमाटर में देखने को मिलती है। ठीक है सबको यहाँ तक, बाकी तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब थोड़ा सा NCERT से एक कदम हटके फ्रूट पे चलो। फ्रूट पे कुछ डेफिनेशंस हैं वो बता दे रहा हूँ, उसको सुन लेना। अगर मैं फ्रूट की बात करूंगा तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट से बना हुआ स्ट्रक्चर है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर है ना, कि ovary transforms into fruit and ovules transform into seed. I hope everyone knows that very well. ठीक है, नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, जब मैं यहाँ पर फ्रूट की बात कर रहा हूँ तो फ्रूट मेरे पास टाइप्स हैं। मेरे पास ट्रू फ्रूट है, फॉल्स फ्रूट है। रट्टा मारना इसको छोड़ बिल्कुल भी नहीं सकते, याद रखना। ठीक है, अब मेरे पास ट्रू फ्रूट में सिंपल है, एग्रीगेट है, कंपाउंड है। अभी इसका रिसेंट मॉक में क्वेश्चन भी तुमने देखा होगा। सिंपल फ्रूट में मेरे पास फ्लेशी है और ड्राई है। सिंपल को याद रखो, a simple fruit is something जिसमें सिनकार्पस गाइनोसियम इन्वॉल्व है, मतलब सारे के सारे कार्पेल फ्यूज्ड हैं और ऐसा गाइनोसियम जब जाकर के एक फ्रूट बनाता है तो हम उसे सिनकार्पस ये सिंपल फ्रूट के नाम से जानते हैं। अगर कंडीशन एपोकार्पस हो जाए, यानी छोटे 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 स्ट्रक्चर्स हैं जिनको हम फ्रूट नहीं अब फ्रूटलेट्स कहते हैं, वो बनाते हैं क्या, एग्रीगेट फ्रूट। और कंपाउंड में क्या होता है, entire inflorescence becomes the part of it, then we call it as compound fruit, दिमाग में रखना है। फिर ऐसे एक फ्रूट होता है parthenocarpic fruit, it is that particular fruit that is without fertilization of the ovary, कि form fruit form without fertilization. इसमें एक क्वेश्चन आता है कौन सा PGR can induce parthenocarpy in this particular plant, तो हम ऑक्सिन की हमेशा प्रेफरेंस की बात हम लोग करेंगे, दिमाग में रखना। अब इसके बाद सुनो फिर आगे, अब यहां पर एग्जाम्पल्स आएंगे कुछ जरूरी, ठीक है। आ, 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 देखो टर्म्स हैं, एक टर्म आता है पेरिकार्प। पेरी मतलब अराउंड, कार्पेल मतलब जो ओवरऑल फ्रूट वॉल है, तो द वॉल को we call it as pericarp, ठीक है। ये पेरिकार्प की हम बात करते हैं, अगर ये थिक और फ्लेशी है तो वो तीन लेयर में डिस्ट्रीब्यूटेड है, एपिकार्प में, मीसोकार्प में और एंडोकार्प में, इसको याद रखना। तो पेरिकार्प क्या है, ओवरऑल स्ट्रक्चर को कहते हैं। अगर पेरिकार्प थिक और फ्लेशी है तो इसके फर्दर तीन बाइफर्केशंस हैं, ट्राइफर्केशन, तीन और डिस्ट्रीब्यूशंस हैं। एपी मतलब ऊपर का, मीसो मतलब बीच का और एंडो मतलब अंदर का हम लोग बात यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। अब एक और डेफिनेशन, ये जस्ट मैंने बताया, याद रखना कि डिफरेंशिएशन कैसे कैसे हो सकता है, उसको याद रखेंगे, ठीक है। अब एक और लाइन आती है, कि अगर फ्रूट फॉर्मेशन में सिर्फ और सिर्फ ओवरी के पार्ट्स इन्वॉल्व हों तो ठीक है, लेकिन अगर बाकी के फ्लोरल पार्ट्स भी कंट्रीब्यूट करने लग जाएं तो ऐसे फ्रूट्स को हम लोग फॉल्स फ्रूट्स के नाम से भी जानते हैं। काजू फला हुआ काजू तुम देख सकते हो अपने स्क्रीन पे, ठीक है। तो ये सब क्या है, false fruits of apple and strawberry, ऐसा क्वेश्चन तुमने देखा होगा एग्जाम में, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल दिमाग में रखना, कैश्यू, तो ये सबके सब क्या, क्योंकि इसमें थैलेमस या pedicel is also responsible for fruit formation, इसके लिए हम इन्हें क्या कहते हैं, फॉल्स फ्रूट के नाम से जानते हैं, दिमाग में रखोगे। अब फ्लेशी फ्रूट्स में कुछ नाम आएंगे, इनमें से तुमने ड्रूप पे बहुत क्वेश्चन देखे हैं, बेरी पे देखे हैं, पेपो पे हैं, पोम पे हैं, हेस्पेरिडियम उतने काम का नहीं है हमारे, ठीक है। लेकिन हमारे जो काम का है हम वो तो बिल्कुल देख लेते हैं। Let's talk about drupe, berry, pepo and pome here. Drupe पे भयानक नंबर ऑफ क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल यही पूछता है कि हमारे पास एग्जाम्पल्स क्या हैं ड्रूप में, तो हम लोग आम और नारियल की बात करते हैं, ठीक है। Now this particular drupe develops from a monocarpellary superior ovary, something that you must have to remember. क्या मेंशन कर रहे हैं? Monocarpellary superior ovary, something that you have to रट्टाफाई, important. हम यहाँ मैंगो की बात करते हैं, कोकोनट की बात करते हैं, दोनों ही एग्जाम्पल्स अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या आता है, नारियल और आम का कंपैरिजन। आम में क्या खाते हो? मीसोकार्प खाते हो, छिलका भी कुछ लोग खा लेते हैं, उनका पर्सनल चॉइस है। नॉर्मल इंसान आम का जो फ्लेशी पार्ट है वो खाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैंगो है उसका थिन पेरिकार्प है, फ्लेशी एडिबल मीसोकार्प है और स्टोनी हार्ड एंडोकार्प है। तो ड्रूप पे क्वेश्चन आता है, एंडोकार्प हमेशा स्टोनी होगा, याद रखना। लेकिन अगर मैं नारियल की बात करूंगा तो नारियल का जो मीसो का, नारियल अगर तुम कभी प्रॉपर देखो तो उसका जो छिलका है बेसिकली, अगर मैं बोलूँ, ये जो तुम देख रहे हो ना, ये तो मेरे पास एंडोकार्प है, ये मेरे पास सारा जो खा रहे हो वो एंडोस्पर्म है, लेकिन इसके ऊपर जो छिलका छिलका प्रेजेंट होता है ना, that is mesocarp, and that mesocarp is fibrous in case of नारियल, but that mesocarp is fleshy edible in case of आम। दिमाग में बिल्कुल से डाल के रखेंगे, ठीक है। एपिकार्प ऊपर क्लियर, मेसोकार्प फिर, और अंदर की तरफ एंडोकार्प लगा हुआ है, दिमाग में डाल के रखना, ठीक है। इसके बाद फिर सुनो आगे, बेरी पे आओ, ये सब NCERT में है, फैमिली डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। बेरी की जब हम बात करेंगे तो ये बाई और मल्टी कार्पिलरी सिनकार्पस गाइनोसियम, ठीक है। जब मैं बात करता हूं ड्रूप की तो मोनोकार्पिलरी सुपीरियर था, अब क्या हो गया, बाई कार्प, इसमें गुआवा, ग्रेप, टमाटर, एग्जाम्पल रट्टा मारना है। पेपो को इग्नोर कर दो, हेस्पेरिडियम को इग्नोर कर दो, पोम, पोम में बस एप्पल एक एग्जाम्पल है करके याद रखना, ठीक है, पोम का एग्जाम्पल, ठीक है। बाकी और कुछ तुम्हारे काम का इस पे है नहीं। एक डेफिनेशन तुमको जरूर मैं बता रहा हूं, वो डेफिनेशन सुन लो।
एग्रीगेट फ्रूट, ये शायद अभी रिसेंट में कहीं क्वेश्चन भी तुमने इसके ऊपर देखा हो, ठीक है। एग्रीगेट फ्रूट इज समथिंग कि if there are carpels that are many, बहुत सारे कार्पेल्स हैं और वो फ्री हैं, तो इस सिनेरियो में दे मतलब बेसिकली एपोकार्पस गाइनोसियम है तो ये फ्रूटलेट बनाता है और ऐसे फ्रूटलेट्स का गुच्छा ही एग्रीगेट फ्रूट कहलाता है। कस्टर्ड एप्पल अगर तुमने देखा हो नहीं देखा हो कोई बात नहीं, मैं दिखा दे रहा हूँ। तो इसके जो छोटे-छोटे एलिमेंट्स दिख रहे हैं ना, क्योंकि एपोकार्पस ओवरी थी तो एपोकार्पस के कारण अलग-अलग फ्रूटलेट बने और इन सब का जो गुच्छा है, ये जो झुंड तुमको दिखाई दे रहा है, हम यहाँ पर बात करते हैं किसकी, एग्रीगेट फ्रूट की बात करते हैं, दिमाग में रखोगे। तो एग्रीगेट फ्रूट में क्या होता है, एपोकार्पस कंडीशन है और यहाँ पर फ्रूटलेट फॉर्मेशन की बात हम लोग कर रहे हैं। कॉम्पोजिट फ्रूट क्या होता है वो भी सुन लो। कॉम्पोजिट और एग्रीगेट का फर्क है, गलतियाँ बहुत होती हैं। एग्रीगेट में क्या है, एपोकार्पस गाइनोसियम में जब मैं कॉम्पोजिट की बात कर रहा हूँ तो इसमें पूरा का पूरा इन्फ्लोरेसेंस का ही फ्रूट बन जा रहा है। दिमाग में रहेगा कि the entire inflorescence develops into a fruit, that is composite और कंपाउंड फ्रूट की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट है, दिमाग में रखना है। पाइनएप्पल, जैकफ्रूट, दो एग्जाम्पल्स रखोगे, ठीक है। सीड के बारे में यहाँ पर और गहन चर्चा हम लोग नहीं करेंगे। Let's get back to NCERT right here, ठीक है। अब अगर मैं एनसीईआरटी के सीक्वेंस में चलूँ तो हमने रूट का पार्ट डिस्कस कर लिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने रीजन्स ऑफ रूट भी तुमको मैंने बताए हैं कि मेरे पास ये रूट कैप है, एक मिनट पेन को क्या हो गया, ये मेरे पास रूट कैप है, मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी है, एलोंगेशन है, मैचुरेशन है, रूट है, वी सॉ दैट। मॉडिफिकेशंस हमने ऑलरेडी देखे, स्टेम हमने देखा, मॉडिफिकेशंस हमने देखा, लीफ हमने देखा, मॉडिफिकेशंस भी हमने देखा, वेनेशन देखा, टाइप्स ऑफ लीव्स देखा। मैं तुम्हें पीडीएफ शेयर कर दूँगा, ठीक है, सॉर्टेड वाली। फाइलोटैक्सी मैंने सारा बताया, मॉडिफिकेशंस बताया। अब बात आती है इन्फ्लोरेसेंस की। Let's stick to NCERT for inflorescence, ठीक है। फैमिली भी करवा दूँगा, डोंट वरी, ठीक है। मैं शुरू किया हूँ तो बिना खत्म कराए थोड़ी उठूँगा। तो अगर मैं फैमिली की बात यहाँ पर करता हूँ, उस पर जाने से पहले इन्फ्लोरेसेंस समझ लेते हैं। इन्फ्लोरेसेंस पहले तुम यहाँ पर आओ जरा से, मैं तुम्हें इन्फ्लोरेसेंस का दो चार जरूरी ज्ञान और देना चाहूँगा, ठीक है। इन्फ्लोरेसेंस का मतलब क्या होता है? The arrangement of flowers on the floral axis. दो ब्रॉड कैटेगरीज मेरे पास निकल करके आती हैं अगर मैं ओवरऑल मेंशन करूँ तो, रेसिमोस और साइमोस इन्फ्लोरेसेंस की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। रेसिमोस और साइमोस क्या है समझो, दो पॉसिबल अरेंजमेंट हैं, youngest at top and oldest at bottom. इस अरेंजमेंट को हम लोग एक्रोपीटल अरेंजमेंट कहते हैं।
अगर ऐसा अरेंजमेंट हो oldest at top and youngest at bottom, तो हम लोग इसको बेसीपीटल अरेंजमेंट कहते हैं। तो एक्रोपीटल ऑर्डर है और बेसीपेटल ऑर्डर की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। अब इसी में हम रेसिमोज और साइमोज पढ़ेंगे। क्या मैं एक्रोपीटल में ऐसा कह सकता हूं कि the main axis continues to grow, ठीक है, बट बेसीपेटल में ऐसा नहीं, the main axis stops to grow sideways development. तो याद रखना racemose inflorescence is the type of inflorescence where the main axis continues to grow and the order is acropetal order. रटना है इसको कि रेसिमोज में क्या चल रहा है बिल्कुल से, कि रेसिमोज में ऐसे याद रखो रेस लगी हुई है, तो, तो मेन एक्सिस आगे रेस लगाए लगाए आगे बढ़े जा रहा है, तो याद रखेंगे main axis continues to grow to be रट्टाफाइड। ऑब्वियस सी बात है youngest will be at the top and along, मतलब youngest obviously at the top है क्योंकि एक्रोपीटल ऑर्डर की हम लोग बात यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। अब ये इन्फ्लोरेसेंस तुमने क्या देखी, रेसिमोज। रेसिमोज के बहुत प्रकार हैं। कभी-कभी NCERT का अगर क्यूआर कोड स्कैन करोगे, अगर ट्वेल्थ में इलेवेंथ में प्रैक्टिकल वाला पार्ट किया हो तो वो पार्ट पे भी सवाल तो निकल करके तुम्हें दिखाई देते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल्स बताऊंगा जो NCERT की टेक्स्ट में नहीं लिखे हैं, लेकिन हाँ क्यूआर कोड स्कैन करने पर आते हैं, तो उन कुछ एग्जाम्पल्स को बस बताऊंगा जो तुम्हें याद रखने की कोशिश करनी है, ठीक है। रेसिमोज में सबसे पहला एग्जाम्पल आ रहा है सिंपल रेसिम का, तुम्हारे सामने अरेंजमेंट है। एग्जाम्पल याद रखना, आम का जो एग्जाम्पल है वो सिंपल रसीम का। अगर तुमने कभी देखा भी तो आम का सीजन आ रहा है, अभी थोड़े दिन पहले, अभी तो फल आ गए होंगे बिल्कुल से, लेकिन अभी शुरू में जो आता है ना फूल आने का सीजन होता है, उसमें इसी पर्टिकुलर ऑर्डर में दिखते हैं। तो इसमें तुम देखोगे youngest at top and oldest at bottom, हम सिंपल रेसीम हम लोग यहाँ पर मेंशन करते थे, दिमाग में रखना। दूसरा एग्जाम्पल आता है कोरिम्ब का। कोरिम्ब में क्या हो रहा है देखो, अभी भी यंगेस्ट एट टॉप है, यहाँ देखोगे तो अभी भी मेरे पास अरेंजमेंट में यंगेस्ट एट टॉप है, लेकिन इन सब की लेंथ बढ़ गई है। कैन यू सी दिस? और ये एक सिंगल ऐसा आकर के अलाइन हो गए। या हमें देखने को मिलता है फूल गोभी में कोरिम्ब अरेंजमेंट टू बी रट्टाफाइड। ये दो हज़ार NCERT से हटके मैं जो बता रहा हूँ इनको पढ़ के रखना कि कोरिम्ब क्या है, फूल गोभी में जो देखने को मिल रहा है। डेफिनेशन नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा उतना खास, बट एक पैटर्न ही दिमाग में होना चाहिए कि all flowers are brought to the same height, that is corymb, ठीक है। उम्बेल को रहने दो, उम्बेल का सॉरी उम्बेल का एग्जाम्पल पढ़ लो कि अनियन में ये अरेंजमेंट है, इसको क्या कहते हैं। So see this is again a type of racemose inflorescence only. उसके अंदर हमारे पास उम्बेल की बात करते हैं, दैट इज वन एग्जाम्पल दिमाग में रखेंगे, ठीक है। फिर आगे आओ, स्पाइक को इग्नोर करो, स्पाइक काम का नहीं है, स्पैडिक्स भी काम का नहीं, इग्नोर इग्नोर इग्नोर, बाकी पूरा पार्ट इग्नोर करना है। ये NCERT में ही बना हुआ है diagram, if you guys notice you will see later. दूसरा आता है हमारे पास साइमोज इन्फ्लोरेसेंस। मैं तुम्हें अभी दिखाता हूँ, अगर मैं तुम्हें दिखाऊं मेरे ही टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो अगर मैं यहाँ पर तुम्हें दिखाता हूँ मॉर्फो एक्स्ट्रा। अभी तुरंत हम अगर इस पीडीएफ के एक बार दर्शन करते हैं तो अगर तुम मॉर्फो एक्स्ट्रा देखोगे ना पीडीएफ को, I will show you, wait, ये एनसीईआरटी है जो तुम्हारे सामने खुली हुई है बिल्कुल से। अगर हम ये तो फैमिलीज खुला हुआ है, मॉर्फो एक्स्ट्रा 2 में देखते हैं, ये जितने एग्जाम्पल्स हमने एक्स्ट्रा करे हैं वो सारे के सारे यहाँ पर कवर्ड है। लेट मी, ये देखो, ये एनसीईआरटी है, यहाँ पर रेसिमोज साइमोज डिफाइन करके यहाँ पर भांति भांति के जो डिज़ाइंस हैं वो यहाँ पर माता ने लिख दिया है कि माता चाहती हैं कि बच्चे पढ़ें, लेकिन बच्चे एक बार थोड़ा सा ध्यान भी दे लें तो बच्चों का भला हो जाएगा एकदम से, ठीक है। तो सारे टाइप्स माता में मेंशन्ड हैं, ठीक है। तो ये पार्ट्स रखोगे। अब देखो यार, प्रॉब्लम है कि है कि अगर तुमने पहले से पढ़ा हुआ है ये चीज़ तो ठीक है, अभी लास्ट मोमेंट पर इसको पढ़ के रिस्क मत लेना, क्योंकि इसके चक्कर में ना पढ़ा पढ़ाया खराब कर दोगे, ठीक है। तो अभी के लिए दो तीन जो मैंने नाम बताए हैं वो नाम याद रखो, ठीक है। तो ये जो पोर्शंस मैंने बताए प्लीज़ क्रिटिकल पार्ट है ना, अगर पहले पढ़ा है तो ठीक है, नया नया पढ़ रहे हो तो इग्नोर, नया नया पढ़ रहे हो तो ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है, फिर पढ़ा पढ़ाया खराब हो जाएगा, ठीक है। तो नई नया नया पढ़ रहे हो तो बेसिक डेफिनेशन जो नाम बताए दो तीन वो याद रखोगे। और हम चलेंगे इसके ऊपर साइमोज के ऊपर। साइमोज में क्या पढ़ना है बिल्कुल से बेसी पेटल ऑर्डर, मेन दिमाग में इस चीज़ को रखना है बिल्कुल से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो ये इन्फ्लोरेसेंस पे इतना पढ़ो, ठीक है। बाकी पढ़ने को तो बहुत कुछ है, मैं अभी रिकमेंड नहीं पढ़ूंगा। अगर तुम पहली बार देख रहे हो तो पहली बार में एकदम अंदर घुस जाओ ना, अभी पढ़ोगे तो दो दिन है यार, खराब करोगे बिना मतलब का, और बहुत रेयर चांस है इतना अंदर घुसे, ठीक है। तो पहले पढ़ा है तो good, well and good, otherwise आगे बढ़ो, ठीक है। अब हम एनसीईआरटी खोलते हैं और एनसीईआरटी खोल करके एक बार फैमिलीज के दर्शन करते हैं कि माता ने फैमिलीज के बारे में क्या बताया। Let us go and check that out, ठीक है। सेमी टेक्निकल डिस्क्रिप्शन कुछ हमारे पास यहाँ पर निकल करके आए हैं, semi technical description of a typical flowering plant. कुछ चीज़ें तुम्हें लिखना भी सिखाऊंगा यहाँ पर। यहाँ पर पहले तो एनसीईआरटी को ही मार्क करवाता हूँ, कुछ जरूरी चीज़ें सबसे पहले। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं बीआर, बीआर का मतलब होता है ब्रैक्टिएट, कि ब्रैक्ट प्रेजेंट है कि ब्रैक्ट प्रेजेंट नहीं है। के जो शब्द होता है इसका मतलब होता है कैलिक्स, ठीक है। सी मतलब होता है कोरोला, पी मतलब होता है पेरियांथ, मतलब सेपल, पेटल और टेपल की बात हो रही है, उसके झुंड की बात हो रही है, दिमाग में रखेंगे इस चीज को, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं ए, ए से क्या पता चल रहा है, एंड्रोसियम की बात हम लोग कर रहे हैं बिल्कुल से, ठीक है। जी की अगर मैं बात कर रहा हूं गाइनोसियम है। अगर जी लिख करके एक नीचे ऐसे लाइन खींच दिया जाए तो उसका मतलब होता है सुपीरियर ओवरी की हम लोग बात कर रहे हैं, दिमाग में रखेंगे इस चीज को, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अगर ऊपर लाइन खींच दिया जाए तो इंफीरियर ओवरी, माता साफ साफ बता दी है, दिमाग में रखना। यानी कि अगर मैं बाजू में लिखने की कोशिश करूं तो K for calyx, C for corolla, P for perianth, A for androecium, G for gynoecium. G के नीचे लाइन मतलब सुपीरियर, जी के ऊपर लाइन मतलब इंफीरियर की हम लोग बात यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। फिर मेल और फीमेल के बेसिक सिंबल्स तो मेरे हिसाब से सब लोग जानते ही हैं कि मेरे पास ये पार्ट मेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो ये मेरे पास फीमेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बाइसेक्सुअल है। फिर अगर मैं सिमेट्री की बात करता हूं तो ऐसा गोला बना करके प्लस बनाओगे तो एक्टिनोमॉर्फिक। अभी हमने रेडियल बायलैटरल पढ़ा था, याद है कि नहीं याद है? रेडियल बायलैटरल और एसिमेट्रिक, हमने कैना का एग्जाम्पल देखा था, मटर का एग्जाम्पल देखा था जिसमें बायलैटरल थी। वही हमारे पास अगर एक्टिनोमॉर्फिक तो ऐसा गोला बना करके प्लस बना दो, इसका मतलब हो गया जाइगोमॉर्फिक नेचर की हम लोग बात यहाँ पर कर रहे हैं। क्लियर है सबको? ठीक है। अब अगर कोई भी स्ट्रक्चर बनाओ उसके बाजू में ब्रैकेट लिख दो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूँ कैलिक्स, कैलिक्स 5 और मैं लिखता हूँ कैलिक्स 5 फ्यूज, दोनों में फर्क है। फर्क इसमें यह है कि इसमें पाँच अलग अलग, तो मैंने पाँच ऐसे लिख दिया, ठीक है, और फिर हमने यहाँ पर पाँच के ऊपर अगर ब्रैकेट बना दिया तो इसका मतलब हम क्या मेंशन कर सकते हैं, फ्यूज्ड स्ट्रक्चर की बात एकदम से कर सकते हैं। यहां तक क्लियर है सबको? तो ये फैक्टर्स वापस से should be absolutely clear to all of you. दिमाग में इतना रखना ही रखना है। क्या हो गया, ऐड आ गया, अरे I will check guys, ठीक है, I am really sorry for this but I need to, मुझे क्या लगता है ना, मैंने फटफट में क्लास लॉन्च करी है ये वाली, ठीक है, तो फटफट के चक्कर में कुछ सेटिंग्स ऑफ करनी होती हैं, वो सेटिंग्स ऑन रह गई होंगी, बात समझ में आ रही है? तो इस चक्कर में मैं ऑफ कर दूंगा, मैं सारे वीडियोस में मैंने ऑफ ही कर रखा है, ठीक है, इसमें शायद जल्दी जल्दी भगाते वक्त मेरे से ऑन रह गई होंगी। I will switch it off immediately after the class and I will make sure कि ऐसा कोई भी बीच में तुम परेशान ना हो, ठीक है, रियली सॉरी फॉर दिस। अब यहाँ पर लौट करके आओ, ये अरेंजमेंट समझ में आ गया। उसके बाद माता की कुछ और ज़रूरी लाइन है कि अगर तुम यहाँ पर बिल्कुल से ब्रैकेट बनाते हो तो एडिशन है। बात समझ में आ गई क्या? एडिशन मतलब एडिशन, सॉरी कह रहा हूं, ब्रैकेट बनाते हो मतलब फ्यूजन है, जुड़ गया है तो ब्रैकेट बना रहे हो। एडिशन के बारे में मतलब क्या, देखो मैंने क्या कहा था कि, uh, the stamen, the male part can be attach to the petals और टू द टेपल्स। तो I can write like this, androecium और, uh, कोरोला, और ऐसे बना सकता हूँ। इसका मतलब क्या कि एंड्रोसियम जो है इसके ऊपर जुड़ा हुआ सा हम लोग मेंशन की बात हम लोग कर रहे हैं, इसको दिमाग में, दिमाग में डाल करके रखें। तो ये दिखाते हैं एडिशन को, जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। इसके बाद सुनो आगे, अ, ये आता है पोजीशन ऑफ मदर एक्सिस। जो ऊपर एक गोला देख रहे हो, ये पोजीशन ऑफ मदर एक्सिस बिल्कुल से डिफाइन करता है डॉट के थ्रू अगर हम मेंशन करेंगे तो। बाकी और कोई लाइन इसमें खास है नहीं, ठीक है। अ, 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 हाँ, अब मैं तुम्हें फ्लोरल डायग्राम से फ्लोरल फॉर्मूला लिखने का हम लोग ओवरऑल मेंशन करते हैं। जरा ध्यान से ऑब्जर्व करें, फोकस here. हम्म, हम्म, हम्म। क्या कह रहे हो?
ठीक है यार, अभी यहाँ पर ध्यान दे लो, लास्ट लास्ट पोर्शन पे हैं। अब देखो कैसे लिखेंगे अगर इसका फ्लोरल फॉर्मूला लिखना हुआ तो। सबसे पहले मुझे क्या ऑब्जर्व करना है, सबसे बाहर का वॉल में कितने एलिमेंट्स हैं, तो एक दो तीन चार, चार एलिमेंट है, तो मैं लिख सकता था इसको फोर। अच्छा, मैं फोर लिख सकता हूँ या फोर के बाहर ब्रैकेट बना सकता हूँ, तो ये सब अलग अलग हैं तो मैं ब्रैकेट नहीं बनाऊंगा। लेकिन जो बाहर मेरे पास चार वॉल दिख रहे हैं, एक सबसे बाहर है, सबसे बाहर है, इन दोनों में एक सिमिलैरिटी है और ये दोनों अंदर और अंदर की तरफ है, तो मैं ऐसा कह सकता हूँ दो और दो आपस में सिमिलर हैं, तो मैं लिख सकता हूँ कैलिक्स के नीचे टू प्लस टू। बात समझे मैंने टू प्लस टू क्यों लिखा है यहाँ पर डायग्राम में, फ्लोरल फॉर्मूला में, क्योंकि मेरे पास दो इधर ऐसे हैं, दो अंदर ऐसे हैं, तो मैंने के टू प्लस टू लिखा। फिर मैं अंदर कोरोला को देखता हूं, इसमें कोई यूनिकनेस नहीं है, सब अपने आप में अलग-अलग थलग पड़े हैं, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है। तो अब मैं कोरोला में फ्यूज तो बिल्कुल नहीं है, तो मैं लिख सकता हूँ कोरोला में चार है। अब मैंने इसको टू प्लस टू क्यों नहीं लिखा, क्योंकि ऊपर वाले में एक बाहर था, दो यहां पर बाहर बाहर थे और अंदर अंदर थे, तो टू प्लस टू हुआ। लेकिन यहां पर सब एक जैसे हैं, तो जब एक जैसे तो मैंने क्या लिखा, बिल्कुल से जस्ट फोर लिख के मैंने छोड़ा, तो मैंने कैलिक्स का टू प्लस टू लिखा, कोरोला का फोर लिखा। अब एंड्रोसियम की बारी आई, तो एक दो तीन चार, चार अंदर की तरफ और एक दो बाहर की तरफ, तो मैं लिखूंगा टू प्लस फोर। तो मैंने क्या लिखा, एंड्रोसियम में टू प्लस फोर अरेंजमेंट, ठीक है। फिर गाइनोसियम को तुम देखोगे तो ये फ्यूज्ड सा स्ट्रक्चर है, दो स्ट्रक्चर साथ में जुड़े हुए से बिल्कुल से दिखाई दे रहे हैं, तो हम क्या ऑब्जर्व करेंगे, गाइनोसियम का दो फ्यूज्ड कंडीशन की बात करेंगे। अब तुम यहां से ना सुपीरियर इंफीरियर नहीं बता सकते हो, यही हमारा आज का क्लास का सवाल था अगर तुम्हें याद हो तो, कि which of the following can not be explained by a floral diagram, ऐसा कोई सवाल हमने क्लास में किया था, in case you guys remember, ये उसी के एस्पेक्ट में सवाल निकल के इस पे आते हैं। फिर आगे सुनो, एनसीईआरटी में और क्या-क्या डायग्राम्स और फॉर्मूला, इस फ्लोरल डायग्राम को एक बार देखो ध्यान से। अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो कैसे लिखूंगा, I will write it down here for you. सबसे पहले मैं देखूंगा इसके बाहर कैसे कैसे स्ट्रक्चर्स लगे हुए। क्या हुआ, पेन डिस्चार्ज हो गई क्या? गाइस दो पल रुकना पड़ेगा, ये पता नहीं हर क्लास का है, पेंसिल डिस्चार्ज हो गई है। पेंसिल को आने दो, जब तक पेंसिल ठीक हो रही है तब तक रुकना पड़ेगा हल्का सा। अगर हम इस ओवरऑल अरेंजमेंट को देखते हैं तुम्हारे सामने बिल्कुल से, तो बाहर मेरे पास आई नीड टू मार्क, थोड़ा रुकना पड़ेगा हमें कुछ पल के लिए, ठीक है, बिल्कुल से, उसके बाद हम लोग बिल्कुल आगे बढ़ेंगे। अ, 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 क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। सुनो आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, बस कुछ पल रुक जाओ, पेंसिल थोड़ी चार्ज हो जाए बिल्कुल से। ऐसा बीच बीच में कभी कभी ऑकवर्ड और वियर्ड मोमेंट आता रहता है। देखना ध्यान से, मेरे पास एक दो तीन चार पाँच, पाँच बाहर लगे हुए हैं, तो क्या मैं लिख सकता हूँ कैलिक्स, अरे इतना बड़ा पेन, मैं लिख सकता हूं कैलिक्स के बाजू में, रुको जरा सा पेन छोटा करना पड़ेगा, हाँ मैं लिख सकता हूं कैलिक्स के बाजू में पांच, और ये पांच फ्यूज्ड हैं, दिख रहा है ना, एक दो तीन चार पांच की मैं बात कर रहा हूं, साफ साफ दिखाई दे रहा है बिल्कुल से, ठीक है। उसके बाद तुम कोरोला को देखोगे तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ भी पांच है, लेकिन एक ऊपर है तो लिखा वन, दो इधर हैं तो लिखा प्लस टू, फिर दो इधर हैं लिखा प्लस टू, फ्यूज्ड। बात समझ में आया क्या? फिर मैं एंड्रोसियम की बात करूंगा तो एक यहाँ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ यहाँ है, तो मैंने लिखा नाइन प्लस वन का अरेंजमेंट, ठीक है। फिर मैंने लिखा गाइनोसियम, गाइनोसियम एक है, सुपीरियर इंफीरियर का मुझे पता नहीं तो मैं एक लिख करके छोड़ दे रहा हूं। बात समझ में आ गई क्या? तो मैं कुछ इस प्रकार का फ्लोरल फॉर्मूला लिखना चाहूंगा। जरा देखते हैं माता क्या लिखती हैं। माता भी वही लिखती हैं साफ साफ, कैलिक्स का पांच लिखा गया, पांच फ्यूज लिखा गया है, कोरोला का one plus two plus two fused लिखा गया है, एंड्रोसियम का नौ फ्यूज्ड प्लस वन लिखा गया है और गाइनोसियम का वन लिखा गया। अब अकेला किसमें फ्यूज होगा? फॉर्मूला से डायग्राम से लिंकअप करना सीख रहे हो। फिर हम यहां पर देख रहे हैं मेल और फीमेल पार्ट्स को। ऑब्वियस सी बात है, यहां पर अगर मैं देखूंगा तो मेल पार्ट भी है फीमेल पार्ट भी है, तो मैं सिंबल ये वाला लगा दूंगा। मैं अगर सिमेट्री की बात करूंगा तो मुझे यहां पर सिंगल एक्सिस सिमेट्री दिख रही है, तो मैं इसलिए ये वाला सिंबल लगा दूंगा। बात अब क्लियर है सबको? क्या कह रहे हो? नौ पे मैंने फ्यूज नहीं लगाया क्या? अच्छा, नौ पे डॉट डॉट बना गाइस, नौ को फ्यूज भी कर देंगे तो नौ फ्यूज और एक अकेला हमें बिल्कुल से दिखाई दे रहा है। ब्रैकेट मैंने बना दिया बिल्कुल से, डन है सबको। This should be clear to all of you. बढ़िया है। तो ये अरेंजमेंट हमने साफ साफ देखा, floral formula of this particular group should be clear to you, ठीक है। इसके बाद एक और फॉर्मूला और डायग्राम देखो। अब अगर मैं इसको देखता हूं, साफ साफ देखना, मैं लिखता हूं कैलिक्स कितना है भाई, एक दो तीन चार पांच, पांच जुड़ा हुआ है, पांच फ्यूज, ऐसा कुछ है क्या? लिखते हैं पहले, देखते हैं सही लिखा कि गलत। फिर लिखते हैं कोरोला, एक दो तीन चार पांच, पांच लिखेंगे, फ्यूज लिख देंगे, ठीक है। अगर हम जरा एक बार हल्का सा एक झलक चेक करें, बोले सर पांच फ्यूज पांच फ्यूज, बिल्कुल सही जा रहे हैं हम लोग। अब आगे देखो, एंड्रोसियम कितना, एक दो तीन चार पांच, पांच लिख दिए, ठीक है। अब ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, फोकस here, ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। यहां पर जो एंड्रोसियम और तुम्हारा जो है पर्टिकुलर कोरोला आपस में जो एडिशन शो करवाना है तो ऊपर एक लाइन खींच दो। फिर गाइनोसियम लिखोगे तो एक दो, दो स्ट्रक्चर्स तुम्हें दिख रहे होंगे इसमें, ठीक है। तो मैं क्या लिखूंगा, दो लिखूंगा और फ्यूज करा दूंगा। तो देखते हैं सही लिखा कि गलत। तो यहां पर भी वही लिखा गया है, कैलिक्स का पांच फ्यूज्ड, कोरोला पांच फ्यूज्ड, एंड्रोसियम पांच पड़ा हुआ है, गाइनोसियम दो फ्यूज्ड पड़ा हुआ है।
सुपीरियर या इंफीरियर डायग्राम से पता नहीं चल रहा, फॉर्मूला में हमें सुपीरियर करवा दिया गया है। अब अगर हम स्ट्रक्चर को देखेंगे तो इसमें मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों हैं, तो क्या मैं लिख सकता हूं यहां पर इस वाले सिंबल को, और फिर ये सिमेट्री के बेसिस पर मैंने यहां पर गोला बना करके यूं कर दिया। बात क्लियर है यहां तक सबको? Should be absolutely clear to all of you. यहां तक डन। तो अभी तक हमारे पास ये सबसे पहला फ्लोरल फॉर्मूला था, फिर हमारे पास ये दूसरा था, फिर हमारे पास ये तीसरा था। इतने पोर्शंस हो गए, ठीक है। एक और फॉर्मूला को हम लोग देखते हैं, इस वाले को, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, क्योंकि इसमें कैलिक्स और कोरोला की बात हम लोग नहीं कर रहे हैं, इसमें हम लोग बात कर रहे हैं फ्यूज्ड स्ट्रक्चर यानी पेरियांथ की बात कर रहे हैं। तो अब मैं लिखूंगा पेरियांथ। अब मैं क्या मेंशन कर रहा हूं, पेरियांथ की बात कर रहा हूं। पेरियांथ कितना, एक दो तीन चार पांच छह, छह। लेकिन ये छह का अरेंजमेंट अगर तुम देखते हो बहुत ध्यान से, तो इस छह का अरेंजमेंट कुछ इस प्रकार का है, ध्यान से देखना। एक एक एक, ये बाहर तीन लगे हैं, अंदर एक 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 लगे हैं, तो प्लस थ्री मैंने मेंशन किया। तो हम इसको क्या लिखेंगे, पेरियांथ थ्री प्लस थ्री की बात करेंगे। और ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्स आपस में जुड़े हुए हैं, तो मैंने बाहर ब्रैकेट बना दिया। इसके बाद अगर मैं एंड्रोसियम की बात करूं तो एक दो तीन चार पांच छह, छह है हमारे पास, लेकिन इन छह को भी कैसे लिखिए एनसीईआरटी, थ्री प्लस थ्री। इसका मतलब क्या हुआ कि ये बाहर की तरफ देखो, यहां एक लगा है, यहां एक लगा है, यहां एक लगा है, यहां एक, यहां एक, तो ये अंदर और बाहर वाली अरेंजमेंट है, तो मैंने लिखा थ्री प्लस थ्री। अब जैसे हम दिखा रहे थे एडिशन किसमें, जब पेटल्स का कंडीशन था तो सेम एडिशन यहां पर भी बिल्कुल से शो करवा दो, पेरियांथ और इसके बीच का, ठीक है। फिर तुम गाइनोसियम देखो तो यहां पर एक दो तीन, तीन फ्यूज तो मुझे दिख गया, सुपीरियर इंफीरियर नहीं दिखा, वो फॉर्मूला से यहाँ पर दिखेगा, इस पर कुछ लिखा ही नहीं, सुपीरियर ही जाता है वैसे, इस पर लिखा नहीं कुछ, पता नहीं क्यों मेरी बुक में टाइप है क्यों क्या है। बाकी यहाँ पर मेल फीमेल पार्ट्स दोनों है, कंडीशन तुम देख लो सिमेट्री की क्या है और ब्रैक्ट है कि नहीं, पहले ने सिग्निफाई कर दिया। ये फ्लोरल फॉर्मूला और डायग्राम्स हमारे पास तुम्हारे सामने आ चुके हैं, ठीक है। लास्ट वाला जो था लिलेसी, लिलेसी में सब तीन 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 चलता है। तुम अगर देखो तो सब तीन है, टेपल तीन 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 के फैशन में, स्टेमेन जो मेल पार्ट है वो भी तीन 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 के सेगमेंट में है, जो सेंट्रल पार्ट है, जो ओवरी का पार्ट है, उसमें भी हमारे तीन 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 के सेगमेंट तुमको दिख रहे होंगे बिल्कुल, ठीक है। Something that you need to remember, ठीक है। इसके बाद दूसरा मेरे पास सोलेनेसी का आता है, ये पाँच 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 का सेगमेंट है, याद रखना है। और उसके बाद हमारे पास ये फेबेसी का निकल के आता है, या मटर फैमिली तुम इसको कह लो, इसमें हमारे पास खास अरेंजमेंट है जो मेरे पास एंड्रोसियम का नाइन प्लस वन का ऑर्डर, ठीक है। अब ध्यान से समझें इस चीज़ को, बहुत ध्यान से सुने, सीखें और समझें, ठीक है।
यहाँ पर जो कंडीशन है, ठीक है, हमने ऑब्जर्व किया, यूजुअली पूछता है ना कि फैमिली आइडेंटिफाई करो, ऐसे हम आसान तरीके से एंड्रोसियम से सब बता सकते हैं। कैसे देखो, मेरे पास इसमें टू प्लस फोर जब भी देखो तो ये ग्रुप आएगा, जब भी नाइन प्लस वन कंडीशन देखो ये ग्रुप आएगा, ठीक है। सॉरी एक मिनट, नाइन प्लस वन नहीं, वो तो अगले में गलत डायग्राम देख लिया मैंने। हाँ, जब भी पाँच पाँच का ऑर्डर आएगा कि पेंटामेरस पाँच पाँच का ऑर्डर चल रहा है, तो यूजुअली हम लोग सोलेनेसी की हम लोग बात करेंगे। फिर जब हम लिलेसी पे चलेंगे तो हम तीन तीन के ऑर्डर की बात करेंगे, ये भी बिल्कुल दिमाग में डाल करके रखना है। और ये फेबेसी वाली फैमिली आएगी तो इसमें एंड्रोसियम का नाइन प्लस वन चला जाएगा, याद रखना। और जो कोरोला है वो one plus two plus two, ये भी बड़ा खास है, वेक्सिलरी डिजाइन की हम लोग बात यहाँ पर कर रहे होंगे। ये थे तुम्हारे क्लास फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम्स और NCERT की मॉर्फोलॉजी। अच्छा, अब इसमें सर एक एक लाइन टू लाइन क्या पूरा गो थ्रू करके याद करना है, मैं एक बार रिव्यू कर दे रहा हूँ तुम्हारे लिए कि काम काम की चीज़ें इससे हटा ले। देखो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, इतनी इन्फॉर्मेशन रखना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, लेकिन जो बेयर मिनिमम है वो मैंने बोल बोल के बता दिया कि उतना बोले सर बहुत बोले हो आप तो, तो इतना तो बेयर मिनिमम याद रखना ही रखना है, ठीक है। उसके बाद जो आता है वो मैं तुम्हें बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो। यहाँ पर और जानने लायक चीज़ें क्या हैं। आलू फैमिली है, ठीक है, एग्जाम्पल्स के नेमोनिक्स अवेलेबल हैं, मॉर्फोलॉजी फैमिलीज की ट्रिक्स, लोकल ट्रिक्स में सब रट जाएगा तुमको, तो मैं एग्जाम्पल नहीं बताऊंगा यहाँ पर। यहाँ पर देख लो बेसिक पॉइंट क्या है। अगर तुमने आलू का पौधा देखा होगा या तुमने पर्टिकुलर मटर का पौधा देखा होगा, चीज़ें तुम्हारे लिए आसान होंगी, एल्स थोड़ा मुश्किल। कीवर्ड सुनो ध्यान से, वेजिटेटिव कैरेक्टर फैबेसी के, इरेक्ट क्लाइंबर इग्नोर करो, पिन्नेटली कंपाउंड लीफ या सिंपल पता होना चाहिए, पल्विनस होता है पता होना चाहिए, स्टिप्यूल्स होते हैं और रेटिकुलेट वेनेशन होता है, ये छोड़ नहीं सकते, ठीक है। अरेंजमेंट इन जनरल मटर देखे हो तो अल्टरनेट फैक्चुअल, ठीक है। फिर यहां पर आ जाओगे बिल्कुल से, एक मिनट रुको, ज्यादा स्किप हो गया क्या, यहां पर आओ, हाँ फैक्टर्स फिर क्या निकल के आते हैं, यहां पर गेम है, ठीक है। देखो इसका जो कैलिक्स है उसमें वाल्वेट या इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन है। फिर से मेरी पेन जरा सी बंद हो गई है, ध्यान से देखेंगे कि यहां पर अरेंजमेंट को समझो। हम इसमें ऑब्जर्व करते हैं पेपिलियोनेशियस, यानी कि मेरे पास एक पोस्टीरियर स्टैंडर्ड है, दो लैटरल विंग है, दो एंटीरियर वंस हैं जो कील फॉर्म करते हैं, वेक्सिलरी एस्टिवेशन कहते हैं। एक बार एग्जाम में पूछा था मटर में कैसा एस्टिवेशन है, कोरोला नहीं कैलिक्स, और बच्चे रो देते हैं इसमें क्योंकि वो आंख बंद करके वेक्सिलरी लगा देते हैं। तो ध्यान रखना हमेशा पूछ क्या रहा है ये तुम्हें पता होना चाहिए। जैसे यहां पर अगर कैलिक्स पूछ ले तो वाल्वेट या इम्ब्रिकेट की बात करेंगे, और अगर कोरोला पूछ ले तो वेक्सिलरी की बात करेंगे। पेन पॉइंट है जहां गलती होती है, इसको याद रखना जरूरी चीज, ठीक है। बाकी बेसिक फ्लोरल फॉर्मूला अगर याद है तो बाकी पार्ट अपने आप निकल आएगा। हमें पता है ना दस होते हैं हमारे पास एंड्रोसियम, डायडाल्फस की कंडीशन है, मटर एग्जाम्पल बताया था, डाइथीकस एंथर होता है, फैक्ट है, रखना है दिमाग में। सुपीरियर है, मोनोकार्पिलरी है, यूनिलोक्यूलर है, ये काम की चीज है कि सिंगल लोक्यूल की बात करते, देखा ना जी वन हमने लिखा बिल्कुल से, ठीक है। बहुत सारे ओव्यूल्स हैं, सिंगल स्टाइल है। बाकी ये पार्ट को रट्टा मार, लोकल ट्रिक्स को चेकआउट करना काम बन जाएगा। सोलेनेसी पे आओ, सोलेनेसी में जो मेन पार्ट्स है जो मिनिमम याद करना ही करना है बिल्कुल से, यहां पर alternate simple, rarely compound, no stipules याद करना है, रेटिकुलेट वेनेशन। इन्फ्लोरेसेंस में सॉलिटरी, एक्सिलरी साइमोस याद करना है, ठीक है। फिर आगे सुनो बहुत ध्यान से, इसको गो थ्रू करना है एक बार क्लास के बाद, I share the PDF with you, ठीक है। उसके बाद सुनो, फ्लावर में कैसा बाइसेक्सुअल एक्टिनोमॉर्फिक, ये तो पता लग गया डायग्राम से ही, फॉर्मूला से ही पता लग गया, फॉर्मूला रट लो, फॉर्मूला से ही दोनों पार्ट याद हो जाएंगे। कैलिक्स में भी जो पांच लिखा है, यूनाइटेड लिखा है, वाल, वाल्वेट याद रखना पड़ेगा, लेकिन पांच यूनाइटेड तो तुमको याद हो जाएगा। कोरोला में भी पांच यूनाइटेड याद हो जाएगा फॉर्मूला से, वाल्वेट होता है जनरल याद रखेंगे, ठीक है। इनके ना एस्टिवेशंस याद रखो, कुछ याद रखो ना रखो, एस्टिवेशंस इंपॉर्टेंट है। कैलिक्स कोरोला के एस्टिवेशंस देखे रखना बिल्कुल से, ठीक है। और जो कंडीशन है कि एपीपेटालस किसमें, एपीफाइलस किसमें, वो भी देखे रखना है। एंड्रोसियम पे आओगे तो पांच स्टेमेन है और एपीपेटालस रटना है, इसको कोई दिक्कत नहीं है। यहां एक लाइन आती है, bicarpellary obligately placed syncarpous superior ovary swollen placenta with many ovules. ये एग्जामिनर्स फेवरेट है, कहता है there is a plant with a bicarpellary obligately placed syncarpous superior ovary that is having a swollen placenta with many ovules, which of the following families are we talking about. तो याद रखेंगे तब हम सोलेनेसी की बात करें, लाइन घोल के पीनी है। फ्रूट कैसा, बेरी या कैप्सूल। थोड़ी देर पहले मैं बेरी का एग्जाम्पल लिया था तो मैं तुम्हें तो टमाटर का एग्जाम्पल बताया था, तो टमाटर बेरी लिंकअप करके रखो, कैप्सूल भी एक केस होता है, ठीक है। उसके बाद हम कर रहे हैं एंडोस्पर्मस सीड है कि एंडोस्पर्म की प्रेजेंस की बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल्स के लिए लोकल ट्रिक्स गो थ्रू करो, ऑलरेडी अवेलेबल, सर्च करो डायरेक्टली यूट्यूब पे लोकल ट्रिक्स, you will find रटने का जुगाड़। लिलैसी पर निकल करके आओ, फॉर्मूला तो सब देखो, सिंपल सा एक काम करो, चार फ्लोरल फॉर्मूले हैं, चार, तीन का डिस्क्रिप्शन है और एक खाली खाली लिखा है। चारों फ्लोरल फॉर्मूले रट्टा मिनिमम होने चाहिए, तो मैक्सिमम क्वेश्चन फ्लोरल फॉर्मूले के थ्रू बना लोगे। उसके बाद जो इक्का दुक्का रहता है जैसे कैलिक्स कोरोला का एस्टिवेशन, वो एक बार देख लेना, लिख लेना चार पांच बार अगर भूल रहे हो तो, ठीक है। अभी दो, दो दिन है, दो दिन इसको लिखने का काम करोगे। फिर सुनो आगे, यहाँ पर आओगे बिल्कुल से तो हम चलते हैं लिलैसी में, जो क्रिटिकल पार्ट है। इन्फ्लोरेसेंस में सोलिटरी साइमोस, अम्बलेट क्लस्टर। अब तुम देखो माता की ब्यूटी, माता इन्फ्लोरेसेंस में ये पढ़ाएंगे नहीं लेकिन फैमिली में लिख देंगी और फिर क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा, रोना आ जाएगा, तो इसलिए याद रखें ये दोनों के दोनों टर्म्स वापस से, ठीक है। फिर सुनो आगे, फ्लावर कैसा, बाइसेक्सुअल एक्टिनोमॉर्फिक, डायग्राम से फॉर्मूला से पता लग रहा है। पेरियांथ के बारे में पता लग रहा है, वाल्वेट याद रखना अरेंजमेंट की अगर हम बात करेंगे तो। एंड्रोसियम में क्या है, एपीपेटालस कंडीशन हमें दिख गया, फॉर्मूले से पता लग गया। गाइनोसियम में syncarpous superior trilocular many ovule पता है, एक्साइल प्लेसेंटेशन याद करना है, ठीक है। फिर कैप्सूल बेरी भी हो सकता है और एंडोस्पर्मस सीड हमें देखने को मिलेंगे। तो ये वो पोर्शन है जहां किसके साथ हम लोग मॉर्फोलॉजी का आगे पीछे दाएं बाएं सारा सेगमेंट कवर करते हैं। हमने सीड वाला पार्ट नहीं लिया है, कल डायग्राम के थ्रू करवाऊंगा तो वहां पर मैं बिल्कुल से तुम्हें बता दूंगा, ठीक है, डन। तो मेरे हिसाब से बहुत देर तक तुमने काफ़ी सारा फैक्चुअल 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 जो है घुसा लिया तुमने दिमाग में, ठीक है। तो अब इतना फैक्चुअल घुसा है तो ऐसे संभालो इसको। जो फूड प्रोडक्शन वाला पार्ट है, तुमको मुझे तीन रिकॉर्डिंग डालनी है, तीन वीडियोस कल के कल पब्लिश होंगे, ठीक है, कल रात तक एनीवे पब्लिश होंगे। अब कुछ तो दिन में ही आ जाएंगे, कुछ रात तक आ जाएंगे। एनिमल किंगडम्स की local tricks part two, food production और कॉकरोच, इन दोनों की रिकॉर्डिंग तुमको मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। नहीं तो अभी थोड़ी देर में तुम्हारा कान से धुआं निकलने लगेगा, माथा गर्म हो जाएगा, सर फटने लगेगा। इतना फैक्चुअल एक साथ में बता दिया तो ढाई घंटे से बेचारे बैठ करके फैक्ट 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 सुने जा रहे हो, ठीक है। तो इतना संभाल के रखो। मैं ये सारे पीडीएफ्स मेरे टेलीग्राम पे शेयर कर रहा हूँ, you can connect on my Telegram. कहाँ गया मेरा Telegram? You can connect on my Telegram, that is just search my name Pranav Pundarik, ये सर्च कर लो टेलीग्राम पे, मैं लिख क्यों रहा हूँ, ये चैट में ऑलरेडी पिंड होगा तो उस लिंक को बिल्कुल से यहाँ पर चेक कर लो, ठीक है, और ज्वाइन कर लो बिल्कुल से। वहीं पर मैं सारे पीडीएफ अभी शेयर कर रहा हूँ हाईलाइटेड, गो थ्रू कर लेना अच्छे से, तुम्हारे बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। कल शाम को छः बजे कंसीडर फुल सिलेबस revision, कल हम लोग NCERT के सारे के सारे डायग्राम्स को रिव्यू करेंगे शाम को छः बजे। I want everyone on time, ठीक है, समय पर बिल्कुल से। इस क्लास को मेरे चैनल पे चेक करो, मैं अभी लिंक भी इसका डाल दूंगा, लाइव मिलना शाम को छः बजे बिल्कुल, ठीक है। तो इतना काम करें, बाकी हम लोग मिलते हैं यार। क्या कह रहे हो, कल सेंटर पे आओगे क्या? बिल्कुल आऊँगा मैं, कल सेंटर पे मिल जाऊंगा। जो बच्चे लखनऊ से they can catch up there. मैं मॉर्निंग आवर्स में अलीगंज में मिल जाऊंगा, मैं टाइम्स ऑफ इंडिया में मिल जाऊंगा, लेकिन हाँ ज़्यादा अलीगंज में मिलूंगा, ठीक है। चलो तो सेंटर पे भी मैं तुम्हें मिल जाऊंगा कल, आ, वही ग्यारह बारह बजे के आसपास अलीगंज में, you can find me, ठीक है। बाकी यार आ, जाते जाते please drop down a feedback, ठीक है, कि तुमने मेरे साथ ढाई घंटे स्पेंड किए पेपर से दो दिन पहले, और करीब करीब आठ साढ़े आठ सौ बच्चे थे, अभी पाँच सौ बच्चे बचे हैं, कुछ बच्चों का फुस हो जाता है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, पार्ट ऑफ लाइफ है, ठीक है। जो बच्चे पहली बार जुड़े, consider subscribing in case you are new here, in case this channel helps you out तभी करना सब्सक्राइब, नहीं तो सब्सक्राइब मत करना, ठीक है। I believe in quality audience only, ठीक है।
Please drop down your feedbacks before you leave, like the video, connect on Telegram. I am sharing the PDFs right away. This test is happening fourth, fifth and sixth. Do attend it और अटेंड एटलीस्ट एक बार बना लेना, एक बार कोई पता चार नए क्वेश्चन दिख जाएं तो काम के, ठीक है। तो ये भी कर लेना बिल्कुल से, जिसका लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में और टेलीग्राम पे दोनों पे मिल जाएगा। Let's crack it guys, connect on Telegram. कल मिलते हैं शाम को छः बजे live in live in class on time. कल हो जा रही है पाँच तारीख, बस दो दिन बाद नीट यूजी।